सुरेंद्र मोहन पाठक। विमल तैंतीस। चांडाल चौकड़ी। पार्ट एक। फर्स्ट एडिशन 2001। डिस्क्लेमर, यह वीडियो केवल शिक्षा के उद्देश्य से बनाया गया है, कोई व्यावसायिक लक्ष्य या कोई कॉपीराइट उद्देश्य नहीं है। निवेदन, सभी श्रोताओं से निवेदन है कि इन ऑडियो बुक को बनाने में बहुत समय लगता है, ये दिनों या हफ्तों की मेहनत होती है, इसलिए कृपया मेरे चैनल योर बुक रीडर को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम को लाइक सब्सक्राइब करें। अगर कहीं हमारे दूसरे चैनल्स की तरह इस चैनल में भी कोई प्रॉब्लम हो तो आप हमसे जुड़े रहिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आपको हमारे वीडियोस में कुछ सिंबल साइंस की साउंड सुनाई देते होंगे, जैसे कि प्लस, हश। इनको इग्नोर करें, ये हमारे बुकमार्क्स हैं, रिकॉर्डिंग के लिए होते हैं। वीडियो लंबी होने के कारण कुछ रह जाते हैं जिन पर काम किया जा रहा है। जहां आपको एस्टरिस्क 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 साउंड आएगा, इसका मतलब वहां सीन चेंज हुआ है। आपको यहाँ ऑडियो बुक पसंद आई तो लाइक जरूर करें। सामान्य ज्ञान, जब ये उपन्यास लिखी गई थी तब का एक लाख रुपए आज के बीस लाख रुपए होते हैं। रिकमेंडेशन, अगर आप इंदौर वासी हैं या इंदौर आए हैं तो देसी रसोई से अपना खाना ऑनलाइन ऑर्डर जरूर करें। तो आइए सुनते हैं। सुरेंद्र मोहन पाठक, चांडाल चौकड़ी, विमल तैंतीस, पार्ट एक। अबाउट द बुक। उसके सिर पर दशमेश पिता का हाथ है। वो काल पर फतह पाया, पीर पैगंबरों जैसी सलाहियात वाला मायावी है। उसके हजार हाथ हैं। वो अकेला ही सवा लाख है। ये थे विमल की दुश्मन चांडाल चौकड़ी के उसके प्रति उद्गार, लेकिन फिर भी उनकी जिंदगी का एकमात्र मंसूबा विमल की लाश गिराना था। चैप्टर एक। मंगलवार 16 मई, Mumbai Kathmandu Poona Delhi. Vimal hotel sea view की चौथी मंजिल पर उस ऑफिस में विराजमान था जो कि हमेशा से कंपनी के टॉप बॉस लोगों का ऑफिस रहा था। पहले राजबहादुर बखिया का, फिर इकबाल सिंह का, आखिर में व्यास शंकर गजरे का और अब होटल के नए मालिक राजा गजेंद्र सिंह का।
विमल के सामने इरफान और शोहाब मौजूद थे जो कि अपलक संजीदा सूरत विमल को देख रहे थे। इरफान खुश था कि बाप दिल्ली से फतेह का परचम लहराता लौटा था और अब नीलम पहले से कहीं ज्यादा सुरक्षित माहौल में नन्हे सूरज के साथ होटल में मौजूद थी। माँ बेटे की सुरक्षा के लिए जो फौरी इंतजाम किया गया था वो ये था कि होटल की टॉप की मंजिल पूरी तरह से सील कर दी गई थी। होटल का रूफ टॉप रेस्टोरेंट बंद कर दिया गया था और होटल के प्लान को यूं ऑर्गेनाइज किया गया था जैसे वो 18 मंजिल का नहीं 17 मंजिल का था। अब केवल एक ही लिफ्ट उस मंजिल पर जाती थी और उसके इस्तेमाल की बाबत भी खास स्टाफ को खास हिदायत थी। फिर भी विमल संतुष्ट नहीं था। नीलम और सूरज उसकी ऐसी दुखती रग बन गए थे जैसी पर कि कोई भी कभी भी चोट करने में कामयाब हो जाता था। क्या सोचेला है बाप? इरफान बोला। विमल ने उत्तर न दिया, उसने गंभीरता से पाइप का कश लगाया। मैं क्या बोला था बाप, कि जौहर ज्वाला में तेरा बाल का होगा। तू फतेह का परचम लहराता जाएगा और फतेह का परचम लहराता वापस लौटेगा। मेरे को खुशी है कि रब्बल आलामीन को मेरी दुआ कबूल हुई, तू अपनी बेगम के साथ सलामत वापस लौट के आया। एक बार फिर ऊपर वाले ने अपने गुनाहगार बंदे की लाज रखी। विमल धीरे से बोला, जन की पैज रखी करता रे, लेकिन ऐसा हमेशा तो होता नहीं रह सकता। क्या बोलता है बाप? मुझे लगता है अंत पंत सोहल का वाटरलू उसकी बीवी और बच्चा ही बनेगा। शुभ शुभ बोल बाप। तीन बार ऐसा हो चुका है। दुश्मनों का एक ही कामयाब वन पॉइंट प्रोग्राम जान पड़ता है। सोहल की नाक मोरी में रगड़नी हो तो उसकी बीवी को थाम लो, उसके बच्चे को थाम लो या दोनों को थाम लो। अब ऐसा नहीं हो सकेगा। शोहाब संजीदगी से बोला। पिछली बार भी यही लगता था कि ऐसा नहीं हो सकता था, लेकिन हुआ, बराबर हुआ। वो लोग बच्चे को ले गए और फिर बच्चे की मां कच्चे धागे से बंधी बंधी उनके पीछे चल दी। अब ऐसा नहीं हो सकेगा। पिछली बार वाली खामियां अब दुरुस्त कर दी गई है। हाँ बाप, इरफान पुरअसरार लहजे से बोला, पिछली बार वो नामोनिहाद मिस्टर एंड मिसेस शाह खड़े छठी मंजिल पर से अपना सूट चेंज करा के टॉप फ्लोर पर पहुंच गए थे, जहां की तेरी बीवी और लखते जिगर का भी सूट था, लेकिन अब ऐसा नहीं हो सकता। अब तो जैसे होटल की अट्ठारहवीं मंजिल का वजूद ही खत्म कर दिया गया है। अब वहां परिंदा भी पर नहीं मार सकता।
थ्योरी में सब अच्छा अच्छा और चौकस ही लगता है, लेकिन जब कुछ होने पर आता है तो यूं होता है कि हम भौचक्के देखते रह जाते हैं। अब नहीं होगा। जरूर होगा। इतना बड़ा होटल है, इतना ज्यादा स्टाफ है, कोई भी दगाबाज निकल सकता है। हमारे जनरल मैनेजर कपिल उदैनिया ने इतनी दानिशमंदी से, इतनी मुस्तैदी से होटल के स्टाफ की स्क्रीनिंग की थी, फिर भी जीवाने, शोलू, रामदेव और पांडु नाम के चार प्यादे उस स्क्रीनिंग से बच गए थे और उनकी मदद से दुश्मन चोट करने में कामयाब हो गए थे। अब ऐसा नहीं होगा, अब ऐसा नहीं हो सकता। उन चारों को मैंने खुद अपने हाथों जहन्नुम रसीद किया था। अ होटल के सिक्योरिटी चीफ तिलक मारवाड़े का भी दावा है कि होटल के स्टाफ में ऐसा एक भी शख्स नहीं है जिसके तार कभी कंपनी के निजाम से जुड़े हुए हों। है नहीं तो बनाया जा सकता है। आज के इंसान का ईमान बहुत ज्यादा बिकाऊ शय है, ये हमें नहीं मालूम या हमारे दुश्मन को नहीं मालूम। तकरीबन दुश्मनों का तो तू बाप दिल्ली में सफाया कराया। भाई बच गया, उसका बड़ा बाप रिकियो फिगुएरा बच गया। मौजूदा हालात में शोहाब धीरे से बोला, उम्मीद नहीं कि भाई पंगा लेने की कोशिश करेगा। वो खुशी से ले पंगा, उससे दो दो हाथ करने को मैं हमेशा तैयार हूँ, लेकिन तैयारी में जो छेद है वो मुझे सालना बंद नहीं करता। छेद, इरफान बोला। नीलम, नन्हा सूरज, हम कितने हो पुख्ता इंतजाम माँ बेटे की सुरक्षा के क्यों न कर लें, ये हकीकत अपनी जगह कायम है और कायम रहेगी कि वो सोहल की ऐसी दुखती रग है जिसको छेड़ा जाने से वो तड़पता है। अब कोई छेड़ नहीं पाएगा। बचपन में मेरी माँ मुझे एक जिन्न की कहानी सुनाया करती थी जिसकी जान एक तोते में होती थी। तोते की टांग तोड़ो, जिन्न की टांग टूट जाती थी। तोते की गर्दन मरोड़ो, जिन्न की गर्दन टूट जाती थी। मुझे लगता है मैं वो जिन्न हूँ और नीलम सूरज वो तोता है। अब उन तक कोई नहीं पहुंच सकता। बाप, जो काम तीन बार हो चुका वो चौथी बार क्यों नहीं हो सकता? नहीं हो सकता। बोला न, ये झूठी तसल्ली है। तो बाप तू कोई और तरकीब सोच ले। आखिर तूने इतना आला दिमाग पाया है।
मैं जो भी तरकीब सोचूंगा उसका ये अहम हिस्सा होगा कि नीलम मेरे साथ न रहे। दिल्ली में भी मेरी यही जिद थी कि वो मेरे साथ यहाँ न आए, लेकिन उसे ये बात कबूल नहीं हुई थी। वो तो सोहल की परछाई बन के रहना चाहती है, बनी हुई है। अब परछाई कभी छुपती है। बरोबर बोला, बाप, उसे तो किसी ऐसी दूरदराज जगह पर रहना चाहिए जहां कि किसी को उसकी भनक तक न लगे। लेकिन उसे नहीं मंजूर। कैसे होगा? शोहाब बोला, नाखून को मांस से कहीं अलग किया जा सकता है। किया नहीं जा सकता, लेकिन वक्त की जरूरत यही है कि किया जाए। दूरदराज जगह भी किधर सेफ है, बाप? इरफान धीरे से बोला। विमल ने सकपकाकर उसकी तरफ देखा। इकबाल सिंह को भूल गया। नेपाल में वो सरकारी सरपरस्ती में था। कितना सेफ समझता था वो उधर अपने आप को। दो बार हमला हुआ उस पर, दूसरी बार पोखरा में न बच सका, बीवी समेत मारा गया। विमल ने सहमति में सिर हिलाया। सोचता हूँ कुछ क्षण बाद वो बोला, उसे हिमाचल अपने गांव चले जाने को तैयार करूँ जहां की कि वो रहने वाली है, लेकिन उसमें भी फच्चर है। क्या बाप? क्या पता मायाराम बावा ने बिरादरी भाइयों को उस जगह की बाबत भी बताया हो। वो तो है। बाप, तेरी तरह तेरी बेगम की भी प्लास्टिक सर्जरी नहीं हो सकती? उसे भी नया चेहरा नहीं हासिल हो सकता? जब मेरा नया चेहरा राज न रह सका, मिलते ही उसका पर्दाफाश हो गया, तो नीलम के नए चेहरे की भी क्या गारंटी होगी? ऊपर से प्लास्टिक सर्जरी से चेहरे में इंकलाबी तब्दीली ला सकने वाला जादूगर एक ही था, डॉक्टर अर्ल स्लेटर, जो कि अपने क्लिनिक में ही कत्ल कर दिया गया, ताकि किसी के नए चेहरे का राज राज रह पाता। होटल में ही ठीक है, शोहाब बोला, यहाँ भी तो दो बार खता खाई। एक बार के वाकयात पर किसी का जोर नहीं था, दूसरी बार के लूपहोल प्लग किए जा चुके हैं। शोहाब बरोबर बोला, बाप। इरफान बोला। विमल खामोश रहा। उसने पाइप का कश लगाया तो पाया कि वो बुझ चुका था। अभी इधर का इंतजाम पूरी तरह से तसल्ली बख्श है बाप, पर हम फिर भी सोचेंगे भाभी साहिबा का हिफाजत का कोई और भी पुख्ता रास्ता।
विमल ने अनिश्चित भाव से गर्दन हिलाई। उसने लाइटर के लिए जेबें टटोली, इधर उधर निगाह दौड़ाई तो उसे याद आया कि लाइटर वो बाहरले ऑफिस में, जो कि कभी गजरे की सेक्रेटरी का होता था, छोड़ आया था। वो उठकर खड़ा हुआ और बाहर की तरफ बढ़ता हुआ बोला, हम कितने ही पुख्ता रास्ते सोच लें, कितने ही इंतजाम कर लें, कितनी ही सिक्योरिटी बिठा लें, मेरा दिल गवाही देता है कि आइंदा भी जब कभी भी मेरे पर तगड़ा वार होगा, बाजरिया नीलम और सूरज ही होगा। नहीं होगा बाप। इरफान दृढ़ता से बोला, हम ऐसा नहीं होने देंगे, देखेंगे। विमल ने दरवाजा खोला तो उसे नीलम दिखाई दी। उसकी उसकी तरफ पीठ थी और वो बाहर की ओर बढ़ रही थी। नीलम। वो ठिठकी घूमी। विमल को देखकर उसके चेहरे पर मुस्कुराहट आई जो कि विमल को सरासर फर्जी लगी। तू यहाँ क्या कर रही है? कुछ नहीं, ऊपर बोर हो रही थी इसलिए तुम्हारे पास चली आई। आई तो नहीं, तू तो लौटी जा रही है। तुम्हारी कॉन्फ्रेंस हो रही थी ना? मैंने दखल देना मुनासिब न समझा। कैसे मालूम हुआ? क्या क्या कैसे मालूम हुआ कि कॉन्फ्रेंस हो रही थी? अंदाजा लगाया बस। और क्या? इधर आ। नीलम उसके समीप पहुंची और फिर उसे देखकर बड़े चित्ताकर्षक अंदाज से मुस्कुराई। न जाने क्यों मुझे लग रहा है कि अभी थोड़ी देर पहले तू इस बंद दरवाजे पर थी। खामखा और कीहोल से भीतर झांक रही थी या कान लगाए थी। हाय रब्बा, मैं तो दरवाजे के पास भी नहीं फटकी थी। अच्छा, हाँ जी, मुझे ताकझांक की क्या जरूरत होगी भला। फिर भी कुछ देखना सुनना होगा तो मैं कीहोल से देखूं सुनूंगी, जाके तुम्हारे सिरहाने नहीं खड़ी होऊंगी। हूँ सरदार जी, मैं तुम्हारी मालकिन हूँ, मैं जब चाहूँ तुम्हारे सिर सवार हो सकती हूँ। सूरज कहाँ है? ऊपर है, सो रहा है। उसे अकेला न छोड़ा कर। ये सलाह है या हुक्म? हुक्म? हुक्म किस बात का?
कि मैं वापस ऊपर जाऊँ। सूरज के पास। न सलाह है, न हुक्म है। दरख्वास्त है। ऊपर जा और बेवजह इधर उधर न भटका कर। लो, अब क्या तुम्हारे पास आने पर भी पाबंदी है? नहीं है। नहीं हो सकती। लेकिन खबर करके आया कर। बल्कि मुझे हुक्म दिया कर कि मैं तेरे पास पहुंचूं। समझी? उसने सहमति में सिर हिलाया। पिछली बार कैसे तेरे सूट में होते बच्चा उठ गया था, क्या भूल गई? तुम तो मुझे डरा रहे हो। खबरदार कर रहा हूँ। ये तो खसमामखानी कैद हो गई, जो कि तूने खुद कबूल की है। तुझे बच्चे के साथ कहीं दूरदराज की जिंदगी कबूल हो तो। नहीं कबूल। समझ लो मुझे कैद कबूल है। फिर गिला कैसा? कोई गिला नहीं। मैं मैं जाती हूँ। वो वहां से रुखसत हो गई। विमल अपलक उसे जाता देखता रहा। पाइप सुलगाना तो जैसे वो भूल ही चुका था। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम को भी सब्सक्राइब कर ले। अगर कभी हमारे दूसरे चैनल्स की तरह इस चैनल में भी कोई समस्या आती है तो आप हमसे जुड़े रहेंगे नए अपडेट के लिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आपको यहाँ ऑडियो बुक पसंद आई तो लाइक जरूर करें। रिकियो फिगुएरा अपने लेफ्टिनेंट रॉस आर्नाल्डो के साथ निर्विघ्न भारत से निकल जाने में कामयाब हो गया था। उस घड़ी वो काठमांडू के सोल्टी ओबराय के अपने आलीशान सुइट में बैठा स्कॉच विस्की की चुस्कियां ले रहा था और सिगार के कश लगा रहा था। भाई उसके हेलीकॉप्टर से दिल्ली में ही उतर गया था और अब फिलहाल उसका उससे कोई संपर्क नहीं था। उसके इंटरनेशनल सिम कार्ड वाले मोबाइल फोन पर कॉल तो लगती थी लेकिन कोई जवाब नहीं मिलता था। पीछे दिल्ली में झामनानी के फार्म पर जो हाई टेंशन ड्रामा हुआ था वो उसे अभी भी सपना जान पड़ रहा था। उसे ये करिश्मा जान पड़ता था कि एक अकेला आदमी न सिर्फ काल का पंजा मरोड़ने में कामयाब हो गया था, ऐसे हालात पैदा करने में भी कामयाब हो गया था कि उसकी हाँ बाजी जीत में तब्दील हो गई थी। उसकी आंखों के आगे सोहल का प्रतापी चेहरा उभरा। What a man! बरबस उसके मुंह से निकला, what a man.
रॉस आर्नाल्डो उससे परे एक कुर्सी पर बैठा हुआ था। अपने बॉस की आवाज सुनकर वो तत्काल उठकर खड़ा हुआ और बॉस के करीब पहुंचा। आपने कुछ कहा, बॉस? वो अदब से बोला। मैं उस शख्स के बारे में सोच रहा था जो सोहल कहलाता है। चर्चे बहुत सुने थे उसकी बहादुरी और जांबाजी के। जब देखा तो वैसा ही पाया जैसा कि वो बताया जाता था। बहादुर, जांबाज, हौसलामंद, निडर, लाखों में एक। वहां फार्म हाउस में गिरफ्तार भी ऐसा लग रहा था जैसे सियारों के बीच में बब्बर शेर खड़ा हो। जैसे जानता ही नहीं था कि खौफ क्या होता था। मौत को जिंदगी का आखिरी अंजाम बताता था और कहता था कि मौत से डरना अहमकों का काम था। अदब की मुद्रा बनाए आर्नाल्डो खामोशी से अपने बॉस के सामने खड़ा रहा। बहादुर शख्स की बहादुरी को तस्लीम करना पड़ता है। कितने अफसोस की बात है कि ऐसा बहादुर शख्स हमारी तरफ नहीं। You are right sir. तुम्हारे ख्याल से पीछे क्या हुआ होगा? कहना मुहाल है सर, लेकिन जो हुआ होगा बुरा ही हुआ होगा। किसके लिए? लोकल बॉस लोगों के लिए, झामनानी और उसके जोड़ीदारों के लिए। May all of them go to hell. यूं हम नाकाबिल लोगों से माथा फोड़ने से तो बचेंगे। बॉस, पीछे अगर उन्होंने बाजी संभाल ली हुई तो, फिगुएरा ने तुरंत जवाब न दिया। उसने बड़े विचारपूर्ण ढंग से सिगार का लंबा कश लगाया और विस्की का घूंट भरा। पॉन्ट। तो हम उन्हें एक चांस और देंगे। आखिरकार वो बोला, इसलिए नहीं क्योंकि हम उन्हें किसी काबिल समझते हैं, बल्कि इसलिए क्योंकि फिलहाल दिल्ली में उनकी जगह लेने वाला हमारी निगाह में कोई नहीं। कितने अफसोस की बात है कि नाकाबिल लोगों से हमें इसलिए माथा फोड़ना पड़ेगा क्योंकि काबिल को हमारी पेशकश कबूल नहीं। काबिल सोहल? और कौन? मीटिंग का क्या होगा? फिलहाल तो मीटिंग कैंसिल ही है। हमें खुशी है कि हमारे इनवाइटी एशियन ड्रग लॉर्ड्स को वक्त रहते वार्निंग मिल गई। नतीजतन कुछ ने नई दिल्ली का रुख ही न किया और कुछ रास्ते से लौट गए। बहरहाल वो सब के सब अपने ठिकानों पर सेफ हैं। लेकिन मीटिंग?
फिलहाल तो मीटिंग कैंसिल ही है। आगे? आगे दिल्ली में मीटिंग होने का तो अब सवाल ही नहीं। मीटिंग के लिए भाई मुंबई में या उसके इर्द गिर्द कोई सेफ जगह तजवीज़ कर पाया तो ठीक, वरना मीटिंग यहाँ काठमांडू में या सिंगापुर में होगी। भाई कुछ कर पाएगा? देखेंगे। मीटिंग की जगह के तौर पर मेरी पसंद अभी भी इंडिया ही है। वो बड़ा मुल्क है जो कि कमज़ोर निज़ाम के हवाले है। मीटिंग में शामिल होने वाले हमारे नुमाइंदों को मीटिंग के लिए इंडिया में आवाजाही रखना आसान लगता है। वो तो है। तभी तो भाई जब चाहता है इंडिया पहुंच जाता है। करेक्ट। वैसे भाई के बारे में क्या सोचा आपने? फिरा की भवें उठीं। दिल्ली में हेरोइन का कारोबार मजबूत करने के लिए आपने उसे एक महीने का वक्त दिया था। मौजूदा हालात में वो सिलसिला क्या अब कैंसल समझा जाए? हरगिज नहीं। पीछे दिल्ली के बिरादरी भाइयों पर क्या बीती, हमें उससे कुछ लेना देना नहीं है। वो मरे या बचे, वो भाई की सिरदर्द है। भाई से हमारी मांग थी और है कि एक महीने में वो हमें ये गुड न्यूज़ दे कि किसी जिम्मेदार आदमी ने मरहूम डॉन गुरुबख्शलाल की जगह ले ली थी और मुंबई में कंपनी का सरगना या सोहल बन गया था या सोहल की हस्ती मिटा दी गई थी। आई सी। वैसे मेरी पसंद की बात ये होगी कि सोहल कंपनी का सरगना बन गया। I beg your pardon sir. पीछे सोहल को लेकर हाई टेंशन ड्रामा हुआ था, उसकी रूह में लगता नहीं कि सोहल को ये पेशकश कभी भी कबूल होगी। मुझे भी नहीं लगता। तो फिर मैं जरा होपफुल थिंकिंग कर रहा था। बावजूद इसके कि वो आपके मुंह पर आपकी पेशकश को ठुकरा चुका है। आपने उसे हुक्म नहीं दिया था, उससे दरख्वास्त की थी कि वो कंपनी की खाली गद्दी को कबूल करे, फिर भी उसका जवाब इनकार में था। आपने उसे कंपनी की मुखालफत बंद करने को कहा था तो भी उसका यही जवाब था कि वो भी नहीं हो सकता था। इसी बात का तो अफसोस है। वो आदमी जितना काबिल है उतना ही ढीठ है। बहरहाल वो हमारी नहीं, भाई की प्रॉब्लम है। हमें नतीजे से मतलब है। हम बदस्तूर बाजरिया भाई कोई माकूल नतीजा निकलने का इंतजार करेंगे। क्या पता वो नतीजा निकल भी चुका हो। क्या मतलब? क्या पता पीछे सोहल का सिर लुढ़क भी चुका हो।
ऐसा हुआ तो हम दिल्ली के बिरादरी भाइयों की बाबत अपनी राय तब्दील करने के लिए मजबूर होंगे। तो हम खुद उन्हें शाबाशी देंगे। तुम भाई को उसके मोबाइल पर फोन लगाओ ताकि हमें पीछे के हालात की खबर लग सके। आर्नाल्डो ने सहमति में सिर हिलाया और फिर फोन लगाने में जुट गया। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। भाई निर्विघ्न पूना पहुंच गया। मैक्सवेल इंडस्ट्रीज का जो प्लेन उसके आदेश पर ब्रजवासी और नीलम को दिल्ली लेकर गया था, उसका वापसी का फ्लाइट शेड्यूल पहले से निर्धारित था, इसलिए प्लेन की भाई के साथ पूना वापसी में कोई अड़चन न आई। उस घड़ी वो करवे रोड पर स्थित मेपल हाइट्स नामक मल्टी स्टोरी हाउसिंग कॉम्प्लेक्स के एक फ्लैट में मौजूद था। पीछे दिल्ली में क्योंकर वो मौत का निवाला बनने से बाल बाल बचा था, ये सोचकर ही उसके रोंगटे खड़े हो जाते थे। अपनी दिल्ली यात्रा का वो कतई तरफदार नहीं था, लेकिन रिकियो फिगुएरा के डंडे की वजह से उसे ऐसा करना पड़ा था। खुद को किसी अतिरिक्त तवज्जो से बचाए रखने की वजह से वो केवल एक ड्राइवर और एक बॉडीगार्ड को साथ लेकर चला था। उसकी वो सावधानी कामयाब रही थी। वो किसी की भी निगाहों को मरकज नहीं बना था, लेकिन फिर भी आखिरकार जिस वाहिद शख्स ने उसे देखकर पहचाना था, वो तकदीर की मार की सोहल निकला था। ये भी करिश्मे से कम नहीं था कि अपनी जेन और सोहल की मेटाडोर की सीधी टक्कर में अपने गार्ड और ड्राइवर की तरह वो भी नहीं मर गया था। उसकी जान का सौदा अपनी बीवी की जान से करने की मजबूरी सोहल के सामने न होती तो या तो वो उसे मार डालता या गिरफ्तार करा देता। जान उसकी जरूर बच गई थी, लेकिन उसकी दाईं कनपटी में गहरा जख्म लगा था और बाकी शरीर का शायद ही कोई हिस्सा था, जो कि बुरी तरह से रगड़ा नहीं गया था, खरोचा नहीं गया था। उसका कितना ही व्यक्तिगत सामान पीछे रह गया था, जिसकी बरामदी इस बात पर निर्भर करती थी कि दिल्ली वाले सोहल से जीतते थे या हारते थे। सबसे ज्यादा वो अपने इंटरनेशनल सिम कार्ड वाले मोबाइल फोन को मिस कर रहा था, जो कि एक्सीडेंट के दौरान पीछे पता नहीं कहाँ गिर गया था। अब उसके सामने जो बड़ा काम था वो दुबई वापस लौटना था। दुबई वो यूं सहज ही नहीं रवाना हो सकता था जैसे कि दिल्ली से पूना आया था। उसने पहले मुंबई में दहिसर के करीब के उस उजाड़ समुद्र तट पर पहुंचना होता था जहां से कि एक मोटरबोट उसे समुद्र में भारतीय हद से बाहर खड़ी उस मोटर लॉन्च तक लेकर जाती थी जो कि उसे निर्विघ्न दुबई पहुंचाती थी। हमेशा प्यादों और चाटुकारों से घिरा रहने वाला भाई उस घड़ी अपने आप को बहुत तन्हा और बहुत असुरक्षित महसूस कर रहा था।
ये भी अफसोसनाक बात थी कि पीछे बाजी एक बार बिगड़ जाने के बाद फिर संवर गई थी। सोहल के खत्म हो जाने की गारंटी हो गई थी, लेकिन तकदीर की मार की बाजी फिर सोहल के हक में पलट गई थी। बिग बॉस फिगुएरा बड़ा नाराज और नाउम्मीद होकर दिल्ली से गया था। जो हुआ था उसमें उसका रोल नहीं था, लेकिन फिर भी उसका दिल गवाही दे रहा था कि उसने उसे जिम्मेदार ठहरा के रहना था। दिल्ली के बिरादरी भाइयों में से उसे सिर्फ झामनानी का नंबर मालूम था। उसने उस पर फोन लगाया, लेकिन निरंतर घंटी ही बजती रही, कोई जवाब न मिला। दिल्ली के हालात का पता करने का कोई और जरिया वहां पूना में फिलहाल उसके पास नहीं था। उसने काठमांडू में सोल्टी में फोन लगाया और रिकियो फिगुएरा की बाबत दरियाफ्त किया। ये सुनकर उसने तनिक राहत महसूस की कि बिग बॉस वहां पहुंच चुका था और उस घड़ी अपने स्वीट में मौजूद था। ऑपरेटर ने उसकी कॉल फिगुएरा के स्वीट में लगाई। जवाब में उसे रॉस आर्नाल्डो की आवाज आई। भाई बोलता हूँ। वो बोला, बॉस से बात करना मांगता हूँ। आप कहाँ से बोल रहे हैं? पूछा गया। पूना से। मोबाइल पर जवाब क्यों नहीं देते? मोबाइल मेरे पास नहीं है। दिल्ली में मेरा जो एक्सीडेंट हुआ था उसमें वहीं कहीं गिर गया था। नए मोबाइल का इंतजाम कीजिए और बॉस को नंबर की खबर कीजिए ताकि कम्युनिकेशन में दिक्कत न हो। नहीं होगी। मैं दुबई पहुंचते ही। अभी कीजिए। दुबई पता नहीं आप कब पहुंचेंगे। ठीक है, अब मैं बॉस से बात। Please stand by. Okay. भारी हद तक महसूस करता भाई रिसीवर कान से लगाए बैठा रहा। फिर एकाएक लाइन एक्टिवेट हुई। बॉस इस वक्त आपसे कोई बात नहीं करना चाहता। उसे आर्नाल्डो की आवाज सुनाई दी, आपके लिए हुक्म है कि आप दिल्ली के हालिया हालात का पता लगाएं और बॉस को उनकी खबर करें। अगर दिल्ली वाले अपने आप को सेव करने में कामयाब हो गए हैं तो तमाम सिलसिला पहले जैसा ही चलेगा, क्योंकि मौजूदा हालात में उनको एक और चांस देने के अलावा कोई चारा नहीं है। ओके? हाँ। और सोहल की बाबत भी बॉस की हिदायत अभी स्टैंड करती है। आपके पास पहले से निर्धारित एक महीने का वक्त है सोहल की जिद तोड़ने का या उसकी हस्ती मिटा देने का। अंडरस्टैंड? यस। झामनानी वगैरह का कोई अल्टरनेटिव भी आपने तलाश करके रखना है जो कि बवक्त जरूरत काम आएगा। मैं कोशिश करूंगा इस बाबत भी। गुड।
बॉस काठमांडू में आज शाम तक ही है, कल से सिंगापुर फोन लगाएं। ठीक। लाइन कट गई। भारी मन से भाई ने रिसीवर वापस रखा। उस घड़ी छोटा अंजुम की कमी उसे बुरी तरह से खल रही थी। छोटा अंजुम की जगह लेने के लिए आदमी उसके पास था। उसका नाम इनायत दफेदार था और वो भी छोटा अंजुम जैसा ही मुस्तैद और वफादार था, लेकिन छोटा अंजुम का क्या मुकाबला था, जैसे शिवांगी शाह का क्या मुकाबला था। शिवांगी के कातिल का पता लग जाए सही मन ही मन दांत पीसता वो बोला, उसे तो मैं तड़पा तड़पा के मारूंगा। अब उसके सामने जो अहम काम था वो दिल्ली के हालात जानने का था। किसे फोन लगाए? एक लंबी सोच के बाद आखिरकार उसे एक नाम सूझा। तत्काल उसने अमृतलाल नाग को फोन लगाया। Asterisk asterisk asterisk. दिल्ली के दादा, अंडरवर्ल्ड के टॉप बॉस, सुपर गैंगस्टर, बिरादरी भाई यूं बंधे पड़े थे जैसे कि वो इंसान न हो, एक ही तरह की आइटमों की पैकिंग हो। उनके अलग अलग हाथ पांव तो बांधे ही गए थे, बंधे हुए खलीफाओं को एक ही रस्सी से सामूहिक रूप ये यूं भी बांध दिया गया था कि वो जहां पड़े थे वहां से हिल नहीं सकते थे। सबके चेहरे पर गहन पराजय के भाव थे। सबसे ज्यादा उनके रिंग लीडर झामनानी के चेहरे पर, जिसका कि वो फार्म था और जो एक विशेष मीटिंग के लिए बाहर से आकर वहां इकट्ठा होने वोल ड्रग लॉर्ड्स भाई और बॉस के बॉस रिकियो फगुएरा का मेजबान था। नॉर्थ ईस्ट एशिया के छह ड्रग लॉर्ड्स को वहां आने से फिगुएरा ने रोक दिया था। खुद वो और भाई हेलीकॉप्टर द्वारा वहां से कूच कर गए थे और सोहल के हिमायती कथित धोबियों के हमले का मुकाबला करने के लिए उन्हें छोड़ गए थे। कितनी आसानी से धोबियों की एकाएक वहां आमद की वजह से उसकी जीती बाजी पलट गई थी। झामनानी की वहां जो खास बेइज्जती हुई थी वो ये थी कि उसके अपने आदमी उसके खिलाफ हो गए थे। उन्होंने ही उसे और बिरादरी भाइयों को दबोच कर सोहल के हवाले किया था। उनकी वो हालत बनाकर सोहल उन्हें जिंदा तो छोड़ गया था, लेकिन आइंदा जिंदगी की और आज़ादी की गारंटी उनमें से किसी को नहीं दिखाई दे रही थी, क्योंकि सोहल के बुलावे पर वहां दिल्ली पुलिस का एक एसीपी और एक इंस्पेक्टर पहुंचा था और उस घड़ी एक तरह से वो पुलिस की कस्टडी में थे।
उसके बाकी आदमियों की तरह उसके खास कारिंदे अमरदीप और शैलजा पलक झपकते सोहल के हिमायती बन गए थे और खास उन्हीं की वजह से सोहल जान से जाते जाते बचा था और उसके दो खास आदमी टोकस और हुक्मनी मारे गए थे। कमीने क्रोध और बेबसी के आधिक्य में उसके मुंह से सांप जैसी फुंफकार निकली गद्दार। किन्हें कोस रिया है, सिंधी भाई? भोगीलाल बोला। नमकहराम। एहसान फरामोश। तेरे आदमी, वीरे मेरे। पवित्र सिंह, जो कि जानता था कि झामनानी किन्हें कोस रहा था, बोला मांजाया वर्गे। खालसा साई झामनानी गुस्से से बोला, वड़ी क्या मतलब है नी तेरा? तैनू पता ए मतलब मेरा। क्या पता है नी मुझे? पवित्र सिंह जवाब देने की जगह परे देखने लगा। वो दाढ़ी वाला गंजा खलीफा ठीक कहता था, ब्रजवासी बोला। वड़ी क्या ठीक कहता था नी? झामनानी बोला। प्रजा खिलाफ हो जाए तो कोई राजा नहीं जीत सकता। जो गोद मां बैठे थे भोगीलाल बोला वा ही दाढ़ी नोचने लगे। घर दे पालतू कुत्तों न कट खाया। पवित्र सिंह बोला। वड़ी क्या है नी तुम लोगों के मन में? झामनानी झल्लाया, तुम लोग तो यूं बोल रहे हो नी जैसे जो कुछ हुआ उसके लिए मैं और सिर्फ मैं जिम्मेदार हूँ। कोई कुछ न बोला। अब चुप क्यों हो नी? अब बोलते क्यों नहीं नी? गिले शिकवों से कोई फायदा नहीं। ब्रजवासी गंभीरता से बोला। सो तो है जी। भोगीलाल बोला, जो होना होवे है वा तो हो के रहवे हैं। तो फिर? झामनानी बोला। कुछ नहीं। पवित्र सिंह बोला, सिंधी भाई, तू साड़ा लीडर है और इस लीडरी पर तूने खुद अपना दावा लगाया था। इस वास्ते मैं लीडर से पूछता हूँ कि हुन साड़ा की होएगा? क्या होगा? ओये वीर मेरे, सवाल मैं पुछया ए। वड़ी मैं क्या जवाब दूं नी? तुम्हें खुद नहीं दिखाई देता कि अब हमारा क्या होगा? दिखाई तो देता है। पवित्र सिंह गमगीन स्वर में बोला, पर जो दिखाई देता है वो देखा तो नहीं जा रहा। ओते ख्याल से ही रूह हिलती है मेरी। हौसला रखो सरदार जी, ब्रजवासी बोला, ये मत भूलो कि यूं बांध कर पुलिस के हवाले कर जाने की जगह सोहल हमें दूसरी दुनिया को रुखसत करके जा सकता था, अपने धोबियों से धुलवा सके था जी। भोगीलाल बोला। पर उसने ऐसा नहीं कोता। पवित्र सिंह बोला। वो तो दिखे ही है जी।
तैनू दिखता है न, लाला, साढ़े उस्ताद को तो नहीं दिखता। झामनानी तिलमिलाया। दिखता होगा तो इस सिचुएशन को कैश करने की कोई जुगत करता। पर ये तो लगता है कि फांसी के फंदे का झूला झूलने के लिए जहनी तौर से अपने आप को तैयार कर भी चुका है। सरदार साई झामनानी बोला, वड़ी क्यों बढ़ बढ़ के बोल रहा है नी? वीर मेरे, एहो ही तो एक काम है जो सोल ने हमें करने लायक छोड़ा है। बोल सकते हैं। मुश्के कसने की तरह मुंह में कपड़ा भी ठूंस गया होता तो ये भी काम न होता। ए वास्ते वध वध के बोलना था। चुप कर सरदार साई। पर चुप कर और मुझे सोचने दे। पवित्र सिंह खामोश हो गया। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। गार्ड के जिस्म में हरकत हुई। कुछ क्षण कुनमुनाते रहने के बाद उसने आंखें खोली लेकिन तत्काल बंद कर ली। कहाँ था वो? क्या बीती थी उसके साथ? गार्ड का नाम हिम्मत सिंह था और वो लेखूमल झामनानी के छतरपुर वाले विशाल फार्म के फाटक पर ड्यूटी भरता था। हिम्मत सिंह का सिर बुरी तरह दुख रहा था, उसमें हथौड़े की तरह नब्ज चल रही थी और उसे लगता था कि वो किसी भी क्षण फिर बेहोश हो जाने वाला था। क्यों? क्योंकि किसी ने तब उसके सिर पर किसी भारी चीज का भरपूर वार किया था जबकि वो फाटक पर था। फाटक पर था? क्यों? बड़ी कठिनाई से वो अपनी उस हालत में पहुंचने से पहले के वाक्य को अपने जेहन पर उतार पाया। साहब लोगों का खाना लेकर होटल ताज पैलेस की वैन वहां पहुंची थी। उसने वैन के लिए फाटक खोला था। वैन के फाटक से गुजर जाने के बाद जब वो उसको बंद करने के लिए घूमा था तो उसके सिर पर किसी वजनी चीज का भीषण वार हुआ था और वो वहीं ढेर हो गया था। क्या वो अभी भी फाटक पर ही पड़ा था? बड़े यत्न से उसने फिर आंखें खोली, दोनों हाथों से सिर थाम कर वो उन्हें फोकस में लाया और फिर बड़ी मुश्किल से सूरत अहवाल उसके जेहन पर दर्ज हो पाया। वो अपने केबिन में था और केबिन में बिछे तख्तपोश के नीचे फर्श पर पड़ा था। उसने बड़ी शिद्दत से दो बार करवट बदली तो उसका शरीर तख्तपोश के नीचे से निकल आया। अपने हवास पर काबू करने की भरपूर कोशिश करता वो उठकर खड़ा हुआ लेकिन खड़ा न रह सका। कांपते हाथ से उसने तख्तपोश का कोना पकड़ा और फिर उस पर बैठ गया। क्या माजरा था? किसने और क्यों उसे पर हमला किया था?
उसकी निगाह फाटक की ओर खुलने वाली केबिन की खिड़की के करीब रखी अपनी कुर्सी पर पड़ी तो उसने पाया कि उसकी वर्दी, जो कि उसके जिस्म पर होनी चाहिए थी, वहाँ कुर्सी पर पड़ी थी। धीरे धीरे माजरा उसकी समझ में आने लगा। जरूर कोई लोग जबरन फार्म में घुस आए थे जिनमें से एक ने उसको अचेत करके उसकी वर्दी उतार कर खुद पहन ली थी और उसे तख्तपोश के नीचे धकेल कर उसकी जगह गार्ड की ड्यूटी भरने बैठ गया था। यही बात थी। लेकिन वर्दी तो तिरस्कृत सी कुर्सी पर पड़ी थी। क्या वो लोग वहां से जा चुके थे? यही बात थी। लेकिन कौन लोग? उस सवाल का जवाब उसके पास नहीं था। ही उसे ये मालूम था कि वो तख्तपोश के नीचे कितनी देर बेहोश पड़ा रहा था। बिन की एक दीवार पर एक पुराने जमाने का पेंडुलम वाला घड़ियाल टंगा हुआ था, लेकिन उसका पेंडुलम स्थिर था और घड़ियाल पौने ग्यारह बजा रहा था, जो कि सही वक्त नहीं हो सकता था। मुराद घड़ियाल अक्सर रुक जाता था, लेकिन पेंडुलम को तनिक हिला देने पर फिर से चल पड़ता था। उसके अंदाजे के मुताबिक वो टाइम दोपहर का होना चाहिए था। अपने अंदाजे की तस्दीक के तौर पर उसने खिड़की से बाहर झांका तो पाया कि बारिश का माहौल बदस्तूर बना हुआ था, बंदाबंदी हो रही थी और भरपूर नम राहदारी बता रही थी कि हाल ही में कदरन तेज बारिश भी हुई थी। फिर उसकी निगाह फाटक की तरफ उठी। फाटक खुला पड़ा था, चौपट खुला पड़ा था। अब वो महसूस कर रहा था कि वो अपनी गार्ड की ड्यूटी को अंजाम देने में बुरी तरह से नाकाम हुआ था और उसकी वो नाकामी उसकी नौकरी से बर्खास्तगी की वजह बन सकती थी। बर्खास्तगी से पहले फार्म के मालिक के हाथों जो बेइज्जत होना पड़ता सो अलग। पहले फाटक की तो खबर लूं, उसने मन ही मन सोचा और फिर जी कड़ा करके तख्तपोश पर से उठा। उसने कुर्सी पर से उठाकर अपनी नीली वर्दी पहनी, लड़खड़ाता सा केबिन से बाहर निकला और फिर आंधी में हिलते पेड़ की मानिंद झूमता झूलता फाटक पर पहुंचा। खुले फाटक के दोनों ओर भरपूर सन्नाटा था जो कि हमेशा ही होता था, लेकिन उस घड़ी न जाने क्यों उसे वो सन्नाटा बड़ा बोझिल, बड़ा डरावना बल्कि भुथा लगा। क्या माजरा था? बहरहाल माजरा जो भी था, हालिया वाकयात की और मौजूदा हालात की खबर मालिकान को देना जरूरी था। उसने फाटक को बदस्तूर बंद किया और अपने केबिन में वापस लौटा। उसने खिड़की के साथ लगी मेज पर रखा फोन उठाया। फोन डैड पड़ा था। उसने खूब पलंजर खटखटाया, रिसीवर की तार खींची, लेकिन फोन में जान न आई।
हताश होकर उसने रिसीवर वापस क्रेडल पर पटका और फिर केबिन से बाहर निकला। लड़खड़ाता संभलता वो अर्धवृत्ताकार ड्राइवे पर भीतर की तरफ चलने लगा। सन्नाटा अभी भी उसे खटक रहा था। फार्म पर बना उसका केबिन फार्म हाउस की इमारत से बहुत दूर था, इस वजह से भीतर की आवाजें वहां तक नहीं पहुंचती थी, लेकिन वो एक आम बात आज ही उसे क्यों खटक रही थी? आज ही उसे ऐसा क्यों लग रहा था कि वो मौत का सन्नाटा था? फार्म पर साहब लोग थे, पचास के करीब और आदमी थे, फिर भी कहीं कोई आवाज नहीं, कहीं कोई हलचल नहीं, कहीं कोई आवाजाही नहीं। वो ठिठक कर खड़ा हो गया। भीतर जरूर कोई गड़बड़ थी, वो खामोशी जरूर उस पर हुए हमले की ही कोई अगली कड़ी थी। उसे वो बात जंची। फिर तो जरूर होटल की उस केटरिंग वैन में कोई भेद था। उसने महसूस किया कि वो अभी फार्म हाउस के आधे रास्ते में था। रास्ता घुमावदार था, इसलिए पेड़ों से ढके रास्ते के सिर पर स्थित इमारत उसे अभी दिखाई देनी नहीं शुरू हुई थी। यानी कि फिलहाल उसे भी इमारत की तरफ से नहीं देखा जा सकता था। तत्काल वो ड्राइववे को छोड़कर पेड़ों की कतारों में दाखिल हो गया और फिर उन्हीं की ओट लेता दबे पांव आगे बढ़ा। सावधानी से चलता वो उस खुले मैदान के दहाने के पेड़ों की आखिरी कतार तक पहुंच गया जिसके पार फार्म हाउस की विशाल इमारत थी और जिसके सामने के तारीक बरामदे में मरघट का सा माहौल था। छाती तक आने वाली झाड़ियों के पीछे वो उकड़ होकर खड़ा हो गया और विस्फारित नेत्रों से सामने झांकने लगा। बरामदे की सीढ़ियों के करीब की मैदान की जमीन पर कितने ही हथियार बिखरे पड़े थे जो कि उसे और भी सस्पेंस में डाल रहे थे। वहां क्यों यूं लावारिस और तिरस्कृत पड़े थे इतने हथियार? क्यों था वहां इतना नाकाबिले बर्दाश्त सन्नाटा? कहाँ चले गए इतने लोग? क्या पिछवाड़े में थे? एकाएक वो सकपकाया। बरामदे में कहीं कोई था, लेकिन उसे एक खंबे के पीछे हिलडुल का एहसास हुआ था। दबे पाव उसने अपनी पोजीशन बदली और फिर कोई सात आठ फुट एक पहलू हटकर फिर सामने झांका। शैलजा झामनानी साहब की खास खंबे के पीछे खड़ी थी। शैलजा ने एकाएक पहलू बदला तो हिम्मत सिंह को उसके जोड़ीदार अमरदीप के दर्शन हुए। तब कहीं जाकर हिम्मत सिंह आश्वस्त हुआ।
नहीं, कोई गड़बड़ नहीं थी। साहब लोगों के दो इतने मुस्तैद कारिंदे जब बरामदे में मौजूद थे तो कोई गड़बड़ कैसे हो सकती थी? तभी उसके सिर में जारे से दर्द की टीस उठी। वक्ती आश्वासन तुरंत हवा हो गया। गड़बड़ नहीं थी तो उस पर आक्रमण क्यों हुआ? रामदे में तभी फिर हिलडुल हुई तो उसने देखा कि वो दोनों बड़ी मुस्तैदी से हाथों में स्टेनगन संभाले थे। क्यों भला? कोई वहां था ही नहीं तो वो सशस्त्र पहरेदारी क्यों? उस क्यों का जवाब उसकी अक्ल ने जवाब दिया, जरूर बरामदे के बंद दरवाजों के पीछे छुपा था। वो जानता था वो दरवाजे तीन विशाल हालनुमा कमरों जिनकी छतें बरामदे की छत के मुकाबले में कहीं ऊंची थी और उनमें दरवाजों के ऊपर रोशनदान यूं बने हुए थे कि जैसे दरवाजे बरामदे में खुलते थे, वैसे वो रोशनदान बरामदे की छत पर खुलते थे। मालिक के वफादार हिम्मत सिंह ने तत्काल अपना लक्ष्य निर्धारित किया। दो घंटे। एसीपी प्राण सक्सेना के मुंह से निकला। पहाड़गंज थाने के एसएचओ इंस्पेक्टर नसीब सिंह ने सिर उठाकर अपने आला अफसर की तरफ देखा। दोनों कोने के हाल कमरे में दो कुर्सियों पर अगल बगल बैठे हुए थे और रह रहकर बेचैनी से पहलू बदल रहे थे। दो घंटे की गिरफ्तारी की सजा सुनाकर गया था वो शख्स हमें। सक्सेना बोला, कितना वक्त बीत गया? अभी तो आधा घंटा भी नहीं हुआ साहब। नसीब सिंह बोला। वॉच्ड कैटल नेवर बॉयल्स। जी। क्या ख्याल है तुम्हारा? यहां से उठकर अगर हम हरकत में आने की कोशिश करेंगे तो क्या वो छोकरा या उसके साथ की छोकरी सच में हमें गोली मार देगा? उसकी मजाल नहीं हो सकती बावर्दी पुलिस अफसर पर गोली चलाने की। मेरा भी यही ख्याल है। नसीब सिंह, अगर ऐसा है तो क्यों हम यहाँ मिट्टी के माधो बने खामोश बैठे सेकंड गिन रहे हैं? नसीब सिंह से जवाब देते न बना। क्यों? नसीब सिंह ने बेचैनी से बदला और फिर परे देखने लगा। यानी कि ये अंदेशा तुम्हें बराबर है कि जुबानी कुछ भी कहो मजाल हो सकती है उसकी। अब मैं क्या बोलूं साहब? यहाँ तो जो कुछ हो रहा है दिमाग भन्ना देने वाला हो रहा है। यकीन ही नहीं आता कि हम यहाँ इतने बड़े ड्रामे के किरदार बन गए हैं। मुझे भी सपना ही लग रहा है।
लेकिन साहब, ये मानना पड़ेगा कि सोहल या अभी भी कॉल ही बोलूं उसे बहुत बड़ा केस हमारे हवाले करके गया है। वो तो है। वाह वाह हो जाएगी हमारी। जो होगा सामने आ जाएगा। आपकी सच में कमिश्नर साहब को काल नहीं लगी थी? नहीं लगी थी यार। तो मैसेज छोड़ा होगा। नहीं नहीं, नसीब सिंह की भवें उठीं। जहां मैसेज छोड़ना था वहां से भी कोई रिस्पांस नहीं मिला था। ऐसा होता तो नहीं। आमतौर पर नहीं होता। खास तौर पर अक्सर होता है। बल्कि खास हालात में जैसे कि इस वक्त हमारे सामने है तो जरूर होता है। साहब, इसका तो ये मतलब हुआ कि यहाँ के वाकयात की यहाँ से बाहर अभी किसी को खबर नहीं। किसी को किसको? महकमे में किसी को? क्या कहना चाहते हो? कुछ नहीं साहब, यूं ही जरा लाउड थिंकिंग कर रहा था। क्या लाउड थिंकिंग कर रहे थे? पता तो चले। कुछ नहीं साहब, कुछ नहीं। लेकिन छोड़िए साहब वो किस्सा। ख्वाबों की दुनिया में विचरने की मुझे आदत है। समझ लीजिए कि टाइम पास के लिए एक सुहाना ख्वाब देखने की कोशिश कर रहा था। कमाल है साहब, एक आइडिया आया है। क्या? हम उस लड़के और लड़की के मिजाज को आजमाएं तो कैसा रहे? मिजाज को आजमाएं? आजमाएंगे तभी तो पता लगेगा कि वो दोनों किस हद तक सोहल की हुक्मबरदारी के हवाले हैं। हूँ। सक्सेना कुछ क्षण सोचता रहा और फिर एकाएक अपने स्थान से उठा। वो दरवाजे के करीब पहुंचा, उसने उसे अपनी तरफ खींचा तो वो सहज ही खुल गया। चौखट पर से उसने आगे बरामदे में निगाह दौड़ाई। परे बरामदे में मौजूद अमरदीप और शैलजा, जो कि दरवाजा खुलता पाकर ही चौकन्ने हो गए थे, अपलक उधर चौखट पर एसीपी को प्रकट होता देखने लगे। अरे सुनो, सक्सेना ऊंचे अधिकारपूर्ण स्वर में बोला, क्या नाम है तुम्हारा? अमरदीप सर। अमरदीप हाथ में थमी स्टेनगन का रुख अपने सामने करता हुआ बोला, इधर आओ। अमरदीप ने अपने स्थान से हिलने की भी कोशिश न की। सुना नहीं?
भीतर जाकर बैठिए, साहब। अरे, हम कह रहे हैं। अभी नहीं, सर, अभी नहीं। इंतजार की मुकर्रर घड़ियां खत्म होने दीजिए, फिर आप ही आप कहेंगे। बड़े बदतमीज हो। जानते हो किससे जुबानदराजी कर रहे हो? आप खामखा गर्म हो रहे हो, साहब। भीतर जाके बैठिए। प्लीज। हमें हुक्म दे रहे हो? दरख्वास्त कर रहा हूँ, साहब। हमें तुम्हारी दरख्वास्त कबूल न हो तो? तो मैं आपको शूट कर दूंगा। क्या? इंस्पेक्टर साहब को भी। तुम्हारी मजाल नहीं हो सकती। अमरदीप खामोश रहा। जानते हो वो रियायत विदड्रा हो सकती है, जिसकी सिफारिश सोहल तुम्हारे लिए करके गया है। तुम्हारे लिए और इस लड़की के लिए। आप ऐसा नहीं करेंगे। कौन रोकेगा हमें? तुम दोनों को वादामाफ गवाह बनाना या न बनाना हमारी और सिर्फ हमारी मर्जी पर मुनहसर है। फिर सोहल का कहर आप पर टूट कर रहेगा। उसे कुछ मालूम होगा तब न। सब मालूम होगा। वो अंतर्यामी है। नॉनसेंस। गुस्ताखी माफ, सर। सवाल आपकी मर्जी का नहीं, आपकी मजबूरी का है, आपकी जरूरत का है। क्या मतलब? हम दोनों की गवाहियों के बिना आप झामनानी और दूसरे दादा लोगों का कुछ नहीं बिगाड़ सकेंगे। और हमारी गवाहियां आपको तभी उपलब्ध होंगी जबकि आप सोहल के हुक्म के मुताबिक हमें वादा माफ गवाह बनाएंगे। वो कौन होता है हमें ऐसा हुक्म देने वाला? ये सवाल आपको उसी से करना चाहिए था, तब करना चाहिए था जब उसने ऐसा कहा था जबकि आपने इसके लिए हामी भरी थी। हम अब करते हैं। अब करना बेमानी है। सर, सोहल की वार्निंग आप इतनी जल्दी नहीं भूल गए होंगे कि अगर उसका हुक्म या दरख्वास्त या मांग जैसा कि वो खुद बोला आपने मुकम्मल तौर पर न बजा लाया तो इसका बहुत बड़ा खामियाजा कोताही करने वाले को जो कि आप होंगे भुगतना पड़ेगा। इसे कहते हैं, छाछ तो बोले ही बोले, छलनी भी बोले। सर, क्या आप चाहेंगे कि आपकी वादा खिलाफी की वजह से आपके कमिश्नर साहब का सिर उनके कंधों पर न दिखाई दे? तुम सोहल को बहुत बढ़ा चढ़ा के आंक रहे हो। अमरदीप खामोश रहा। वो उस वार्तालाप से सख्त नाखुश था लेकिन एसीपी था कि बाज ही नहीं आ रहा था। वो सोहल हो या सोहल का बाप, कमिश्नर साहब की परछाई के पास भी नहीं फटक सकता।
बड़े लोगों की बातें, साहब। हमें क्यों उनमें लपेटते हैं? आप सोहल किधर का बड़ा लोग है? Sir, you are trying my patience. Saxena कुछ क्षण खामोश रहा। साफ जाहिर हो रहा था कि उसे छोकरे के सामने उसकी पेश नहीं चलने वाली थी। मुझे देखना होगा उसने पैंतरा बदला कि कैदी महफूज है। अभी मैं देख रहा हूँ, सर। दो घंटे बीतने दीजिए, फिर आप देखिएगा। तब तुम भी उन्हीं में शामिल किए जाओगे। मालूम है, हमें कोई ऐतराज नहीं। तुम पुलिस से सहयोग करोगे तो बहुत फायदे में रहोगे। मैं एन यही कर रहा हूँ, सर। पुलिस से सहयोग ही कर रहा हूँ मैं। Now go sit inside. I beg of you. काफी पढ़े लिखे जान पड़ते हो। अमरदीप ने उत्तर न दिया। एसीपी कुछ क्षण उसे घूरता रहा। उसे टस से मस न होता पाकर आखिरकार वो दरवाजे पर से हट गया। दरवाजा बदस्तूर बंद हो गया। अमरदीप ने शैलजा ने भी चैन की सांस ली। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम को भी सब्सक्राइब कर ले। अगर कभी हमारे दूसरे चैनल्स की तरह इस चैनल में भी कोई समस्या आती है तो आप हमसे जुड़े रहेंगे नए अपडेट के लिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आपको यहाँ ऑडियो बुक पसंद आई तो लाइक जरूर करें। बंदर की सी फुर्ती से पिछवाड़े के एक परनाले को पाइप पकड़कर हिम्मत सिंह ऊपर चढ़ गया और फिर खामोशी से इमारत के चौतरफा घूमे बरामदे की छत पर कूद गया। इस ऊंचाई से सबसे पहले उसने कई एकड़ों में फैले फार्म की चारों दिशाओं में निगाह दौड़ाई। कहीं कोई नहीं था। फिर उकड़े होकर दबे पांव चलता वो इमारत के अग्रभाग की ओर बढ़ने लगा। रास्ते में जो भी रोशनदान आया उसने उसमें से भीतर झांक कर देखा, लेकिन कहीं कुछ दिखाई न दिया। आखिरकार वो इमारत के अग्रभाग में पहुंचा। सावधानी से उसने उस रोशनदान में आंख लगाई जो कि वो बाखूबी जानता था कि सामने के तीन हॉल कमरों में से एक का था। जो नजारा उसे दिखाई दिया वो दिल हिला देने वाला था। नीचे फर्श पर हुक्मनी और टोकस की बेशुमार गोलियों बिंधी लाशें पड़ी थी। हे भगवान! उसके मुंह से बरबस निकला और उसे खबर ही न लगी।
कैसे लगती? उसने खुद अपने आप को जवाब दिया, मैं तो बेहोश पड़ा था। गनीमत थी कि मर ही नहीं गया था। वैसे भी इमारत में होने वाली आवाजें कहाँ गेट तक पहुँचती थी। वो अपने स्थान से हिला और सकर कर अगले कमरे के रोशनदानों पर पहुँचा। पूर्ववत सावधानी से उसने एक रोशनदान के शीशे के साथ आंख लगाकर भीतर झांका तो उसे दो कुर्सियों पर आमने सामने बैठे दो पुलिसिए दिखाई दिए। एक एसीपी और दूसरा इंस्पेक्टर। दोनों जरूर उसकी बेहोशी के दौर में वहां पहुंचे थे और इसी वजह से उसे उनकी आमद की खबर नहीं हुई थी। वो हैरान था कि पुलिस के अफसरान की मौजूदगी में वहां खून खराबा हो गया था और अमरदीप और शैलजा स्टेनगन्स हाथ में लिए क्या पुलिस के उन अफसरों की निगरानी कर रहे थे। उनकी मजाल नहीं हो सकती थी, लेकिन लगता तो ऐसा ही था। जरूर वो दोनों शख्स पुलिस की वर्दी ही पहने थे, पुलिस वाले नहीं थे। वो कोई बहुरूपिये थे जो पुलिस की वर्दी की आड़ लेकर कोई वारदात करने के लिए फार्म हाउस में घुस आए थे, लेकिन पकड़े गए थे और जरूर अब झामनानी साहब ने अमरदीप और शैलजा को उनकी रखवाली का काम सौंपा था। जरूर हुक्मनी और टोकस उन नकली पुलिसियों की ही गोलियों का शिकार हुए थे, यानी कि सब काबू में था और ठीक-ठाक था। ऐसा था तो साहब लोग कहाँ थे? साहब लोग उसे अगले रोशनदान में से दिखाई दिए जो कि कोने के हॉल कमरे का था। जो नजारा उसे हुआ, उसने उसके मुकम्मल छक्के छुड़ा दिए। साहब लोग गन्नों के गट्ठर की तरह नीचे फर्श पर बंधे पड़े थे। उस नजारे ने उसे यकीन दिला दिया कि उन हालात में अमरदीप और शैलजा साहब लोगों की तरफ नहीं हो सकते थे। जरूर वो दुश्मनों से मिल गए थे और वो ही साहब लोगों की मौजूदा दुश्वारी की वजह थे। फिर तो वहां उसकी जान को भी खतरा था। अमरदीप और शैलजा ने जब साहब लोगों को नहीं बख्शा था तो उसे तो वो क्या बख्शे? अब क्या करे वो? उसे फौरन वहां से खिसक जाने में ही अपना कल्याण दिखाई दिया। साहब लोगों को लाचारी की उस हालत में छोड़कर मजबूरी थी उसकी अक्ल ने जवाब दिया, वहां वो कुछ नहीं कर सकता था, लेकिन वहां से निकलकर कोई मदद जुटाने की कोशिश वो बराबर कर सकता था। और कुछ नहीं तो पुलिस के पास, असली पुलिस के पास तो वो जा ही सकता था। उसे वो बात जंची।
तत्काल जैसे दबे पाव वो वहां पहुंचा था, वैसे ही दबे पाव वहां से रुखसत हुआ। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। वडी कौन है नी उधर? जल्दी इधर आओ। अमरदीप सकपकाया। उसकी शैलजा से निगाह मिली। झामनानी। शैलजा धीरे से बोली, हाँ। क्यों चिल्ला रहा है? चिल्लाने दो। यहाँ कौन है सुनने वाला? वड़ी बाहर कौन है नी? जल्दी इधर आओ नी। जीने मरने का सवाल है नी। अरे कोई सुनता है कि नहीं? तू यहीं ठहर। अमरदीप बोला, मुझे कवर करके रखना, मैं देखता हूँ क्यों चिल्ला रहा है। शैलजा ने सहमति में सिर हिलाया। सावधानी और मुस्तैदी से स्टेनगन थामे अमरदीप कोने के कमरे के दरवाजे पर पहुंचा। उसने कुंडा हटाकर दरवाजे को धक्का दिया और फिर भीतर झांका। चारों खलीफा बदस्तूर बंधे पड़े थे। क्या है? अमरदीप बोला, किसके जीने मरने का सवाल है? वडी अमरदीप ही है न तू? झामनानी बोला, या मेरे सामने तेरा प्रेत खड़ा है? अमरदीप ही हूं। वडी क्यों है नी? वडी शर्म से डूब क्यों नहीं मरा नी? जिस थाली में खाता है उसी में छेद करता है नी। वडी लख दी लानत नी तेरे ऊपर। अमरदीप वापस घूमा। वडी किधर जाता है नी? आपने मुझे गालियों और कोसनों से नवाजने को बुलाया है तो मेरा यहाँ कोई काम नहीं। वडी काम है नी तेरा। क्या? पहले मेरे सवाल का जवाब दे। सिर्फ एक सवाल का जवाब दे। कैसा सवाल? वडी क्यों किया नी विश्वासघात तूने? क्यों झामनानी की आंख में डंडा किया उसके खिलाफ जाकर? क्यों बिरादरी की दुकान फाड़ दी दुश्मन का सगा बनकर? झामनानी साहब, इसका बेहतर जवाब आपके उन पचास कारिंदों के पास था जिन्होंने आपको धर दबोचा था और इस अंजाम तक पहुंचाया था। वडी वो तो मजबूर थे, उनके सामने तो अपनी माँ बहन बेटियों की सलामती का सवाल खड़ा था। तेरी क्या प्रॉब्लम थी? शैलजा की क्या प्रॉब्लम थी? जब पचास जने खिलाफ हो गए थे तो बाकी बचे हम दो जने आपका क्या भला कर सकते थे?
अरे कर्मा मारे, थोबड़ा तो बंद रख सकता था। क्यों भौंका था कि भीतर सोहल और उसकी बीवी की कनपड़ी से रिवॉल्वर सटाए हुक्मनी और टोकस मौजूद थे। एक तो भौंका ऊपर से झामनानी को भीतर साथ ले जाने की राय दी दुश्मनों को ताकि भीतर गोली चले तो पहले झामनानी मरे। लख दी लानत है। मैं जो मुनासिब समझा, किया अमरदीप शांति से बोला, इसलिए अब उन बातों का जिक्र बेकार है। आप बोलिए, क्यों शोर मचा रहे थे? किसके जीने मरने का सवाल है? तू क्या समझता है सरकार तेरे को तेरी करतूत के लिए मेडल देगी, तमगा देगी या इक्कीस तोपों की सलामी देगी? देखिए आप। वडी तू देख नी तू देख। अरे नसीब मारे, तू चाहे तो अभी भी बिगड़ी बात संवार सकता है। क्या करके? जैसे तुझे मालूम नहीं। वडी आजाद करनी हम सबको और समझ की तेरी सब खताएं माफ। समझ की झामनानी की मेहर और नवाजिशों की छतरी फिर तेरे सिर ऊपर। ये नहीं हो सकता। अरे खरदिमाग, तू बिरादरी का आदमी है, इसलिए बिरादरी से बाहर जाने के सपने देखने बंद कर। तूने जो खता की है उसकी तलाफी के तौर पर हमें आजाद कर, बिरादरी तुझे मालामाल कर देगी। तू याद करेगा कि आप मुझे फुसला रहे हैं। अक्कल दे रहा हूं नी अक्कल, मुझे जरूरत नहीं। झूलेलाल, इसकी तो मत मारी गई है नी। आपने कुछ कहना नहीं है तो मैं चलता हूँ। कहना क्यों नहीं है नी? कहना ही कहना है, लेकिन तू सुनता किधर है? तू तो। अमरदीप ने असहाय भाव से गर्दन हिलाई और फिर वापसी के लिए घूमा। भैयन साई को शुगर है नी। झामनानी जल्दी से बोला। तो? ठिठकता हुआ अमरदीप बोला। शुगर की वजह से पेशाब की हाजत जल्दी जल्दी लगती है। वैसे भी तुझे एहसास होना चाहिए नी कि दिशापानी जंगल की जरूरत किसी को भी महसूस हो सकती है। अब किसे हो रही है? बोला तो भैयन को। ब्रजवासी के मुंह से एक फरमाइशी कराह निकली। कब से हाजत रोके हुए है बेचारा। झामनानी बोला। ब्लेडर फट गया तो यहीं मर जाएगा। या पवित्र सिंह बोला, सानू पेशाब नाल नहलाएगा। हूँ वडी हूँ क्या नी? हूँ क्या करता है नी? वडी कुछ करनी। ठीक है, करता हूँ। जरा धीरज रखिए, मैं अभी वापस आता हूँ।
देखते हैं, नी तेरी अभी वापस आता है या ठहर के वड़ी देखते हैं, नी कि तू अभी वापस आता है या आता ही नहीं। अमरदीप वापस लौटा। हिम्मत सिंह को मालूम था कि फार्म के जिस हिस्से में सूखा कुआँ था, उसकी तरफ की बाउंड्री वाल एक जगह से टूटी हुई थी। वो उस टूटे हिस्से पर से दीवार पार करके बड़ी आसानी से सड़क पर पहुँच सकता था। मेन रास्ते से बाहर निकलना उसने इसलिए मुनासिब नहीं समझा था क्योंकि फाटक के पार कोई छुपकर उसकी निगरानी करता हो सकता था। जो रास्ता वो अख्तियार करने जा रहा था, उससे वो फाटक से बहुत परे सड़क पर नमूदार होता। अपने सायं सायं करते सिर को जैसे तैसे संभालता वो सफेदे के पेड़ों के बीच से गुजरना आगे बढ़ता रहा। पीछे जो नारा उसे हुआ था, वो उसे अभी भी सपना लग रहा था। अपने साहब लोग खासतौर से झामनानी साहब उसे सर्वशक्तिमान लगते थे। ऐसा कौन उनसे भी जबर निकल आया था जो उनकी वो मत बना गया था। क्या बांकी पगड़ी और शाही चाल वाला वो लंबा तड़ंगा सरदार जो अपना नाम राजा गजेंद्र सिंह बताता था, जो वहाँ अकेला पहुँचा था और जिसका वहाँ इंतजार हो रहा था। कैसे हो सकता था? एक इकलौता शख्स क्या कर सकता था? पता नहीं क्या माजरा था। एकाएक वह ठिठका। आगे कहीं से आवाज आ रही थी। वो कान लगाकर सुनने लगा। इंसान आवाज थी जो कि उसके कान बहुत कठिनाई से पकड़ पाए थे, लेकिन आवाज क्या कह रही थी, ये समझ पाना संभव नहीं था। अब एक नए बखेड़े से आंदोलित वो आवाज की दिशा में बढ़ा। कुछ क्षण बाद आवाज स्पष्ट हुई। बचाओ! कोई कह रहा था बचाओ। अरे ऊपर कोई है? कोई है ऊपर? अब उसे साफ एहसास हुआ कि आवाज कुएँ की तरफ से आ रही थी। वो और आगे बढ़ा तो उसे लगा कि आवाज सूखे कुएँ के भीतर से आ रही थी। बचाओ! अरे कोई है! वो कुएँ के दहाने पर पहुँचा तो उसका एहसास यकीन में बदल गया। दहाने पर के लोहे के गोल जाल पर पहुँचा जो कि पूरी तरह से दहाने को ढके था। उसने सावधानी से कुएँ झांका। कौन है भीतर? वो तनिक उच्च स्वर में बोला। मैं बजाज हूँ। एक व्यग्र और आशापूर्ण आवाज कुएँ की तलहटी से उठी, तुम कौन हो? मुकेश बजाज? वही। तुम कौन हो भाई? बजाज को हिम्मत सिंह खूब जानता था, वो झामनानी साहब का खास से भी खास आदमी था।
अरे बजाज साहब, वो बोला, आप भीतर कैसे? हिम्मत सिंह। तू हिम्मत सिंह है? हाँ बजाज साहब। आप भीतर कैसे? अरे मुझे बाहर निकाल। अभी अभी लो बजाज साहब। अभी तू गेट छोड़ के यहाँ क्या कर रहा है? लंबी कहानी है बजाज साहब। लंबी ही होगी। कब से तो बंद हूं मैं यहाँ? बजाज साहब, जाल को तो ताला लगा हुआ है। अरे ताला तोड़ किसी तरीके से और मुझे जल्दी बाहर निकाल। चाबी कहाँ है? पता नहीं कहाँ है। तू चाबी का ख्याल छोड़ और ताला तोड़। अच्छा मैं करता हूँ कोशिश, लेकिन कुछ होना भी तो चाहिए मेरे पास तोड़ने को। मैं मैं करता हूँ कुछ। हिम्मत सिंह जाल पर से हटा। उसने सीधा होकर किसी औजार की जुस्तजू में दाएं बाएं निगाह दौड़ानी शुरू की। बजाज, जो समझ रहा था कि वहीं कुएं में वो भूखा प्यासा मर जाने वाला था, अब अपनी आज़ादी के प्रति आश्वस्त था। वो हैरान था कि वैसी ही स्थिति में चंद घंटे पहले वो राजा साहब का बच्चा था जो कि न सिर्फ वहां से निकलने में कामयाब हो गया था बल्कि अपनी जगह कुएं में उसे बंद कर गया था। कैसा मायावी आदमी था ये कमबख्त सोहल। उसके शैदाई उसे चलता फिरता प्रेत कहते थे, काल पर फतह पाया हुआ शख्स कहते थे तो ठीक ही कहते थे, वरना कैसे कोई पंद्रह फुट गहरे उस अंधे कुएं में से आजाद हो सकता था। वो तो अपनी लाख कोशिशों के बाद वो करिश्मा नहीं कर पाया था। अरे हिम्मत सिंह, वो बोला, क्या हो रहा है? कुछ कर भी रहा है कि नहीं? कर रहा हूँ बजाज साहब। हिम्मत सिंह बोला, कोई औजार ढूंढ रहा हूँ। कैंची, बागवानी वाली कैंची ढूंढ, वहीं कहीं होगी, ढूंढता हूँ। हिम्मत सिंह ने चारों ओर निगाह दौड़ाई। उसे घास में पड़ी कैंची दिखाई दी तो उसके करीब ही पड़ी चाबी दिखाई दे गई। बन गया काम, वो बोला बजाज साहब, चाबी मिल गई। बढ़िया, अब जल्दी कर। हिम्मत सिंह ने ताला खोलकर जाल हटाया, करीब पड़ी सीढ़ी उठाकर कुएं में लटकाई और उसे मुंडेर के सहारे छोड़ दिया। बरसाती पानी से भीगा, कुएं की धूल मिट्टी से अटा बजाज कुएं से बाहर निकला। क्या हुआ बजाज साहब? हिम्मत सिंह उत्सुक भाव से बोला।
वो कल रात का खास मेहमान बजाज भुनभुनाया, वो राजा साहब। चाल चल गया, अपनी उल्लू बना गया मुझे। न सिर्फ खुद आजाद हो गया, पीछे मुझे बंद कर गया। झामनानी साहब सुनेंगे तो जरूर मेरी खाल खिंचवा देंगे। नहीं खिंचवा सकेंगे। संजीदा लहजे में हिम्मत सिंह धीरे से बोला। क्यों? हिम्मत सिंह ने वजह बताई। फार्म हाउस में बिरादरी भाई किस अंजाम को पहुंच चुके थे, सुनकर बजाज के छक्के छूट गए। तौबा। उसके मुंह से निकला तेरी बातों से तो लगता है कि वो दो पुलिस अधिकारी भी गिरफ्तार ही है। कोई फर्क है तो बस ये कि बिरादरी भाइयों की तरह वो बंधे नहीं हुए। मैं तो उन्हें नकली पुलिस वाले समझा था। हिम्मत सिंह बोला। नकली पुलिस वालों का यहाँ क्या काम? सो तो है। हैरानी है कि अमरदीप की ऐसी मजाल हो गई। शैलजा की भी, साहब। दोनों बिरादरी भाइयों को बंधक बनाए बैठे हैं। एक इंस्पेक्टर को, एक एसीपी को बंधक बनाए बैठे हैं। किस हासिल की खातिर? हासिल तो कोई तो दिखाई नहीं देता, लेकिन होगा तो जरूर। हाँ, होगा तो जरूर। वो दोनों हमेशा तो स्टैंडने ताने खड़े नहीं रह सकते। हमेशा तो नहीं रह सकते। शायद उन्हें इंतजार है किस बात का, किसी खास शख्स का या किसी खास घड़ी का। हो सकता है। फिर तो उस शख्स या घड़ी के आने से पहले कुछ करो बजाज साहब। नमकहराम नहीं हो तो कुछ करो। तू है क्या नमकहराम? हाँ। नहीं हूं। होता तो कब का खिसक गया होता। फार्म हाउस की तरफ रुख तक न किया होता मैंने। उसकी शाबाशी है तुझे हिम्मत सिंह। झामनानी साहब सुनेंगे तो खुश हो जाएंगे। खुश होने लायक बचेंगे तो खुश न साहब। साहब, मैं मोटी अक्ल का आदमी हूँ, लेकिन आपके पास आला दिमाग है। भगवान के लिए कुछ सोचो, कुछ करो। तू मेरा साथ देगा? हाँ, हर हाल में। भाग नहीं खड़ा होगा? हरगिज नहीं। अगर मैं साहब लोगों की दुश्वारी की इस घड़ी में पीठ दिखाऊं तो गऊ खाऊं।
शाबाश। मैं सोचता हूँ, करता हूँ, तू अब चुप रहा। हिम्मत सिंह खामोश हो गया। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। अमरदीप वापस लौटा तो उसके साथ एसीपी प्राण सक्सेना और इंस्पेक्टर नसीब सिंह दोनों थे। पुलिसियों को देखकर बिरादरी भाइयों के नेत्र फैले। प्रत्यक्षता उन्हें वहां पुलिस की मौजूदगी की खबर नहीं थी। झामनानी के चेहरे पर तो खास चमक आई। पुलिस? वो दबे स्वर में बोला, साई लोगों, अंधेरे ही अंधेरे में पहली बार मुझे उम्मीद की एक किरण दिखाई दे रही है। उम्मीद की किरण, ब्रजवासी सकपकाया, किरण दिखाई दे रही है या रही सही उम्मीद भी गई? किरण दिखाई दे रही है साई। अब देख लेना नी, अगर इस मुसीबत से हमें आज़ादी मिलेगी तो वो पुलिस के करप्ट किरदार से ही मिलेगी। मैं नहीं समझा। अभी समझ जाएगा नी। भैयन साई, लगता है तुझे टॉयलेट तक इन दो पुलिसियों में से एक लेके जाएगा। खुद अमरदीप क्यों नहीं? उसने ले जाना होता तो लेके गया होता, जाके आने को न बोलकर गया होता। ओ, सोचा मैंने ये ही थानी कि अमरदीप तेरे साथ जाएगा। अमरदीप को सोचकर ही मैंने टॉयलेट की कहानी गढ़ी थी जहां कि उसे मार गिराना तेरे लिए मुमकिन होता। अब अब भी कुछ तो होगा ही नहीं। लाला झामनानी भोगीलाल से संबोधित हुआ, अब भैयन साई के साथ तूने भी जाना है। लेकिन भोगीलाल दबे स्वर में बोला, मंत्रे तो हाजत है, किसी को भी लग सकती है नी, कभी भी लग सकती है। मैं समझ गया, शुक्र है। वो फिर ब्रजवासी से संबोधित हुआ, जो भी पुलिसिया तेरे साथ जाए नी, उसे ऐसी आफर पेश करनी है कि उससे इनकार करते न बने। फिर भी इनकार हुआ तो? ब्रजवासी सशंक भाव से बोला, तो दूसरे के साथ ट्राई मारेंगे। आखिर ये दो हैं, और देख लेना एक यहीं ठहरेगा। तभी दोनों पुलिसिए उनके करीब पहुंचे और खामोशी से उन्हें बंधन मुक्त करने लगे। स्टेनगन सम्माले मुस्तैदी और चौकसी की प्रतिमूर्ति बना अमरदीप दरवाजे पर ठिठका खड़ा रहा। उससे काफी परे उसको कवर किए वैसी ही मुस्तैद और चौकस शैलजा खड़ी थी। झूलेलाल झामनानी बोला, सिपाही का काम एसीपी कर रहा है, इंस्पेक्टर कर रहा है। बड़ी अमले के हाथों में मेहंदी लगी है क्या?
यहाँ कोई नहीं है। सक्सेना सहज भाव से बोला, कोई नहीं है, बोला नी। हाँ, मेरे और मेरे इंस्पेक्टर के सिवाय यहाँ कोई नहीं है। कमाल है। वड़ी तुम दो भी क्यों हो? पता चल जाएगा। इंस्पेक्टर तो मैं जानता हूँ पहाड़गंज थाने से है। शायद नसीब सिंह नाम है। यही नाम है। वड़ी तू कौन है नी? मुझे प्राण सक्सेना कहते हैं। वड़ी मेरे को जानता है नी? हाँ। बाकी जनों को? बाकियों को भी जानता हूँ। वड़ी फिर भी ऐसे पेश आ रहा है नी? झूलेलाल की कृपा से आज तक तो कोई पुलिस वाला साई झामनानी से ऐसे पेश नहीं आया। जब पेश न चल रही हो तो वैसे पेश आना पड़ता है, जैसे कि पेश आने को बोला जाता है। वडी, मैंने ठीक सुना नी। तेरी एक ए सी पी की पेश नहीं चल रही इधर? फिलहाल। फिलहाल बोला नी? हाँ। मैं समझ गया, साई। फिर तो बातों से परहेज कीजिए एसीपी साहब। दरवाजे पर से अमरदीप बोला और हाथ जल्दी जल्दी चलाइए। आप भी इंस्पेक्टर साहब। बड़ी जल्दी किस लिए? झामनानी बोला। इसलिए कि कहीं मेरा इरादा न बदल जाए, झूलेलाल। कैसा सख्त हाकिम बन के दिखा रहा है। कैसा? अमरदीप ने बड़े धमकी भरे अंदाज से एक कदम आगे बढ़ाया। वड़ी मैं चुप हूं नी। झामनानी जल्दी से बोला। अमरदीप ठिठक गया और फिर वापस यथास्थान सरक गया। कुछ क्षण खामोशी रही। चारों बंधन मुक्त हो गए तो झामनानी यूं दांत भींच कर बोला कि परे खड़े अमरदीप को वो बोलता न लगता है सीपी साई, इधर ही ठहरना, तेरे से बात करनी है। क्या बात करनी है? सक्सेना दबे स्वर में बोला। ठहरेगा तो मालूम पड़ जाएगा। ये ठहरने देगा? जुगत कर की ठहरने दे। हूँ। ब्रजवासी और भोगीलाल बड़ी कठिनाई से अपने पैरों पर उठकर खड़े हुए। जिसको हाजत लगी है, अमरदीप बोला, वो आगे आए। ब्रजवासी और भोगीलाल दो कदम आगे बढ़े। सक्सेना ने नसीब सिंह को कोहनी मारी। चलो भाई, नसीब सिंह बोला। आप नहीं। अमरदीप बोला, ए सी पी साहब, आप इनके साथ जाइए। लेकिन सक्सेना ने प्रतिवाद करना चाहा। लेकिन मैं तो।
आप आला अफसर हैं, इसलिए उम्मीद करता हूं कि ज्यादा जिम्मेदारी दिखाएंगे। लेकिन हैरानी है कि इतनी मामूली बात पर आप बहस कर रहे हैं। एसीपी ने असहाय भाव से झामनानी की तरफ देखा और फिर बोला, ओके, अगर एसीपी का काम भाई लोगों को संडास ले जाना है तो करता हूं मैं ये काम। वक्त के हाकिम का हुक्म तो मानना पड़ेगा। Thank you. चलो भाई। एसीपी ब्रजवासी और भोगीलाल दरवाजे की तरफ बढ़े तो अमरदीप परे हट गया। पांच मिनट वो करीब आए तो अमरदीप बोला, पांच मिनट काफी होते हैं हाजत रफा करने को। मैं दस मिनट इंतजार करूंगा। अगर इतने वक्फे में एसीपी साहब इन दो साहबान के साथ वापस न लौटे तो मैं पीछे बचे दो साहबान को शूट कर दूंगा। इंस्पेक्टर साहब को भी। सक्सेना सकपकाया। तुम्हारा मतलब है, वो बोला, तुम साथ नहीं चलोगे? अगर मैंने साथ चलना होता तो फिर आपकी क्या जरूरत थी? I see see a little further ahead sir. मैं आपसे उम्मीद नहीं करता कि इन दो साहबान के फरार हो जाने में आप इनके मददगार बनेंगे। फिर भी अगर आपने ऐसा कुछ किया तो अपने इंस्पेक्टर का खून आपके सर होगा। झामनानी साहब और सरदार साहब का खून भी आपके सर होगा। Rest assured mister, nothing of the kind will happen. Thank you. वो तीनों गलियारे में पहुंचे और शैलजा से विपरीत दिशा में बरामदे में चलने लगे। मोड़ काट कर उनके निगाहों से ओझल होते ही अमरदीप ने पीछे दरवाजा बंद कर दिया और उससे परे हट कर खड़ा हो गया। बजाज और हिम्मत सिंह फार्म हाउस के सामने के मैदान के पार की झाड़ियों में छुपे हुए थे और असहाय भाव से सामने देख रहे थे, जहां की बरामदे के किसी खंबे के पीछे से उन्हें कभी अमरदीप की झलक मिल जाती थी तो कभी शैलजा दिखाई दे जाती थी। हम निहत्थे हैं। बजाज दबे स्वर में बोला, निहत्थे हम कुछ नहीं कर सकते। सारा दारोमदार हथियार काबू में आने पर है। हथियारों की यहाँ क्या कमी है? हिम्मत सिंह भी वैसे ही दबे स्वर में बोला, देखो सामने मैदान में कितनी बंदूकें, राइफलें और स्टेनगनें पड़ी हैं। ढेर के नीचे पिस्तौल तमंचे भी हों तो कोई बड़ी बात नहीं। जिस चीज तक पहुंच न हो सके वो चीज किस काम की मेरे भाई? हमारी मजाल नहीं हो सकती खुले में कदम रखकर हथियारों का रुख करने की। फिर क्या बात बनी?
इनका हथियारों की तरफ से, मैदान की तरफ से ध्यान बंटाना होगा। कैसे? ठहर, सोचने दे। कुछ क्षण खामोशी रही। तू जा, एकाएक बजाज बोला। मैं जाऊं? हिम्मत सिंह हड़बड़ाया। कहाँ कहाँ जाऊं मैं? इमारत की तरफ, ड्राइववे पर चलते हुए। वो मुझे गोली मार देंगे। नहीं मार देंगे। तूने चोरों की तरह छुप के नहीं जाना, सरेआम चलते हुए जाना है। ऐसे सहज स्वाभाविक ढंग से जाना है जैसे यहाँ कुछ हुआ ही नहीं। जब कुछ हुआ ही नहीं तो फिर भी कुछ तो हुआ ही है। क्या? तेरे पर हमला हुआ है। तेरा फूटा सिर और खस्ताहाल इस बात का सबूत है। तो तू फार्म हाउस के फाटक का गार्ड है। तेरे पर हमला करके किन्हीं मवालियों का भीतर घुस आना गंभीर घटना है। तू बेहोश था, होश में आने पर तूने अपना फर्ज समझा वारदात की खबर मालिकान को देना, इसलिए हिम्मत न होते भी हिम्मत करके तू इमारत तक पहुंचा। हूँ। तेरे पर हुए हमले की रू में तेरा झामनानी के रूबरू होने की कोशिश करना एक सहज स्वाभाविक बात है। हिम्मत सिंह, तू जा। अच्छा, वो अनिश्चित भाव से बोला और जाकर उन दोनों को बातों में लगा। यूं बातों में लगा कि मैदान की तरफ उनकी पीठ हो। मामूली काम है ये। तेरा मुंह मैदान की तरफ होगा तो उनकी पीठ अपने आप ही मैदान की तरफ हो जाएगी। पीछे आप क्या करोगे? ये भी कोई पूछने की बात है। मैं चुपचाप मैदान में कदम रखूंगा, हथियारों के ढेर तक पहुंचूंगा और उनमें से कम से कम दो कारामद हथियार कब्जाऊंगा। एक तेरे लिए, एक अपने लिए। अगर उन्होंने पीठ न फेरी तो? तो कोई और जुगत करेंगे। बजाज साहब, तो जो जुगत करोगे आप ही करोगे, क्या मतलब? जैसे यहाँ हालात दिखाई दे रहे हैं, उनमें ऐसा नहीं लगता कि एक बार मैं इमारत में पहुंच गया तो वो मुझे लौट के वापस जाने देंगे। ऐसा कुछ नहीं होगा। वो तुझे जानते हैं और जो तू बोलेगा वो सौ टांग खरी बात होगी। हूँ। और फिर ये न भूल कि अंत पंत तो वो हम में से ही है।
है तो ऐसा ही, लेकिन उनकी इस वक्त की हरकतें तो कोई और ही कहानी कह रही है। ऐसा है तो समझ ले उनकी खैर नहीं। मतलब? हथियार हाथ में आते ही सबसे पहले मैं उन दोनों को ही शूट करूंगा। हिम्मत सिंह, आइंदा तमाम दारोमदार इस बात पर है कि हमारे हाथ में कोई हथियार आए, इसलिए पहला काम पहले होने दे, बात की बाद में सोचेंगे। ठीक है, मैं चला। शाबाश। ब्रजवासी फार्म हाउस के पूरे जुग्राफिये से उसके मालिक झामनानी जितना ही वाकिफ था। वो जानबूझकर इमारत के पिछवाड़े के एक टॉयलेट में पहुंचा, जबकि रास्ते में दो टॉयलेट और भी थे, जिसमें से एक तो सामने के गलियारे में ही था। वहां पहुंचकर वो सीधा लेवेटरी में दाखिल हो गया और उसने अपने पीछे दरवाजा बंद कर लिया। एसीपी सक्सेना अनिश्चित सा टॉयलेट के दरवाजे के करीब ठिठका खड़ा रहा। जल्दी निपटना भाई, वो खामखा बोला, वरना तुम्हें मालूम ही है क्या होगा। कोई उत्तर न मिला। ब्रजवासी ने टंकी का ढक्कन हौले से परे सरकाया और सिर झुकाकर भीतर झांका। भीतर पानी में एक पोलीथीन की मुंहबंद थैली मौजूद थी, जिसका पानी में तैरती होने की जगह नीचे बैठा होना इस बात का सबूत था कि वो वजनी थी। पानी में हाथ डालकर उसने वो थैली काबू में की। उसने उसका मुंह खोलकर भीतर से गन बरामद की, जो कि बत्तीस कैलिबर की पूरी भरी हुई स्मिथ एंड बेसन ब्रांड की पिस्तौल थी। तब कहीं जाकर इतने हंगामे में उसके दिल को पहली बार चैन आया। जब बजरंग बली वो हौसले से मन ही मन बोला, तोड़ दुश्मन की नली। उसने पोलीथीन को गुच्छा मुच्छा करके वापस टंकी में डाला और उसका ढक्कन यथास्थान उस पर सरका दिया। पानी गड़गड़ की आवाज से साथ कमोड में बहने लगा। टंकी खाली हो गई तो वो आवाज बंद हो गई। उसने पिस्तौल दाएं हाथ में थामी और हाथ अपनी पतलून की दाईं जेब में डाल लिया। फिर बाएं हाथ से दरवाजे को ठेक कर उसने लेवेटरी से बाहर कदम रखा। चलें, सक्सेना खामखा बोला। ब्रजवासी ने परे वाश बेसिन पर खड़े हाथ धोते भोगीलाल पर एक निगाह डाली और फिर संतुलित स्वर में बोला, अभी नहीं। सक्सेना के माथे पर बल पड़े। ब्रजवासी का बदला हुआ लहजा उसके जेहन में खास तौर से खटका। वजह, वो बोला। ये।
ब्रजवासी ने जेब से हाथ निकाला और पिस्तौल उसकी तरफ तान दी। तुम्हारी मजाल नहीं हो सकती, सक्सेना पूरे आत्मविश्वास के साथ बोला। अच्छा। ब्रजवासी की भवें उठीं। एक बर्खास्त हवलदार को शूट करना एक और एक ऑन ड्यूटी एसीपी को शूट करना एक ही बात नहीं होती। ऑन ड्यूटी? हाँ, on duty. On duty police officers की हर मूवमेंट रोजनामचे में दर्ज होती है, इसलिए मेरी भी दर्ज है। इंस्पेक्टर नसीब सिंह की भी दर्ज है। हूँ। हथियार कैसे हाथ में आ गया? शैतान का दिमाग पाया है झामनानी ने। कोई इमरजेंसी आन पड़ने पर उसकी पहले से तैयारी करके रखना उसकी फितरत है। यहाँ ऐसी और भी कई जगह है जहाँ की यूं हथियार उपलब्ध हैं, जैसे किसी परनाले में, किसी गमले में, किसी कूड़ेदान में, किसी लेटर बॉक्स में, किसी बेड के नीचे। यहाँ कहाँ थी? पानी की टंकी में। हथियार हाथ में आने का फायदा क्या हुआ? पुलिस के रोजनामचे की वजह से ही नहीं, वैसे भी तुम मुझे शूट करना अफोर्ड नहीं कर सकते। दस मिनट के अंदर अंदर मैं उन लोगों को तुम्हारे साथ लौटता न दिखाई दिया तो क्या दोहराने की जरूरत है कि पीछे तुम्हारे जोड़ीदारों पर क्या बीतेगी? जो बीतेगी वो न बीते, इसका इंतजाम तुमने करना है। मौजूदा हालात में मैं कुछ नहीं कर सकता। मन बनाओगे तो कुछ कर पाओगे ना। नो। दो घंटे बाद वो दोनों हथियार डाल देंगे, तब तो कर सकोगे? तब की तब देखी जाएगी। अभी देखो। क्या मतलब? ब्रजवासी बड़े धीरज के साथ उसे मतलब समझाने लगा। पुलिस कैसे पहुंच गई नी? झामनानी बोला। उसने नसीब सिंह की तरफ देखा, उसे जवाब देता न पाकर वो फिर बोला, वड़ी साई, मैं तेरे से पूछ रहा हूँ। मेरे पास फोन आया था। नसीब सिंह तनिक हड़बड़ाकर बोला। कहाँ से? किसका? यहीं से। मुझे पहले मालूम नहीं था, लेकिन अब मालूम है कि सोहल का। वही फोन पर बोला था कि हवलदार तरसेमलाल की सलामती की खातिर मैं अकेला यहाँ पहुँचूं।
अकेला तो न पहुंचा नहीं, साथ में तो एसीपी भी पहुंचा। वो मेरा इमीडिएट बॉस है, उसने साथ चलने की जिद की तो मैं उसे टाल न सका। बुलाया क्यों तुझे? ये भी कोई पूछने की बात है? है पूछने की बात। बता। तुम लोगों की गिरफ्तारी के लिए, यहाँ की बेसमेंट का माल काबू में करने के लिए, जिसमें कि छह करोड़ की हेरोइन भी है। झामनानी के नेत्र फैले। सकपकाए भाव से उसने पवित्र सिंह की तरफ देखा। पवित्र सिंह खुद वैसे ही हैरान था। यहाँ कोई तहखाना नहीं है, झामनानी बोला। नसीब सिंह हंसा। है तो तू उसका रास्ता नहीं तलाश कर सकता। तलाश करने की जरूरत ही नहीं है। सोहल वो रास्ता हमें बता कर गया है। झूलेलाल। नसीब सिंह खामोश रहा। वड़ी इंस्पेक्टर साई, जब सब कुछ पुलिस के काबू में है तो फिर देरदार किस बात की है? सोहल को अपने साथियों के साथ यहाँ से निकल जाने के लिए दो घंटे का वक्त दरकार था। वो वक्त हासिल करने के लिए वो अमरदीप और शैलजा को हथियारबंद करके हमारी छाती पर बिठा गया। ओ, दो घंटे बाद क्या होगा? दोनों आत्मसमर्पण कर देंगे। उन दोनों को आप लोगों के खिलाफ वादामाफ गवाह बनाए जाने का हुक्म हुआ है। हुक्म हुआ है। वड़ी किसका हुक्म हुआ है नी? सोहल का। झूलेलाल। वड़ी दिल्ली पुलिस सोहल के हुक्म से चलती है नी? मजबूरी है। वड़ी क्या मजबूरी है नी? वो आप लोगों के लिए बोल के गया है कि नेशनल सिक्योरिटी एक्ट और टाडा लगाकर आप लोगों को गिरफ्तार किया जाए। बोलकर गया है कि अगर आप लोगों की जमानत हुई या आप लोगों को ज्यादा से ज्यादा सजा न हुई तो कोताही करने वालों को बहुत बड़ा खामियाजा भुगतना पड़ेगा। वड़ी क्या खामियाजा नी? वो वापस लौटेगा और कोताही करने वाले तमाम पुलिस अधिकारियों का सर कलम कर देगा। पुलिस कमिश्नर का भी। कहने से क्या होता है? उसके कहने से होता है। वड़ी बड़ा बोल कोई भी बोल सकता है नी। वो कोई नहीं, सोहल है। चढ़िया है। अपने आप को भगवान से दस हाथ ऊंचा समझा है कर्मा मारा। नसीब सिंह खामोश रहा। इंस्पेक्टर साई, हमें गिरफ्तार करने से तो हम तुझे या एसीपी को नहीं रोक सकते, लेकिन साबित कुछ नहीं कर सकोगे हमारे खिलाफ। वो आप लोगों को कई कत्लों का अपराधी ठहरा कर गया है।
साबित कुछ नहीं कर सकोगे। पाँच कत्ल दिल्ली में हुए जिनके लिए कि आप जिम्मेदार हैं। नाम सुनना चाहते हैं मकतूलों का? नहीं, क्योंकि नाम आपको मालूम है। आपसे और आपके बिरादरी भाइयों से बेहतर किसे मालूम है। दिल्ली में कुशवाहा और उसके खास आदमी द्विवेदी का दिन दहाड़े लोटस क्लब में कत्ल हुआ। गैलेक्सी ट्रेडिंग कारपोरेशन के मालिक शिवशंकर शुक्ला का कत्ल हुआ। हिंदुस्तान टाइम्स के एडिटर जगत नारायण का कत्ल हुआ। मायाराम बावा का पुलिस कस्टडी से अगवा हुआ और उसका कत्ल हुआ। मुंबई में सुमन वर्मा का कत्ल हुआ। मुंबई में और कई कत्ल आप लोगों के किए या कराए हुए जिनकी डिटेल अभी हमें नहीं मालूम है, लेकिन जल्द ही मालूम पड़ जाएगी। वड़ी बोला न, साबित कुछ नहीं कर सकोगे। आप शैलजा और अमरदीप को भूल रहे हैं, जो कि आपकी ज्यादातर काली करतूतों के जामिन हैं और जिन्हें आपके खिलाफ वादा माफ गवाह के तौर पर खड़ा किया जाएगा। उनकी लाशों का पता नहीं लगेगा। उन्हें भारी पुलिस प्रोटेक्शन में रखा जाएगा। जमा जो हेरोइन की खेप यहाँ से बरामद होने वाली है, अकेली वो ही आपका बंटाधार कर देगी। झामनानी साहब, अब हमें ये भी मालूम है कि कैसे एक लाश को कंटेनर बनाकर 100-100 ग्राम की 60 पुड़िया मुंबई से यहाँ तक पहुँची थी। तब पहली बार झामनानी का रंग बदरंग हुआ। ये भी मालूम है, उसके मुँह से निकला। हाँ, और ये भी मालूम है कि सोहल को लेकर यहाँ कौन सा हाईटेंशन ड्रामा स्टेज किया गया था। वड़ी सब भूल जानी। नसीब सिंह हंसा। ज्यादा जानकारी पवित्र सिंह बोला खतरनाक होंदी। हाँ। झामनानी बोला वड़ी सब भूल जानी, ऐसे कहीं होता है? नसीब सिंह बोला, होता है। जो बोला वो कर और अपनी फीस बोल। ये बहुत बड़ा केस है, तो बहुत बड़ी फीस बोलनी। मेरा एसीपी भी मेरे साथ है, उसकी भी फीस बोलनी। नहीं, अब कुछ नहीं हो सकता। चढ़िया हुआ है। क्यों नहीं हो सकता? अभी हुआ क्या है पुलिस के किए जो नहीं हो सकता? खुद तो कह रहा है कि अपने एसीपी के साथ जब से आया है हमारी तरह गिरफ्तार है। फिर भी। क्या फिर भी? तेरा वो एसीपी खुद तो बोला कि पुलिस के नाम पर यहाँ या तू है या वो है। जब बात अभी तुम दोनों के ही बीच में है तो कुछ क्यों नहीं हो सकता? आप समझते नहीं हैं। वडी क्या नहीं समझता नहीं मैं?
यहाँ भाई मौजूद था। तो यहाँ रिकियो फिगुएरा नाम का इंटरनेशनल अंडरवर्ल्ड डॉन मौजूद था। वड़ी साबित कर सकेगा नी? जवाब उस कर्मा मारे अमरदीप और उस कमबख्त मारी पुटड़ी शैलजा की गवाही को दरकिनार करके देना। उन्हीं की गवाही साबित करेगी कि वड़ी साई तू सुनता नहीं है। मैं बोला न कि एक मिनट के लिए तू उनको भूल जा, समझ कि उनका वजूद ही नहीं है, और फिर जवाब दे। फिर जवाब दे कि साबित कर सकेगा कि यहाँ भाई आया था, यहाँ रिगियो फिगुएरा करके बड़ा विलायती साहब आया था। और कराची से जहांगीर खान, काठमांडू से बुद्धिरत्न भट्टराई, ढाका से खलील उर रहमान, रंगून से आंगसू विन, कोलंबो से नेविल कनकरत्ने, काबुल से मोहम्मद कामिल दिलजादा। वो भी सही। वड़ी साबित कर सकेगा नहीं कि ऐसे कोई साई लोग यहाँ थे? अमरदीप और शैलजा की गवाही से। वड़ी लख दी लानत हुई। तोते की तरह एक ही बात कोटे जा रहा है। इतना भी नहीं समझता कि वक्त का तोड़ा है। उन दोनों की गवाही के बिना नहीं। तेरा साई जीवे। शुक्र है माना तो। लेकिन उनकी गवाहियों के बिना भी बहुत कुछ साबित किया जा सकता है। मसलन क्या? आपने आनन फानन यहाँ अपने फार्म में हेलीपैड बनवाया ताकि बड़ा साहब फिगुएरा हेलीकॉप्टर पर यहाँ पहुँच सकता। अब ये न कहिएगा कि हेलीपैड आपने अपने लिए बनवाया है, क्योंकि मुझे मालूम है कि आपके पास हेलीकॉप्टर नहीं है। वड़ी साई, कोई घर में गैरेज बनवाए तो क्या उसके पास कार होना जरूरी होता है? जब जरूरत नहीं तो क्यों बनवाया? वड़ी कोई कार खरीदने से पहले घर में गैरेज बनवा ले तो क्या इससे कानून की कोई धारा भंग होती है? फिर भी हेलीपैड आइंदा जरूरत को मद्देनजर रखकर बनवाया नहीं। अब छोड़ इस बात का पीछा। बाहर मैदान में इतनी बंदूकें, राइफलें, स्टैंडने पड़ी है। कोई कर्मामारा मुझे फंसाने के लिए वहां डाल गया। असलाह पवित्र सिंह बोला हटाया जा सकता है, वड़ी गायब किया जा सकता है नी। झामनानी बोला इसीलिए तो जमुना दिल्ली शहर के बीच में से बहती है। तहखाने में मौजूद हेरोइन की खेप बरामदी दिखाएगा तो वजूद में आएगी ना। हवलदार तरसेमलाल महकमे का आदमी है था, उसका इस्तीफा खारिज किया जा चुका है। वड़ी क्या कहना चाहता है नी? ये कि वो यहाँ पुलिस के लिए जासूसी कर रहा था, यहाँ उसका कत्ल हुआ है एक पुलिसकर्मी का। कौन बोला?
सोहल बोला। साफ बोला कि झामनानी के कहने पर उसे झामनानी के एक आदमी ने मारा। ये सोहल बोला नी? हाँ। जो कि तेरे एक बुलावे पर गवाही के लिए दौड़ा चला आएगा। नसीब सिंह का सिर स्वयं में ही इनकार में हिला। तो फिर? जब लाश बरामद होती तो? नहीं बरामद होगी नी। हुई तो गोली मार देना। नसीब सिंह कुछ क्षण सोचता रहा। बड़ी साई क्यों खामखा टाइम खोटी कर रहा है? यहाँ पुलिस की बड़ी व्यापक रेड होने वाली थी, हुई क्यों नहीं नी? ऐसा तरसेमलाल का फोन आने पर होना था। वो फोन कब करता? जब भाई समेत एशिया के बड़े ड्रग लॉर्ड्स यहाँ जमा हो चुके होते। कबूल। अब क्योंकि वो जमा नहीं हुए इसलिए फोन नहीं हुआ। ईज। तरसेमलाल कहाँ गया? क्या पता कहाँ गया? उसकी गैरहाजिरी को शक की निगाह से देखा जाएगा। वो यहाँ हाजिर नहीं था। कल रात नौ बजे उसे लीडो से दो कैबरे डांसर लिवा लाने के लिए कनॉट प्लेस भेजा गया था। कमबख्त मारा अभी तक लौट कर नहीं आया। यहाँ एक जवान लड़की कैद थी। कौन बोला नी? तरसेमलाल। कब बोला नी? कल रात, जब वो मेरे घर पर आया था। वड़ी कब आया था नी? दस बजे के बाद। कमीना। लानती। लीडो पहुंचने की जगह थाने पहुंच गया। लड़की का क्या किस्सा है? वो पहले से यहाँ थी, अब नहीं है। कहाँ गई? सोहल के साथ गई। क्यों? क्योंकि वो उसकी बीवी थी। बीवी? नीलम? हाँ। उसे सोहल पर दबाव बनाने के लिए दबोचा गया था। दबाव बना लेकिन अफसोस की बना न रह सका। तकदीर का बादशाह है कर्मा मारा। उसके उल्टे पड़े पासे भी सीधे हो जाते हैं। होता है किसी किसी के साथ ऐसा। वड़ी अब जो फैसला करना है जल्दी कर। कैसे करूं? उसकी बातें याद करके रूह कांपती है। मैंने बोला न कि आपके और आपके बिरादरी भाइयों के खिलाफ पूरी पूरी कार्यवाही न होने की सूरत में वो पुलिस कमिश्नर तक का सिर कलम कर देने की धमकी जारी करके गया है। वड़ी इंस्पेक्टर साई, धमकी देना आसान होता है, उस पर खरा उतर कर दिखाना मुश्किल होता है, कभी कभी तो नामुमकिन होता है। वो तो है लेकिन।
अपने किसी फैसले पर पहुंचने से पहले एक बात और सुन ले इंस्पेक्टर साई। कौन सी? जो पेशकश तेरे सामने अभी मैंने रखी है, एंड वो ही पेशकश तेरे एसीपी के सामने इसी घड़ी अपना भैयन माता प्रसाद ब्रजवासी रख रहा होगा। मतलब क्या हुआ इस बात का? यही कि तू नहीं मानेगा तो वो मानेगा। हमारा काम किसी एक के मानने से भी बन सकता है। क्या कहने? नसीब सिंह के स्वर में व्यंग्य का पुट आ गया, यानी कि एक मान जाएगा तो दूसरा खड़ा तमाशा देखेगा। वड़ी साई, हमने ये भी तो नहीं होने देना है, क्या मतलब? वड़ी समझनी। एक की करतूत का दूसरा जना गवाह बन जाए तो हालात को मुकम्मल तौर से काबू में नहीं माना जा सकता। काला कारनामा वो ही सेफ होता है जिसका कोई गवाह न हो। झामनानी साहब, वो ही कह रहे हो न जो कि मैं समझ रहा हूँ। पा नहीं तो क्या समझ रहा है? मुझे तो वो मालूम है जो मैं समझ रहा हूँ। आप क्या समझ रहे हैं? या बेचारा तू या बेचारा तेरा साहब क्रॉस फायरिंग में मारा गया। खामखा मारा गया कर्मा मारा। क्रॉस फायरिंग में? वड़ी यही तो बोला मैं। क्रॉस फायरिंग क्यों? क्योंकि तरसेमलाल की नीयत बद हो गई। मोटा माल देखकर लालच की गिरफ्त में आ गया नसीब मारा। लालच के सैलाब के साथ बहने लगा। माल के साथ भाग निकलने की खातिर गोलियां चलाने लगा। सिक्योरिटी गार्ड्स ने जवाबी फायरिंग की जिसमें बकिस्मती से तेरा एसीपी फंस गया। नहीं चलेगा तो समझ ले यहाँ डाका पड़ गया। समझ ले कि डाकुओं को थामने की कोशिश में तेरा बहादुर और जांबाज एसीपी शहीद हो गया। और झामनानी ने देखा कि नसीब सिंह का सिर पहले ही इनकार में हिलने लगा था। परिवर्तन सिंह ने बड़े अर्थपूर्ण भाव से अपनी कलाई घड़ी और वाल क्लाक पर निगाह डाली। कहानी बाद में भी सोची जा सकती है इंस्पेक्टर साई, और वो तू सोच ही लेगा। रोज सोचता है, तजुर्बा होता है पुलिस वालों को ऐसी कहानियां गढ़ने का। इस वक्त तो खाली जवाब दे और टाइम खोटी किए बिना फौरन जवाब दे, वरना तेरा भी काम बिगड़ जाएगा और हमारा भी। मुझे सोचने दो।
वड़ी तू समझता क्यों नहीं? समझता क्यों नहीं कि टाइम का तोड़ा है? अगर तू चुप करो, सोचने दो। चेहरे पर तीव्र अनिच्छा और असंतोष के भाव लिए झामनानी खामोश हो गया। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। कोई आ रहा है, शैलजा एकाएक बोली। अमरदीप सकपकाया, उसने घूमकर मैदान से पार ड्राइवे की दिशा में देखा। फाटक का गार्ड हिम्मत सिंह है। अमरदीप बोला, ये इधर क्यों आ रहा है? इसे तो गेट छोड़कर कहीं जाने की इजाजत नहीं है। कोई खास ही वजह होगी। आने दो, मालूम पड़ जाएगी। हमें इसका ख्याल क्यों न आया? मुझे आया था, लेकिन मैंने सोचा था कि बाकी प्यादों की तरह ये भी यहाँ से किनारा कर गया होगा। शैलजा खामोश रही। अरे कोई है इधर। बरामदे की सीढ़ियों के करीब हिम्मत सिंह बोला, मैं फाटक का गार्ड हिम्मत सिंह हूँ। कोई है? इधर आ जा हिम्मत सिंह। अमरदीप बोला। हिम्मतर सिंह बरामदे में चलता उनके करीब पहुंचा। अरे वो बोला, ये तो अपने अमरदीप बाबू हैं, शैलजा बीबी है। फाटक छोड़कर क्यों आया? अमरदीप कर्कश स्वर में बोला। फाटक को भीतर से ताला लगाकर आया हूं। वो तो हुआ, आया क्यों? साहब लोगों को हमले की खबर करने के लिए। हमला? कैसा हमला? हिम्मत सिंह ने बड़े यत्न से वो पोजीशन ली जिसमें कि उसके रूबरू खड़े अमरदीप और शैलजा की मैदान की तरफ पीठ हो जाती। जो मेरे पर हुआ, वो बोला और उसने अपना जख्मी सिर सामने कर दिया। अमरदीप ने देख उसकी खोपड़ी पीछे से फटी पड़ी थी और घाव के इर्दगिर्द अब खून से सने बाल चिपके दिखाई दे रहे थे। कब हुआ? काफी टेम हो गया। यहाँ अब आना सूझा। मेरे को अभी होश आया था। होश आते ही आना सूझा, सो आ गया। फोन फोन क्यों न किया? फोन कटा पड़ा था इसलिए। अब चाहता क्या है? चाहना क्या है? हालात की खबर तो झामनानी साहब को होनी चाहिए थी या नहीं होनी चाहिए थी? समझ ले कि हो गई खबर।
मैं खुद खबर करना चाहता हूँ। उसकी कोई जरूरत नहीं। लेकिन तभी शैलजा के मुंह से एक सिसकारी निकली। वार्तालाप में क्योंकि वो शरीक नहीं थी इसलिए सहज ही वो एक पहलू घूम गई थी और उसकी निगाह मैदान की तरफ उठ गई थी। पीछे वो तीव्र स्वर में बोली। अमरदीप वापस घूमा। आप पहले मेरी बात सुनो। हिम्मत सिंह व्यग्र भाव से बोला, मैं कह रहा था कि शटअप। अमरदीप सांप की तरह फुंफकारा। हिम्मत सिंह सहम कर चुप हो गया। ऐन मौके पर काम बिगड़ा जा रहा था। उसने देखा कि मैदान में बजाज अभी हथियारों से काफी परे था। खबरदार, अमरदीप चिल्लाया। उस ललकार ने बजाज के रोंगटे खड़े कर दिए। विक्षिप्तों की तरह उसने हथियारों के ढेर की तरफ जुस्त लगाई। वो जमीन पर औंधे मुंह गिरा। उसने आगे दाएं बाएं हाथ मारा तो वो एक रिवॉल्वर की नाल पर जाकर पड़ा। खबरदार, जो कोई भी है, उठ के खड़ा हो जा। बजाज उठा और फिर एकाएक घूमकर उकड़ू उकड़ू पेड़ों के झुरमुट की तरफ भागा। अमरदीप ने स्टेनगन का ऑटोमेटिक ट्रिगर खींचा। गोलियों की बौछार बजाज के पीछे इर्द गिर्द टकराई, लेकिन वो निर्विघ्न अब सामने आन पहुंची। झाड़ियों में छलांग लगाने में कामयाब हो गया। वातावरण फिर स्तब्ध हो गया। कौन था? शैलजा सस्पेंस भरे स्वर में बोली। मुकेश बजाज। अमरदीप वितृष्णापूर्ण स्वर में बोला, पता नहीं कहाँ से आन टपका। क्या चाहता होगा? हमारे लिए तो बुरा ही चाहता होगा, वरना चोरों की तरह मैदान में नुमाया न हुआ होता, वरना भाग न खड़ा हुआ होता। वो हिम्मत सिंह की तरफ घूमा, एक सेकंड में बोल, क्या माजरा है, वरना शूट कर दूंगा। कैसा माजरा? हिम्मत सिंह बौखलाए स्वर में बोला। तुझे मालूम है, अपनी जान की खैर चाहता है तो कबूल कर कि तू बजाज के भेजे यहाँ आया है। बजाज? कौन बजाज? तू किसी बजाज को नहीं जानता? मुकेश बजाज को जानता हूँ जो कि झामनानी साहब का खास है, आपकी तरह। लेकिन मैंने तो कल से उसकी सूरत नहीं देखी। मैं तो अपने केबिन में बेहोश पड़ा था, जहां से उठकर मैं सीधा यहाँ आया हूँ। अभी मैदान में मुकेश बजाज था, मैंने नहीं देखा। क्यों नहीं देखा? अंधा है। तेरा तो मुंह भी मैदान की तरफ था, लेकिन तवज्जो उधर नहीं थी, तब तवज्जो आपकी तरफ थी।
ठीक है, ऐसे ही सही। तो अब तू झामनानी साहब से मिलना चाहता है? हाँ। ताकि मैं मालूम मालूम। ताकि तू साहब को बता सके कि तेरे पर हमला हुआ था। हाँ हाँ। आ, चल मेरे साथ। कहाँ? जहाँ तू जाना चाहता है। जहाँ जाने के लिए तू आया है। झामनानी साहब के पास। ओ, साहब है कहाँ? वही है जहाँ अब तू भी होगा। तू कहाँ? अभी मालूम पड़ता है। अमरदीप उसे कोने के दरवाजे पर ले आया। उसने दरवाजा खोलकर जबरन उसे भीतर धकेल दिया और बाहर दरवाजा पूर्ववत बंद कर दिया। हालात की उस करवट से वो फिक्रमंद था। जो होना था वो दो घंटे का वक्फा मुकम्मल हो जाने के बाद होता तो उसे कोई परवाह न होती। लेकिन अब उसने बजाज की तरफ से चौकन्ना रहने का अतिरिक्त काम भी करना था जो कि पता नहीं किस फिराक में था। दो करोड़। नसीब सिंह बोला। झामनानी ने हैरानी से उसकी तरफ देखा। वड़ी चढ़िया हुआ है नी, फिर वो भड़क कर बोला। बड़ी वारदात पर पर्दा डालना होगा। बड़ी लीपापोती करनी होगी। जान का बड़ा जोखम उठाना होगा। सोहल की धमकी की तलवार हर वक्त मेरे सिर पर लटकी होगी। ये सिर धड़ की बाजी है, झामनानी साहब। हार की सूरत में जान और माल दोनों से महरूम होना पड़ेगा। फिर भी दो करोड़। हाँ। नसीब सिंह दृढ़ता से बोला दो करोड़। आसमान में उड़ना बंद कर, इंस्पेक्टर साई, और जमीन पर टिक कर अपनी कीमत बोल। दो करोड़। वड़ी, देखे कभी दो करोड़? नहीं देखे। अब देखूंगा। सपने में ही देखेगा। वड़ी मैं क्या पहली बार कोई पुलिस वाला खरीद रहा हूँ? क्या कहना चाहते हो? मालूम है तेरे को। वड़ी दो करोड़ तो कमिश्नर के लिए भी ज्यादा है। हमने इतनी बड़ी रकम देकर जान छुड़ानी होगी तो तेरे आला अफसरों से सौदा करेंगे। और हम खड़े तमाशा देखेंगे। कहाँ नसीब होगा तमाशा देखना भी। क्या मतलब? अगर तेरे एसीपी से ब्रजवासी का सौदा पट गया तो तेरा तो टिकट कट के रहेगा।
एक ऑन ड्यूटी पुलिस ऑफिसर का टिकट काटने की किसी की मजाल नहीं हो सकती। किसी की नहीं हो सकती। पुलिस ऑफिसर की हो सकती है। क्या मतलब? तेरा एसीपी ही तेरे को गोली मार देगा। ये मतलब नसीब सिंह विचलित हुआ। वड़ी मैं तेरे को पहले ही बोला कि यहाँ से एक जना जिंदा वापस जाएगा, या तू या तेरा एसीपी। अब फैसला तेरे हाथ में है कि जिंदा वापस तू जाना चाहता है या अपने एसीपी को भेजना चाहता है। अब बोल क्या बोलता है? तुम क्या बोलते हो? पच्चीस? पागल हुए हो? इतनी रकम तो छह करोड़ की हेरोइन छोड़ने के लिए ही काफी नहीं। वड़ी मैं हेरोइन भूल गया था नी। ठीक है पचास। डेढ़। साठ से एक दमड़ी भी ज्यादा नहीं। सवा। अस्सी। एक पर फाइनल करो वरना भाड़ में जाओ। ठीक है। झामनानी यूं बोला जैसे हथियार डाल रहा हो एक करोड़। अभी चढ़िया हुआ है नी? यहाँ क्या नोट छापने की मशीन लगी है? फिर क्या बात बनी? पैसा तेरे पास पहुंच जाएगा। नसीब सिंह ने इनकार में सिर हिलाया। वड़ी बोला न नी। झामनानी साहब, पुलिस के महकमे में मैं कल भर्ती नहीं हुआ था। वड़ी क्या कहना चाहता है नी? एक बार क्राइसिस का ये दौर गुजर गया तो फिर आप मेरी शक्ल भी नहीं पहचानेंगे। फिर कैसे बात बनेगी? हेरोइन। हेरोइन क्या? मेरे हवाले करो। रकम देना और अपना माल ले जाना। कितना काबिल पुटड़ा है। चुटकियों में हल सोच लेता है हर प्रॉब्लम का। वडी डन नी। अमरदीप और शैलजा का काम आप लोगों को तमाम करना होगा। वड़ी कैसे नी? वो तो हथियारबंद है। दो घंटे का वक्फा खत्म होते ही वो हथियार डाल देंगे। फिर क्या बात है? फिर वो हथियार हम उठा लेंगे। क्यों सरदार साईं?
बिल्कुल जी। पवित्र सिंह तत्काल बोला, उन विश्वासघातियों को, उन कीर्तघ्नों को सजा तो मिलनी ही चाहिए दिए। बराबर मिलेगी नहीं। विश्वासघातियों को भी जो कि पीछे छूट गए और कृतघ्नों को भी जो यहाँ से खिसक गए। वधिया। लेकिन इंस्पेक्टर साई, अगर पहले दाव लग गया तो जो करेगा, तू करेगा। पहले दाव नसीब सिंह बोला, कहाँ से लग जाएगा? मैं अगर बोला साई, अगर। अगर बोला। ठीक है। अगर। तभी दरवाजा खुला। इससे पहले कि वो लोग ठीक से दरवाजे की तरफ देख भी पाते, किसी को दरवाजे के भीतर धकेल दिया गया और दरवाजा फिर बदस्तूर बंद हो गया। फर्श पर भरभरा कर आन गिरा हिम्मत सिंह उठकर अपने पैरों पर खड़ा हुआ। हिम्मत सिंह झामनानी हैरानी से बोला, जी साहब जी। अभिवादन करता हिम्मत सिंह अदब से बोला, वड़ी तू किधर से टपका नी? साहब जी, हम आपको छुड़ाने की कोशिश कर रहे थे लेकिन हम वड़ी हम बोला नी? हाँ साहब जी। और कौन है तेरे साथ? बजाज साहब। बजाज। वो कहाँ है नी? आसपास ही कहीं है साहब जी। हम मुकाबले के लिए हथियार कब्जाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन बदकिस्मती से बाहर हमारी पोल पहले ही खुल गई। फिर भी मेरे ख्याल से एक गन बजाज साहब के हाथ लग गई है, वो बहुत जल्द अपनी चाल चलेंगे। साहब जी, देख लेना, बजाज साहब कुछ कर गुजरेंगे। झामनानी खामोश रहा। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो नई स्थिति उसके हित में थी या जो खिचड़ी अभी उसने नसीब सिंह के साथ पकाई थी, वो उसमें भांजी मरने वाली थी। झाड़ियों में छुपा बजाज चौकन्नी निगाहों से सामने देख रहा था। मरने से बाल बाल बचा था। ये करिश्मा ही था कि स्टेनगन से निकली गोलियों में से एक भी उसे नहीं लगी थी। रह रहकर वो हिम्मत सिंह को कोस रहा था जो कि उन दो जनों की तवज्जो अपने पर केंद्रित किए नहीं रह सका था। ऐन वक्त पर गड़बड़ हो गई थी, इसीलिए कोई आधुनिक हथियार उसके हाथ लगने की जगह एक अधमरी सी रिवॉल्वर ही उसके हाथ लग पाई थी, जिसमें कि सिर्फ चार ही गोलियां थी। फिर भी शुक्र था कि चार तो थी, क्योंकि यूं आनन फानन हाथ लगी वो रिवॉल्वर खाली भी हो सकती थी। उस रिवॉल्वर के सदके अब कम से कम वो वहां टिका रह सकता था, वरना भागते ही बनती। अब लाख रुपए का सवाल ये था कि क्या अमरदीप और शैलजा में से कोई उसके पीछे आएगा।
आए। वो मन ही मन बोला, जरूर आए, भून के रख दूंगा। फिर उसी की स्टेनगन हथिया कर। कोई उसके पीछे न आया। आखिरकार उसी ने आगे बढ़ने का निश्चय किया। तो ये आपका आखिरी जवाब है? ब्रजवासी बोला। हाँ। एसीपी सक्सेना गंभीरता से बोला, ये बहुत बड़ा केस है। इतना व्यापक कवर अप मेरे बस की बात नहीं। मालामाल हो जाओगे भैया। मुझे माल से कोई अदावत नहीं, लेकिन जो काम नहीं हो सकता वो नहीं हो सकता। तुम्हारे इंस्पेक्टर के शायद ऐसे ख्यालात न हो। नसीब सिंह मेरे से बाहर नहीं जा सकता। ब्रजवासी की भोगीलाल से निगाह मिली। चिंतित भोगीलाल ने अनभिज्ञता से कंधे उचकाए। ठीक है। गहरी सांस लेकर ब्रजवासी बोला, आइए चलें और देखें कि कौन कहाँ जा सकता है और कहाँ नहीं जा सकता। पिस्तौल मुझे दो। सक्सेना बोला। क्यों? या इसे यहीं छोड़ो। लेकिन क्यों? पिस्तौल की ऐंठ में तुम कोई गलत कदम उठाने पर आमादा हो सकते हो। मेरी ऐसी कोई मंशा नहीं। मैंने गलत कदम उठाना होता तो सबसे पहले तुम्हें शूट करता। यहाँ गोली चली तो तुम्हारे जोड़ीदारों का क्या होगा? वही जो तुम्हारे इंस्पेक्टर का होगा। यहाँ चली गोली की आवाज भोगीलाल अर्थपूर्ण स्वर में बोला, सामने तक नहीं पहुंच पाएगी। तुम लोग ख्वाब देख रहे हो, वक्त जाया कर रहे हो और उस लड़के अमरदीप की वार्निंग को गंभीरता से नहीं ले रहे हो। भैयन भोगीलाल दबे स्वर में बोला, ये ठीक कह रिया है। ब्रजवासी के चेहरे पर अनिश्चय के भाव आए। पिस्तौल मन्ने दे, मैं वा को वापस टंकी में डालकर आता हूँ। हिचकिचाते हुए ब्रजवासी ने पिस्तौल उसे सौंप दी। भोगीलाल लेवेटरी में गया और हाथ पोंछता वापस लौटा। चलो, वो बोला। तीनों टॉयलेट से निकले और वापस लौट पड़े। निर्विघ्न बजाज सामने बरामदे की छत पर पहुंच गया। के एक रोशनदान से उसने भीतर झांका तो उसे झामनानी और पवित्र सिंह के दर्शन हुए। फिर उसे इंस्पेक्टर दिखाई दिया और आखिर में एक तरफ फर्श पर बैठा हिम्मत सिंह दिखाई दिया। इंस्पेक्टर वहां क्या कर रहा था?
लेकिन प्रत्यक्षत झामनानी और पवित्र सिंह के लिए वो कोई खतरा नहीं था क्योंकि वो तो बड़े दोस्ताना अंदाज से झामनानी के साथ बतिया रहा था। उसने हौले से रोशनदान के शीशे पर दस्तक दी। सबसे पतले कान झामनानी के ही निकले। उसने तत्काल सिर उठाया। बजाज ने एक उंगली से उसका अभिवादन किया और फिर वो ही उंगली होठों पर रखी। झामनानी के नेत्र फैले, उसने हाथ के इशारे से सवाल किया। बजाज ने रिवॉल्वर शीशे के सामने की और फिर उसे इशारे से समझाया कि वो उसे रोशनदान से नीचे लटकाने जा रहा था। झामनानी का सिर सहमति में हिला। तब तक बाकी तीन जनों की तवज्जो भी रोशनदान की तरफ जा चुकी थी। सब भौचक्के से मुंह उठाए देख रहे थे। बजाज ने रोशनदान के पल्ले को हौले से गोल घुमाया तो वो निशब्द खुल गया, जो कि अच्छी बात थी, वरना उसे शीशा तोड़ना पड़ता। एक डोरी से बंधी रिवॉल्वर को उसने रोशनदान से पार कमरे में लटकाया और फिर डोरी को ढील देनी शुरू कर दी। झामनानी ने नसीब सिंह को इशारा किया। सहमति में सिर हिलाता नसीब सिंह अपने स्थान से उठा और रोशनदान के नीचे पहुंच गया। डसे बंधी रिवॉल्वर धीरे धीरे नीचे सरकती आ रही थी। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम को भी सब्सक्राइब कर ले। अगर कभी हमारे दूसरे चैनल्स की तरह इस चैनल में भी कोई समस्या आती है तो आप हमसे जुड़े रहेंगे नए अपडेट के लिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आपको यहाँ ऑडियो बुक पसंद आई तो लाइक जरूर करें। रुक जाइए, एकाएक अमरदीप कर्कश स्वर में बोला। तीनों ठिठके। क्या है? ब्रजवासी भुनभुनाया। अमरदीप ने उसकी तरफ तवज्जो न दी। आपके कोट की वो भोगीलाल से बोला, दाईं जेब में क्या है? कुछ नहीं, भोगीलाल सहज भाव से बोला। जेब लटक रही है, जैसे कोई भारी चीज भीतर हो। जाती बार ऐसा नहीं था। क्या है जेब में? बोला न, कुछ नहीं। मैं अंधा नहीं हूं, कुछ तो यकीनन है। तो आके निकाल ले भैया।
अमरदीप ने शैलजा को इशारा किया। शैलजा ने पूरी मुस्तैदी से अपनी स्टेनगन से भोगीलाल को कवर कर लिया। अपना हाथ जेब से बाहर निकालिए। अपनी स्टेनगन भी सामने तानते हुए अमरदीप ने आदेश दिया। भोगीलाल ने खाली हाथ बाहर निकाला। जो कुछ जेब में है, वो आपके हाथ में होना चाहिए था। तन्ने वहम सतावे हैं। जेब में कुछ न है। एसीपी साहब। बोलो। सक्सेना बोला। और थोड़ी देर बाद हम वैसे ही आपके हवाले हैं, इसलिए मुझे उम्मीद है कि आप भी पसंद नहीं करेंगे कि दो घंटे के इंतजार के वक्फे के टेल एंड पर अब कोई खून खराबा हो। नहीं? हाँ। तो बराए मेहरबानी भैया जी की जेब में जो कुछ है, उसे निकालिए। सहमति में सिर हिलाता एसीपी आगे बढ़ा। पीछे से, पीछे से, मेरे और इनके बीच में आने की कोशिश न कीजिए। सॉरी। सक्सेना भोगीलाल के पीछे पहुंचा। उसने अपना हाथ उसके कोट की जेब में डाला तो उसके नेत्र फैले। भोगीलाल पिस्तौल टॉयलेट की टंकी में वापस डालकर नहीं आया था, वो उसकी जेब में मौजूद थी। अमरदीप की चौकन्नी निगाह जेब की बदली दशा पर न पड़ गई होती तो खून खराबा होने में कोई कसर बाकी नहीं रही थी। उसने पिस्तौल जेब से निकाली। पिस्तौल। अमरदीप के नेत्र फैले, कहाँ से आई कोई उत्तर न मिला। खैर, जहां से भी आई, अब कम से कम वो गलत हाथों में नहीं है। मैं इसे सक्सेना बोला तुम्हारी तरफ उछालूं? नहीं, अपने पास रखिए। आप सीनियर पुलिस ऑफिसर हैं, मुझे आप पर एतबार है। Thank you. जरा और वक्त की बात है, उसके बाद वैसे भी सब आप ही के हवाले होना है, इसलिए मैं उम्मीद नहीं करता कि आप खामखा गोली चलाने की कोशिश करेंगे। You are right. आप दोनों आगे बढ़िए। ब्रजवासी और भोगीलाल ने आज्ञा का पालन किया। अपनी तरफ तनी दो स्टेनगनों के जरेसाया भारी कदमों से चलते वो कोने के बंद दरवाजे के सामने पहुंचे। लंबे डग भरता अमरदीप उनके पीछे पहुंचा।
दरवाजा खोलिए, वो पीछे से फासले से बोला, भीतर दाखिल हो जाइए और इंस्पेक्टर साहब को बाहर भेज दीजिए। ब्रजवासी ने दरवाजा खोला। दोनों ने चौखट के भीतर कदम डाला। उनकी निगाह कमरे में मौजूद इंस्पेक्टर नसीब सिंह पर पड़ी तो उनके नेत्र फैले। नसीब सिंह के हाथ में गन थी। दोनों ने तत्काल दरवाजे के दाएं बाएं छलांग लगाई। पिस्तौल ने दो बार आग उगली। दोनों गोलियां अमरदीप की छाती में धंस गईं। वो कटे वृक्ष की तरह बरामदे के फर्श पर गिरा। एक छलांग में नसीब सिंह चौखट पर पहुंचा और उसने शैलजा की तरफ दो फायर झोंके। दोनों गोलियां उसके माथे में घुस गईं। अमरदीप की तरह शैलजी भी धराशायी हो गए और स्टेनगन उसके हाथ से निकल गई। मजबूती से रिवॉल्वर अपने सामने ताने नसीब सिंह ने बारमदे में कदम रखा। उसने कई बार बारी बारी पिस्तौल का रुख अमरदीप और शैलजा की तरफ किया। फिर जब आश्वस्त हो गया कि उनके प्राण पखेरु उड़ चुके थे तो उसने एक विजेता के से भाव से अपने एसीपी की तरफ देखा। नसीब सिंह भौचक्का सा सक्सेना बोला, ये तुमने क्या किया? क्या किया? हथियारबंद आताइयों पर, जो कि हमें बंधक बनाए हुए थे, गोली चलाई और क्या किया? ये दोनों किसी के लिए कोई खतरा नहीं थे। ये आपका ख्याल है, मेरा ऐसा ख्याल नहीं था। तुम्हारे पास गन कहाँ से आई? आ गई कहीं से। आपके हाथ में जो पिस्तौल है उसमें गोलियां हैं। है? क्यों पूछ रहे हो? बताता हूँ। वो सहज भाव से चलता हुआ सक्सेना के पास पहुंचा। इस रिवॉल्वर में पांच गोलियां थी जिनमें से चार मैंने चला दी। आप ये रिवॉल्वर संभालिए और वो पिस्तौल मुझे दीजिए। क्यों? क्योंकि अभी हमने इनके दो हिमायतियों से भी दो चार होना है। हिमायती? हिमायती कहाँ से आ गए? पता नहीं कहाँ से आ गए। एक ऊपर छत पर है और दूसरा सामने झाड़ियों में कहीं है। कमाल है। उन्हीं की वजह से मुझे दोनों की नीयत पर शक हुआ। क्या शक हुआ? ये सरेंडर नहीं करने वाले थे। लेकिन ये तयशुदा बात थी कि दो घंटे बाद। किससे तयशुदा थी? भाई, सोहल ने साफ ऐसा कहा था कि कहने वाला तो कहकर उड़नछू हो गया। पीछे इन्होंने उसके कहे पर अमल किया या नहीं किया, उसे क्या खबर? तुम बड़ी अजीब बातें कर रहे हो, नसीब सिंह। मैं कहता हूँ दो घंटे बाद सरेंडर न करने जैसी इनकी कोई मंशा नहीं थी। पहले नहीं थी, लेकिन हिमायती आ गए तो। हिमायती? मुझे तुम्हारी बात पर एतबार नहीं। मुझे पिस्तौल दीजिए और पांच मिनट की मोहलत दीजिए, अभी एतबार आता है। लेकिन अब दीजिए भी। नसीब सिंह ने जबरन उसकी उंगलियों में से पिस्तौल निकाल ली और उसकी जगह उसे रिवॉल्वर थमा दी। फिर वो एसीपी से परे हटने लगा। तुमने नाहक गोली चलाई। सक्सेना असंतोषपूर्ण स्वर में बोला, इन लोगों के खिलाफ दो ही गवाह थे और दोनों को तुमने मार डाला। नसीब सिंह, मैं तुम्हारी इस हरकत संतुष्ट नहीं हूँ। अच्छा। नसीब सिंह झुककर शैलजा के हाथों से निकली स्टेनगन उठाता हुआ बोला, हाँ, कहीं जरूर कोई गड़बड़ है। गड़बड़? हाँ, गड़बड़। मुझे दाल में काला दिखाई दे रहा है। दाल होगी तो काला भी होगा ही। जो बात मुझे सबसे ज्यादा खटक रही है वो ये है कि तुम्हारे पास गन कहाँ से आई? कहीं से तो आई ही। अब कहानी मेरी समझ में आ रही है। वो दादा लोग पहले ही कह रहे थे कि मैं उनकी लाइन पर नहीं चलूंगा तो तुम चलोगे। नसीब सिंह कितने में बिका? क्यों पूछते हो? हिस्सा बंटाना चाहते हो? तुम्हारा ये धृष्ट जवाब ही साबित कर रहा है कि तुम बिक चुके हो। तुमने दादा लोगों को बचाने के लिए इन दो जनों को शूट कर दिया ताकि ये उनके खिलाफ गवाह न बन पाते। कितने समझदार हो। नसीब सिंह सक्सेना ने रिवॉल्वर सामने तानी, मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा। इसमें जो एक गोली बाकी है, समझ ले कि उस पर तेरे ही नाम लिखा है। नसीब सिंह हंसा। हंस मत, कमीने। और ये ले। सक्सेना ने घोड़ा खींचा तो एक पिट की आवाज होकर रह गया। खाली है। नसीब सिंह बोला, इसमें पांच नहीं चार ही गोलियां थी जो कि आपने इन आतताइयों पर चला दी। मैंने। सक्सेना हौलनाक लहजे से बोला, आत्मरक्षा के लिए, खुद को और अपने इंस्पेक्टर को बचाने के लिए। बहुत बहादुरी का काम किया आपने। जरूर आपको पुलिस मेडल मिलेगा। मरणोपरांत।
क्या? प्राण सक्सेना, एसीपी दिल्ली पुलिस, फर्ज की राह पर चलते हुए वीरगति को प्राप्त हुए। महकमे का नाम रोशन किया। कमीने, तेरी बात पर कोई विश्वास नहीं करेगा। जब हकीकत बयान करने के लिए मैं ही मैं बाकी बचा होऊंगा तो क्यों नहीं करेगा? क्या मतलब? ये मतलब। नसीब सिंह ने स्टेनगन का घोड़ा खींचा। कई गोलियां सक्सेना के जिस्म में धंस गई। गुड बाई एसीपी साहब। एसीपी प्राण सक्सेना जब पछाड़ खाकर बरामदे के फर्श पर गिरा, रिवॉल्वर तब भी उसके हाथ में दबी हुई थी। चैप्टर दो। अली वली तिराहा बैरम खान पहुंचे और अपने मामू मुबारक अली के रूबरू पेश हुए। लौट भी आए। मुबारक अली उन्हें देखकर हैरानी से बोला, खेल खत्म हो गया मामू। अली बोला, क्या हुआ? हुक्म के मुताबिक मैं और वली उधर छतरपुर में झामनानी के फार्म की निगरानी कर रहे थे। क्या निगरानी की, कमबख्त मारो? सोहल की उधर से रवानगी के दो घंटे बाद तक उधर कुछ नहीं हुआ था मामू। खाली चौकीदार आकर वली बोला, फाटक भीतर से बंद कर गया था। हाँ। अली बोल, और कोई आवाजाही उधर नहीं हुई थी। दो घंटे का वक्फा मुकम्मल होने तक नहीं हुई थी। वली बोला, अरे अब क्या एक ही, वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में, सुर गाते रहोगे मुबारक अली झल्लाया या आगे भी बढ़ोगे? मामू वली बोला, उसके बाद वहां पुलिस पहुंच गई थी। हाँ। अली बोला, वर्दी पर डीसीपी के फूलों वाला अफसर पहुंचा था उधर। साथ में एक इंस्पेक्टर था, कई हवलदार थे। दो जिप्सियों पर वो वहां पहुंचे थे। फिर? मुबारक अली बोला। फिर क्या? वली बोला, फिर कहानी खत्म। जैसा कि सोहल चाहता था, दो घंटे का वक्फा खत्म होने पर वहां पहुंची पुलिस और झामनानी और उसके बिरादरी भाई गिरफ्तार। बढ़िया। तो तुमने अपनी, वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में, आंखों से देखा उन दादा लोगों को गिरफ्तार करके ले जाए पुलिस को? वली सकपकाया, उसने अपने जुड़वे की तरफ देखा। अरे जवाब क्यों नहीं देते हो अल्लाह मारो? जुबान चूहिया कुतर गई क्या? मामू वली दबे स्वर में बोला, आंखों से तो न देखा। अरे नसीबा मारो, तो फिर तुम्हें कैसे मालूम है कि वो चारों बिरादरी भाई गिरफ्तार हो गए?
मामू जब एक डीसीपी की अगुवाई में पुलिस उधर पहुँची थी तो। क्या तो? तो तो। खुदा की मार तुम्हारी तो पर। पुलिस के उधर पहुँचने की सौ वजह हो सकती है, हजार वजह हो सकती है। मामू अली दबे स्वर में बोला, उस वक्त की वजह तो वही थी ना? क्या पता तुम्हें? कैसे पता तुम्हें? जो बात निगाहों के सामने नहीं आई, उसका क्या पता कि वो हुई या नहीं हुई। न होने का वली बोला, कोई मतलब तो दिखाई देता हो, मामू। देखो, कमबख्त मारे को कैसे जुबान लड़ाता है, कैसे कतरनी चलती है दोनों की, ऐन सुर में सुर मिला के। इसी को कहते हैं अंग्रेजी में कि काम के न काज के ढाई मन अनाज के। अली वली खामोश रहे। यूँ दौड़े चले आए जैसे यहाँ सेवैयां बंट रही थी, जो फौरन न पहुँचते तो इन्हें न मिलती। अल्लाह गारत करे ऐसे नालायक भांजों को। मामू, गलती हो गई, अली दबे स्वर में बोला। वो रात भर के थके हुए थे न, वली बोला। इसलिए इधर आ, आ माँ सदके, पहले मैं तेरे ही हाथ पांव सहलाऊं और गोद में थपकी देकर सुलाऊं। खता माफ मामू। हाँ मामू, अली बोला, खता माफ। हमें अपनी आंखों से देखकर आना चाहिए था कि पुलिस बिरादरी भाइयों को गिरफ्तार करके ले जा रही थी। हम अभी अपनी गलती सुधारते हैं। वली बोला, कैसे? मुबारक अली बोल, अब क्या करोगे? वापस जाते हैं और गलती सुधार के आते हैं। हाँ, चौकस और मुकम्मल खबर निकाल कर लाओगे तो तभी तुम्हारी खता माफ होगी। बैरंग लौटे तो खाल खिंचवा केस भरवा दूंगा, अल्लाह मारो। भले ही तुम्हारी माँ रो रो के जान दे दे। समझे? हाँ मामू। और हाशमी और अशरफ को भी साथ ले जाओ, उन्हें किस लिए मामू? हाशमी पढ़ा लिखा है, वो तार को, वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में, दूसरे सिरे से पकड़ेगा। दूसरा सिरा? डीसीपी वाला नामाकूलो। वो मालूम करेगा कि डीसीपी किधर से आया था, लौट के किधर गया था और अब बिरादरी भाइयों की, वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में, क्या पोजीशन थी। ओ।
अब दफा भी हो वो। अब क्या रवानगी की कोई घंटी बजेगी तो यहाँ से हिलोगे। अली वली सिर पर पाव रख कर भागे। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। जो डीसीपी अपने लावलश्कर के साथ मौका वारदात पर पहुँचा था, उसका नाम एसपी श्रीवास्तव था। महकमे के एक एसीपी का कत्ल अपने आप में ही बड़ी वारदात थी, जबकि वहाँ तो कई कत्ल हुए बताए जाते थे। उसने स्टेनगन की गोलियों से बिंधी एसीपी प्राण सक्सेना की लाश को देखा, अमरदीप और शैलजा की लाशों को देखा और कोने के हॉल कमरे में पड़ी हुक्मनी और टोकस की लाशों को देखा। फिर उसने एक झुंड में खड़े झामनानी, ब्रजवासी, भोगीलाल और पवित्र सिंह को देखा। उनसे थोड़ा बाजू हटकर खड़े मुकेश बजाज और हिम्मत सिंह को देखा। पुलिस के वहां आगमन से पहले मैदान में पड़ा तमाम असलाह सूखे को में डाल दिया गया था और उकसे जाल को घास और टहनियों से यूं ढक दिया गया था कि एक निगाह में तो मालूम भी नहीं पड़ता था कि वहां कोई कुआं था। तहखाने में और भी जो काबिले एतराज सामान मौजूद था वो वहां से हटाकर अन्यत्र छुपा दिया गया था। हेरोइन की खेप नसीब सिंह ने अपने अधिकार में कर ली थी। अपने एसीपी के साथ जिस जीप पर वो आया था, हेरोइन साथ लेकर उस पर वो आनन फानन कहीं गया था और फिर हेरोइन के बिना वापस लौट आया था। अब पुलिस की कैसी भी जवाब तलबी का सामना करने के लिए वो सब तैयार थे। उस तैयारी से पहले एक मतभेद उठा था जिसको झामनानी ने ठंडा कर दिया था। घिसा हुआ पुलिसिया नसीब सिंह गवाह नहीं छोड़ना चाहता था, वो बजाज और हिम्मत सिंह का भी काम तमाम करना चाहता था, लेकिन झामनानी को वो मंजूर नहीं हुआ था। आखिर उन दोनों ने खास तौर से हिम्मत सिंह ने अपनी जान पर खेलकर बिरादरी भाइयों की जान बचाई जाने का सामान किया था। आखिर में डीसीपी श्रीवास्तव की निगाह इंस्पेक्टर नसीब सिंह पर पड़ी। क्या हुआ था? उसने पूछा। ये मेरे भरोसे के आदमी थे नी। जवाब झामनानी दिया। बरामदे के फर्श पर मरे अमरदीप और शैलजा की तरफ इशारा करता वो बोला, भेजा उलट गया कर्मा मारो का। दगाबाजी पर उतर आए। पता नहीं कैसे सोच बैठे कि यह बहुत माल था जो यो लूट सकते थे। मैंने सवाल आपसे नहीं किया था। मेरे मेहमानों को भी लूटने का मन बनाए थे कमबख्त। मेहमान मेहमान कहाँ है?
वडी चले गए नी। खौफ खा के कूच कर गए लेकिन इस नौजवान एसीपी की बहादुरी से और इस तजुर्बेकार इंस्पेक्टर की सूझबूझ से लुटने से बच गए। मेहमान भी और हम भी। ऐसा ही था, साहब। नसीब सिंह गंभीरता से बोला एसीपी साहब ने इनिशिएटिव न लिया होता तो जो हाल एसीपी साहब का हुआ है, वो आपको हम सब का हुआ मिलता। उन्होंने इन दोनों को वक्त रहते मार गिराया था, लेकिन फिर भी किसी तरह से एक जना मरता मरता भी स्टेनगन का घोड़ा खींचने में कामयाब हो गया था, जिसकी वजह से असहाय भाव से गर्दन हिलाता नसीब सिंह खामोश हो गया। ये रिवॉल्वर जो एसीपी साहब के हाथ में थमी दिखाई दे रही है, सर्विस रिवॉल्वर तो नहीं जान पड़ती। नहीं है, सर। हम यहाँ हथियारबंद नहीं आए थे, ऐसी रिवॉल्वर का इनके पास क्या काम? मैंने दी थी, सर। झामनानी के इशारे पर बजाज बोला। तुमने दी थी। तुम रिवॉल्वर रखते हो? नहीं, सर। मुझे तरसेमलाल ने दी थी। कहता था झाड़ियों में पड़ी मिली थी। तरसेमलाल कौन? मेरे एक नए मुलाजिम का नाम है नी। झामनानी बोला पुलिस में हवलदार था। नौकरी से निकाल दिया गया तो रोता हुआ मेरे पास आया। मैंने तरस खाकर अपनी मुलाजगत में रख लिया। डीसीपी ने हैरानी से पहले झामनानी की तरफ और फिर नसीब सिंह की तरफ देखा। राज की बात है, साहब। नसीब सिंह दबे स्वर में बोला। अब कहाँ है ये तरसेमलाल जिसे की झाड़ियों में पड़ी गन मिलती है? कल से गायब है। झामनानी वितृष्णापूर्ण स्वर में बोला, कल रात नौ बजे के करीब एक काम से कनॉट प्लेस भेजा था, अभी तक लौट के नहीं आया कर्मा मारा। हूँ। तो क्या नाम है तुम्हारा? मुकेश बजाज, सर। तो रिवॉल्वर तुम्हें तरसेमलाल ने दी थी और तरसेमलाल, जो कोई भी वो है, इस बात की तस्दीक करने के लिए उपलब्ध नहीं है। फिलहाल। कभी तो लौटेगा ही, झामनानी बोला, लौटेगा नहीं तो कहीं जाएगा। बहरहाल रिवॉल्वर तुमने आगे एसीपी साहब को दी। यस, सर। बजाज बोला। क्यों? उन्हें दुश्मनों के खिलाफ हथियारबंद करने के लिए। दुश्मन? यानी कि ये नौजवान और ये लड़की जो कि मरे पड़े हैं।
यस, सर। कैसे दी? चुपके से छत पर पहुँचा जहाँ से रिवॉल्वर डोरी से लटका कर इन तक पहुंचाई। खुद ही क्यों न इस्तेमाल की? मेरा इन दोनों के करीब फटकना मुमकिन नहीं था। मैं ऐसी कोई कोशिश करता तो यकीनन जान से जाता। इसलिए तुमने एसीपी साहब को जान से जाने दिया। उस वक्त के नाजुक हालात में मैंने उन तक हथियार पहुंचाया था, सर। उसको कबूल करना या न करना और आगे उसे इस्तेमाल करना या न करना उनकी मर्जी पर मुनस्सर था। बोल अच्छा लेते हो। एन किसी तजुर्बेकार वकील की तरह। बजाज खामोश रहा। दो आदमी और भी तो मरे पड़े हैं। उनकी क्या कहानी है? वो मेरे खास आदमी थे। झामनानी बोला बॉडीगार्ड का काम करते थे। वो कैसे मर गए? वडी इस छोकरे के मारे ही मरे। उनको मारे बिना ये हमारे पर हावी हो ही नहीं सकते थे। तभी तो कर्मामारों ने पहले उन दोनों का काम तमाम किया और फिर हमारे गले पड़े। हूँ। कुछ क्षण खामोशी रही। उस दौरान नसीब सिंह मुतवातर बेचैनी से पहलू बदलता रहा और डीसीपी मुतवातर उसे घूरता रहा। जब एसीपी साहब रिवॉल्वर पर काबिज हो रहे थे, फिर आखिरकार वो नसीब सिंह से संबोधित हुआ, तब तुम क्या कर रहे थे? मैं नसीब सिंह बोला, स्टेनगन वालों का उनकी तरफ से ध्यान बंटा रहा था। कामयाब तो न हुए। बराबर हुआ साहब। कोई गड़बड़ हुई तो एसीपी साहब के उतावलेपन से हुई। उन्होंने रिवॉल्वर हाथ में आही गोलियां चलानी शुरू कर दी। असल में उन्हें क्या करना चाहिए था? मैं क्या बताऊं साहब? तुम न बताओ तो और कौन बताए? अभी तुम ही तो एनकाउंटर के ऐसे हालात के स्पेशलिस्ट के तौर पर बोले। बोले कि एसीपी साहब उतावले हो उठे थे जो कि उनकी गलती थी। उन्होंने फौरन गोलियां चलानी शुरू कर दी थी, जो कि उनकी और भी ज्यादा बड़ी गलती थी। उन्हें उन लोगों को हथियार डाल देने के लिए तैयार करना चाहिए था। और और उनको जान से जाने से बचाकर गोली मारनी चाहिए थी।
आई सी आई सी। लिहाजा इस शख्स ने एसीपी साहब की जगह तुम्हें हथियारबंद करने की कोशिश की होती तो यहाँ का नजारा कुछ और होता। नसीब सिंह से जवाब देते न बना, उसने बेचैनी से पहलू बदला। तुम यहाँ कैसे पहुँचे? एसीपी साहब कैसे पहुँचे? हम इकट्ठे आए थे। वजह? वजह हमारे जोन के डीसीपी मनोहर लाल जी को मालूम है। मैं भी जानना चाहता हूँ। कोई एतराज? एतराज कोई नहीं, लेकिन वजह इन लोगों के सामने बयान करना मुनासिब न होगा। इधर आओ। नसीब सिंह करीब आया तो डीसीपी उसके साथ बाकी लोगों से परे सरक गया। अब बोलो। वो बोला। ये लोग अंडरवर्ल्ड से बिलोंग करते हैं। नसीब सिंह दबे स्वर में बोला, झामनानी इनका सरगना है। मालूम है। कोई नई बात बोलो। हवलदार तरसेमलाल इन लोगों के कैंप में हमारा भेदिया था। झामनानी जिनको अपने मेहमान बताता है, वो हेरोइन के इंटरनेशनल स्मगलर थे, ऐसी हमें पक्की टिप मिली थी। अपने डीसीपी मनोहर लाल की अध्यक्षता में हमने यहाँ रेड डालने की पूरी तैयारी की हुई थी। हमें सिर्फ मुनासिब वक्त पर हवलदार तरसेमलाल की टेलीफोन कॉल का इंतजार था। तरसेमलाल मुझे फोन करता तो तभी रेड होती। उसने फोन नहीं किया था? किया था, लेकिन मुझे अकेले यहाँ पहुँचने के लिए कहा था। अकेले? जी हाँ। अकेले क्यों? कोई वजह उसने नहीं बताई थी। बोलता था वो टेलीफोन पर लंबी बात नहीं कर सकता था। उसकी हिदायत पर अमल तो न किया तुमने। अकेले तो तुम यहाँ न पहुँचे। मैं अकेला ही आ रहा था, लेकिन तभी एसीपी साहब मिल गए थे तो मुझे उन्हें तरसेमलाल की काल की बाबत बताना पड़ा था। तब वो भी एक तरह से जबरन मेरे साथ चले आए थे। मैं अपने आला अफसर से बाहर नहीं जा सकता था इसलिए। I understand. कब पहुंचे थे यहाँ? साढ़े ग्यारह के करीब। बड़ी हद आधा घंटा तुम्हें यहाँ पहुंचने में लगा होगा। जी हाँ।
लिहाजा तरसेमलाल की वो कथित टेलीफोन कॉल तुम्हारे पास ग्यारह बजे के करीब आई थी? जी हाँ। झामनानी तो उसे कल रात नौ बजे से यहाँ से गायब बताता है। जाहिर है कि उसने कॉल यहाँ से नहीं की थी। कैसे जाहिर है? तो वो हमें यहाँ फार्म के भीतर या फार्म के बाहर कहीं मिलता, लेकिन ऐसा नहीं हुआ था। यहाँ पहुँचने के बाद के वाकयात बयान करो। हम यहाँ पहुँचे थे तो फाटक खुला था और इलाका सुनसान पड़ा था। हम फार्म हाउस पर पहुँचे तो ये दोनों स्टेनगनों के साथ एकाएक नमूदार हुए और इन्होंने हमें अपने काबू में कर लिया। साफ जाहिर होता था कि हमारी आमद ने इनके प्रोग्राम में विघ्न डाल दिया था। प्रोग्राम जो कि लूटमार का था। जाहिर है। कैसे जाहिर है? झामनानी वगैरह पर इन्होंने अपना इरादा जाहिर किया था। और और तो वही जो कि यहाँ हुआ। इन लोगों के मंसूबे फेल करने की कोशिश में एसीपी साहब मारे गए। एसीपी साहब की चलाई गोलियों से ये दोनों भी मारे गए। Very convenient for everybody. जी। क्या लूटा? कुछ नहीं। लूट पाने की नौबत न आई। पहले ही खून खराबा हो गया। लूटते तो क्या लूटते? मालूम नहीं। जो काम हुआ नहीं, उसकी बाबत मैं क्या बोलूं? दरियाफ्त तो करना था। करना था साहब, लेकिन एसीपी साहब की मौत की वजह से मैं सकते में आ गया था, इसलिए फौरन कुछ न सूझा। कुछ सूझा तो बस महकमे को फोन करना सूझा। तुमने किया? क्या? फोन? जी हाँ। यहीं से? जी नहीं। यहाँ के तो तमाम फोन कटे पड़े हैं। फोन के लिए मुझे यहाँ से चार किलोमीटर दूर जाना पड़ा। एसीपी के पास वायरलेस फोन होता है। एसएचओ के पास भी होता है। मेरे पास नहीं था, एसीपी साहब के पास था लेकिन। क्या लेकिन? बैटरी लूज थी, कहीं गिर गई। शाबाश, गनीमत हुई कि फोन ही न गिर गया। नसीब सिंह ने बेचैनी से पहलू बदला। तो फोन करने की खातिर तुम यहाँ से चार किलोमीटर दूर गए? जी हाँ, नसीब सिंह बोला। पीछे इन लोगों को अकेला छोड़कर? जी।
ताकि ये लोग पीछे जैसी चाहते स्टेज सेट कर लेते, जो चीज चाहते गायब कर देते, जो चाहते बरामदी के लिए प्लांट कर देते। मजबूरी थी साहब, मैं अकेला। हाँ, तुम अकेले, लेकिन वो बात भी काबिले एतराज है। साहब, ऐसा ही हुक्म हुआ था। हुक्म हुआ था एक हवलदार का। हवलदार का काम एस एच ओ को हुक्म देना होता है। साहब, वो क्या है कि वो क्या है कि हुक्म देने वाला कोई और था, लेकिन नाम तुमने हवलदार का लिया, क्योंकि वो तुम्हारी बात की तस्दीक या उससे इनकार करने के लिए उपलब्ध नहीं। उपलब्ध हो जाएगा साहब, मुझे उम्मीद नहीं। साहब, तुम्हारी कहानी में छलनी से भी ज्यादा छेद है, इंस्पेक्टर नसीब सिंह। मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ कि यहाँ जो हुआ है वो दिखाई नहीं दे रहा और जो दिखाई दे रहा है वो सेट की हुई स्टेज का नमूना है। साहब, आप नाहक एक मिलीभगत की सड़ांध यहाँ से दूर दूर तक उठ रही है। मुझे गारंटी है कि जो ड्रामा यहाँ हुआ है उसको स्टेज करने में तुम्हारा अहम किरदार है। साहब, आप बेवजह। कोई बात बेवजह नहीं होती। बहरे हो? डीसीपी कड़क कर बोला, ऊंचा सुनते हो? तड़प रहे हो महकमे के इतने लोगों और इतने दादा लोगों के सामने बेइज्जत होने को? बुरी तरह से तिलमिलाता नसीब सिंह खामोश हो गया। डीसीपी झामनानी के करीब पहुंचा। आप वो बोला, क्या नाम है आपका? वडी मेरा नाम सारा शहर जानता है नी, सारा मुल्क भी जानता होगा, मैं नहीं जानता। क्या नाम है आपका? वडी झामनानी नी, लेखूमल झामनानी नी। मैं इधर। काफी है। नाम बोलने को बोला जो कि आपने बोल दिया। अब मैं क्या कहूं? तुम न कहो तो और कौन कहे? आप आपको मेरे डीसीपी से बात करनी चाहिए। सलाह का शुक्रिया। Now stand by. मैंने अपने थाने वापस लौटना है। Stand by and wait for further orders. लेकिन मैं वड़ी बड़ा सख्त हाकिम है नी। शटअप। वड़ी मेरे कोडोट मेरे को शटअप बोला नी। यस, शटअप और I will shut you up Jhulelal.
एक कागज कलम लीजिए और उन साहबान के नाम पते लिखिए जो कि यहाँ आपके मेहमान थे और जिन्होंने इतने खून खराबे के बावजूद पुलिस की आमद तक यहाँ रुकना जरूरी न समझा। मरता क्या न करता के अंदाज से झामनानी उस आदेश का पालन करने में जुट गया। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम को भी सब्सक्राइब कर ले। अगर कभी हमारे दूसरे चैनल्स की तरह इस चैनल में भी कोई समस्या आती है तो आप हमसे जुड़े रहेंगे नए अपडेट के लिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आपको यहाँ ऑडियो बुक पसंद आई तो लाइक जरूर करें। अमृतलाल नाग दिल्ली सदर क्षेत्र से कांग्रेस का सिटिंग एमपी था। उसके दोस्त और हमदर्द उसे अमृत जी या नेताजी कहकर पुकारते थे, जबकि दुश्मन नाग बल्कि शेषनाग बुलाते थे। गुंडागर्दी और दहशतगर्दी की राज करने में वो प्रवीण था, इसीलिए अंडरवर्ल्ड से उसके करीबी ताल्लुकात थे। दिल्ली के टॉप बॉस गुरबख्शलाल महरूम का वो हमप्याला हमनेवाला रह चुका था और गुरबख्शलाल के ही मिलवाए वो पहली बार शारजाह के इंडोपाक क्रिकेट मैच के दौरान भाई से मिला था और फिर जब तफरीहन दुबई गया था तो भाई को उसकी खबर लग गई थी और उसने जिद करके उसे दुबई प्रवास के दौरान अपना मेहमान बनने के लिए मजबूर किया था। अब भाई फोन करके जिन लोगों की बाबत सवाल कर रहा था वो उन सबको जानता था। पवित्र सिंह तो एक तरह से उसका बिरादरी भाई था क्योंकि वो किंग्सवे कैंप के इलाके से मेट्रोपॉलिटन काउंसलर रह चुका था और भोगीलाल को जानना उसकी राजनैतिक मजबूरी थी क्योंकि वो दिल्ली के झोंपड़पट्टे का बेताज बादशाह था और वहां की वोटों पर जो कि एक बड़ा वोट बैंक कहलाता था उसकी पकड़ थी। लेखुमल झामनानी से और माता प्रसाद ब्रजवासी से वो इसलिए खूब वाकिफ था क्योंकि दिल्ली शहर में जो शख्स पवित्र सिंह और भोगीलाल को जानता हो वो झामनानी और ब्रजवासी को जाने बिना रह ही नहीं सकता था। जमा ब्रजवासी के लैंड ग्रैब के गैरकानूनी धंधे में उसकी खामोश हाजिरी थी और जब भी उसे किसी हाई क्लास कालगर्ल की जरूरत होती थी तो उसे झामनानी की खिदमत हासिल करनी पड़ती थी। बहरहाल अमृतलाल नाग पर उन दिनों लगी संसद सदस्य की सरकारी मार्किंग को।
नजरअंदाज किया जाता तो वो और बिरादरी भाई एक ही थैली के चट्टे बट्टे थे। दिल्ली में इधर उधर फोन लगाने पर 10 मिनट में उसने पता लगा लिया कि बिरादरी भाई पिछले रोज की शाम से ही अपने रूटीन ठिकानों से गायब थे और उनके कहीं होने की संभावना थी तो वो झामनानी का छतरपुर में स्थित फार्म था, जो कि कोई नई बात नहीं था, क्योंकि इतना तो फोन पर उसे भाई भी बता चुका था। फिर भी कोई नई बात थी तो ये थी कि अगले रोज की शाम होने को आ रही थी और वो अभी भी अपनी ठिए ठिकानों से गायब थे। उसने छतरपुर जाने का फैसला किया। ड्राइवर और दो चमचों के साथ लाल बत्ती वाली जिप्सी पर, जिस पर कि लोकसभा सेक्रेटेरिएट से इशू हुआ मेंबर पार्लियामेंट का स्टिकर लगा हुआ था, वो झामनानी के फार्म पर पहुंचा। जिप्सी फार्म के बंद फाटक पर पहुंची तो ड्राइवर ने जोर से और जानबूझकर ज्यादा देर तक हॉर्न बजाया। फाटक की खिड़की खुली और एक वर्दीधारी सिपाही उस पर प्रकट हुआ। अबे, दरवाजा क्यों नहीं खोलता, भड़वे? ड्राइवर तलखी से बोला, देखता नहीं नेताजी आए हैं। तत्काल फाटक खुला, जिप्सी भीतर दाखिल हुई और अर्धवृत्ताकार ड्राइववे पर दौड़ती हुई फार्म हाउस की इमारत के सामने पहुंची। देखो क्या माजरा है, नेता ने आदेश दिया। दोनों चमचे जिप्सी से उतरकर आगे इमारत की सीढ़ियां चढ़ने लगे। पीछे नेता ने एक सिगरेट सुलगाया और उसे आखिरी दो उंगलियों में दबाकर चरसियों की तरह उसके कश लगाने लगा। चमचे वापस लौटे। सब यही हैं, एक बोला। एक डीसीपी की अगुवाई में कई पुलिसें भी हैं। कोई पंगा पड़ा जान पड़ता है। कैसा पंगा? नेता बेसब्रेपन से बोला। खून खराबा, फौजदारी। भाई लोगों ने की? पता नहीं। पता नहीं। गया ऐसी तैसी फिराने था। डीसीपी नाराज हो गया। बहुत कड़क बोला। डांटने लग गया। लौटते ही बना। देखे नेता सिगरेट फेंक कर जिप्सी से उतरता हुआ बोला, कौन है कड़क डीसीपी? एसपी श्रीवास्तव नाम है। दूसरा चमचा बोला। कैसे जाना? वर्दी पर लगे प्लास्टिक के बिल्ले पर लिखा था। हूं, चलो। चमचों की अगुवाई में नेता इस हॉल कमरे में पहुंचा जहां सब लोग जमा थे। एमपी साहब आए हैं, एक चमचे ने घोषणा की।
नेता पर निगाह पड़ते ही बिरादरी भाइयों के चेहरे खिल उठे। सबको लगने लगा कि डीसीपी श्रीवास्तव की थर्ड डिग्री से अब उन्हें निजात मिलने ही वाली थी। डीसीपी ने सकपका कर नेता को देखा। वो उसे जाति तौर से नहीं जानता था, लेकिन सूरत और नाम से उसकी रिप्यूट से भी बाखूबी वाकिफ था। आप उसके मुंह से निकला यहाँ कैसे? भाई, हम वैसे ही नेता नहीं हैं। नेता बोला, हमारे भीतर एक खास मीटर फिट है जो कि हमें अक्सर बताता रहता है कि कब कहाँ हमारी जरूरत है। हम दिल्ली की जनता के सेवक हैं और जनता खास हमारी जनता जहां मौजूद हो वहां तो हमें जाना ही पड़ता है। क्या हो गया है यहाँ? ऐसा कुछ नहीं हुआ, डीसीपी अप्रसन्न भाव से बोला, जिसमें आपकी दिलचस्पी हो। गलत, बिल्कुल गलत। हम दिल्ली के हैं और दिल्ली हमारी है। यहाँ जो भी होता है उसमें हमारी दिलचस्पी लाजमी है। लेकिन एक खूनी होल्ड अप की वारदात हुई है यहाँ हमारी बदकिस्मती से। झामनानी बोला, पुलिस के एक बहादुर एसीपी ने होल्ड अप करने वाले दोनों को मार डाला, लेकिन कर्मा मारा खुद भी मारा गया। अब ये डीसीपी हमारे से ऐसे पेश आ रहा है जैसे सब किया धरा हमारा हो। ऐसी कोई बात नहीं, डीसीपी बोला। तो कैसी बात है? नेता बोला। तफ्तीश करनी पड़ती है, सवाल करने पड़ते हैं। ये मेरा काम है जिसे करने के लिए मैं यहाँ मौजूद हूँ। आप मेरे काम में दखलंदाज न हो। हुक्म दे रहा है भाई, दरख्वास्त कर रहा हूँ। डीसीपी साहब, हम क्या आपके काम में आपको अड़ंगा लग रहे हैं? वो बात नहीं है। तो फिर? मैं आपकी यहाँ एकाएक आमद से हैरान हूँ। मुझे खुशी होगी अगर आप यहाँ से चले जाएं। बहुत कड़क बोलते हो डीसीपी साहब। नेवर सर, हम पब्लिक के सर्वेंट हैं। हमें पूरा अख्तियार है ये जानने का कि सरकारी अमलदारी पब्लिक से ठीक से पेश आ रही है या नहीं। कैसे जानेंगे? ये तीन सितारों वाला पुलिसिया जो हमसे निगाह नहीं मिला रहा, हम जानते हैं कि पहाड़गंज थाने का एसएचओ नसीब सिंह है। इससे जानेंगे। इधर आ भाई। नसीब सिंह झिझकता हुआ आगे बढ़ा। डीसीपी की असंतोष और विरोधपूर्ण निगाहों की परवाह किए बिना नेता ने नसीब सिंह की बाह पकड़ी और उसे बाहर बरामदे में ले गया।
एक मिनट में इधर का तमाम माजरा बोल। नेता दांत भींच कर फुंकारता सा बोला, हमने भाई को खबर करनी है। भाई को? नसीब सिंह के नेत्र फैले। हाँ, भाई को, जो कि यहाँ था। उसका बिग बॉस भी यहाँ था और कई ड्रग लॉर्ड्स भी यहाँ जमा होने वाले थे, लेकिन न हो पाए क्योंकि शेरों के बीच में बब्बर शेर आ गया। बब्बर शेर? सोहल, आ आपको ये भी मालूम है? हाँ, इसलिए कुछ छुपाने की कोशिश बेकार होगी। हमें यहाँ की असली पिक्चर की वाकफियत चाहिए जिसको हासिल करने के लिए हमने तुझे चुना है। मैं आपका खादिम हूँ नेताजी, लेकिन। क्या लेकिन? जल्दी बोल। मेरे को कोई उल्टी तो नहीं पड़ जाएगी? उल्टी? ये डीसीपी पहले ही मेरे खिलाफ हुआ पड़ा है, साथ साथ मिलीभगत का इल्जाम लगा रहा है, जो कि नहीं है। है। तेरी शक्ल से हमें भी ऐसा लग रहा था। साहब, पीछा छुड़वा दोगे ना? आप बड़े आदमी हैं, आप जो चाहें। मूर्ख, नसीब सिंह बौखलाया। हम यहाँ तेरी जाती दुश्वारियां डिस्कस करने आए हैं। सॉरी नाग साहब, थोड़े में असल माजरा बोल, बाद में तेरी बाबत भी सोचेंगे। साहब, झामनानी का और उसके जोड़ीदारों का दिल्ली और मुंबई में हुई फौजदारी की बहुत बड़ी बड़ी वारदातों में दखल है। सब हेरोइन स्मगलर भी है और हाल ही स्मगल की गई छह किलो हेरोइन यहीं उपलब्ध थी। और भी कई तरह का काबिल एतराज साजो सामान जैसे हथियार, गोला बारूद वगैरह यहाँ उपलब्ध था। मैं और एसीपी प्राण सक्सेना सोहल के बुलाए यहाँ पहुँचे थे। वो हमें हुक्म देकर गया था कि यहाँ से हेरोइन और असलाह की बरामदी दिखाई जाए और इन लोगों को टाडा और नेशनल सिक्योरिटी एक्ट के तहत गिरफ्तार करके सख्त से सख्त सजा दिलाई जाए। पालन हुआ हुक्म का? नहीं। वजह? एसीपी मारा गया, दो चश्मदीद गवाह मारे गए जिनकी गवाही के दम पर कि इन लोगों के खिलाफ एकदम पुख्ता केस बनना था। और बाकी भांजी तूने मार दी? जी।
पुलिस वालों को मेरे से बेहतर कौन जानता है? इस सारे बखेड़े हल्ले गुल्ले में अपनी रोटियाँ सेंकने से तू कहाँ बाज आया होगा? अपनी कोई तो कारस्तानी दिखाई ही होगी जिसकी वजह से डीसीपी को तेरे पर शक है। हाँ बोल एक सेकंड में। हाँ नाग साहब। क्या हाँ? झामनानी की खातिर लीपापोती की तो है मैंने। झामनानी की खातिर या अपनी खातिर? पहले झामनानी की खातिर। अब पोजीशन क्या है? पोजीशन इन लोगों के लिए तो ठीक ही है, अलबत्ता मैं। अपनी मैं अभी अपने पास रख। मैं यहाँ तेरे लिए नहीं आया। क्या असला, क्या हेरोइन, यहाँ से काबिल एतराज कोई चीज नहीं बरामद होने वाली। एनकाउंटर की कहानी कमजोर है, लेकिन अगर भाई लोग अपने बयान से नहीं हिलेंगे, मैं अपने बयान से नहीं हिलूंगा तो डीसीपी कुछ नहीं कर सकेगा। तू हिलेगा? अब तो सवाल ही नहीं पैदा होता। अब हिलूंगा तो एक की आठ पड़ेंगी, न मरता भी मरूंगा। भाई लोगों के हिलने का तो सवाल ही नहीं है। वो तो है साहब, डीसीपी का इनका पीछा छोड़ना पड़ेगा। कब तक छोड़ेगा? छोड़ ही चुका है। अब तो ये लोग तफ्तीश में सहयोग देने के लिए अपनी मर्जी से यहाँ मौजूद हैं। ये अच्छी खबर है, यही सुनना चाहते थे हम। नाग साहब, आप डीसीपी को जरा हड़का जाएंगे तो वो बिल्कुल ही ठंडा पड़ जाएगा। तेरी तरफ से भी? मेरी तरफ से तो नहीं। नसीब सिंह चिंतित भाव से बोला, मेरी तो वो खूब खबर लेने का मन बनाए हैं, मुझ पर ऐसा जाहिर भी कर चुका है। वो तेरे जोन का डीसीपी है? नहीं। तो फिर वो तेरे पीछे क्यों पड़ा है? मौका वारदात ये जगह उसके जोन में आती है। तेरा डीसीपी कौन है? मनोहर लाल। मैं जानता हूँ उसे। फिर क्या बात है नेताजी, आप तो एक इशारा डीसीपी मनोहर लाल को मेरी बाबत कर देंगे तो मेरे तमाम कंटक कट जाएंगे। देखेंगे। नेताजी, आपके पांव पड़ता हूँ, भूल न जाइएगा, कुछ कर ही डालिएगा। अच्छा अच्छा, शुक्रिया हुजूर। फिर नसीब सिंह ने सच में ही दोहरे होकर नेता की चरण रज ली। अब बात का लुबोलुआब ये हुआ कि झामनानी वगैरह आजाद है और बाकी जो कुछ यहाँ हुआ उन बदमाशों की वजह से हुआ जो कि एसीपी के साथ एनकाउंटर में मारे गए। हाँ हुजूर।
बढ़िया बढ़िया। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। सब छूट गए, मामू। हाशमी बोला, हवा की तरह आजाद हो गए। सब। मुबारक अली बोला, वो सिंधी भाई, वो सरदार, वो भैयन, वो लाला, सब। हाँ मामू। मुबाकर अली ने कहरभरी निगाहों से अली वली की तरफ देखा। खता माफ, मामू। अली ने फरियाद की। दोबारा ऐसी कोताही नहीं होगी। वली ने उसके सुर में सुर मिलाया। उधर जो पुलिस का इतना, वो क्या कहते हैं, अंग्रेजी में, अमला पहुंचा था, बेकार पहुंचा था। कोई केस न बनाया अल्लाह मारो ने। नहीं ही बनाया, मामू, वरना क्यों कर सब के सब छुट्टे घूम रहे होते? असलाह और नशा पानी के सामान की, वो क्या कहते हैं, अंग्रेजी में? हेरोइन। हाँ, हीरोइन की। उसकी पकड़ धकड़ बरामदी तो हुई होगी? कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं मिला। खाली एक होल्ड अप की नाकाम कोशिश हुई जिसमें वो बेचारे अमरदीप और शैलजा मारे गए, जिनकी वजह से कि सोहल और उसकी बेगम की जान बची थी। और जो अशरफ बोला बिरादरी भाइयों के खिलाफ वादा माफ गवाह बनने वाले थे। अब गवाह खत्म। हाशमी बोला, केस खत्म। ये तो बहुत बुरा हुआ। पुलिस का अपना किरदार है मामू, जो कि फिर खेल खेल गया। हमेशा यही होता है, ताकतवर छूट जाता है, कमजोर मारा जाता है। अल्लाह। मुबारक अली असहाय भाव से गर्दन हिलाता हुआ बोला, लगता है सोहल की दुश्वारियां कभी खत्म नहीं होने वाली। अब उसका एक काम और बढ़ गया। भांजों की भवें उठीं। अरे नामाकूलो, अब वो अपनी धमकी पर खरा उतर के दिखाएगा कि नहीं दिखाएगा? बिरादरी भाइयों के छूट जाने की सूरत में वो तो कमिश्नर तक का सिर, वो क्या कहते हैं, अंग्रेजी में, कलम कर जाने का बड़ा बोल बोल गया। अब जो वो बोला उस पर अमल करेगा या कान लपेट लेगा? अमल करेगा। हाशमी बोला, करना पड़ेगा। तो उसका काम बढ़ा या न बढ़ा? बराबर बढ़ा। अब कोताही करने वालों को खामियाजा भुगतना पड़ेगा या नहीं पड़ेगा? पड़ेगा। उसे फिर इधर आने का खतरा मोल लेना पड़ेगा या नहीं पड़ेगा? क्या जरूरत है मामू? अली जोश से बोला, हम जो हैं हम हैं, लेकिन किस लिए हैं? उसकी मदद के लिए हैं।
जो कि हम रहती ज़िंदगी तक करेंगे लेकिन उसका, वो क्या कहते हैं, अंग्रेज़ी में दस्तूर है कि वो अपने मुजरिम को सजा खुद देता है, इसलिए उसे इधर आना पड़ेगा। इधर आना पड़ेगा क्योंकि वो कभी किसी को फर्जी धमकी नहीं देता। अल्लाह, अपने सरदार का ये गर्दिश का दौर कब खत्म होगा? कभी खत्म होगा भी या नहीं? कोई कुछ न बोला। पिछले जुम्मे को क्या बोला मैं सोहल को? क्या बोला मामू? वली बोला। मैं बोला जानकारी ताकत। तभी मैं तुम लोगों को, इन दादाओं को और उनके तमाम के तमाम कारिंदों प्यादों को निगाह से बीन करके रखने को बोला। अब नामाकुलो बोला कि न बोला? बराबर बोला मामू। हाशमी बोला तभी तो हम उन लोगों की ख्वातीन को थाम पाए और बाजारिया ख्वातीन सोहल और उसकी बेगम को छुड़ा पाए। वो निगाह की बीनी, वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में? वाच। वही अभी भी जारी रखनी है, कमबख्त मारो, क्योंकि यूँ हासिल जानकारी हमारे सोहल के फिर काम आएगी, फिर फिर और फिर काम आएगी। नहीं? हाँ, इसलिए निगाह की बीनी जारी रहे और वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में वाच की बीनी भी जारी रहे। बराबर जारी रहेगी मामू, पूरी मुस्तैदी से, पूरी मुस्तैदी से मामू। जिससे भी कोताही हुई उसके खाल की मशक कबूल मामू। अब दफान होवो और मुझे बिरादरी भाइयों की आज़ादी की लानती खबर सोहल तक पहुंचाने की बदमजा जिम्मेदारी भुगताने दो। अरे चलो नसीब मारो। इंस्पेक्टर नसीब सिंह अपने जोन के डीसीपी मनोहरलाल के ऑफिस के सामने मौजूद था और कभी बेचैनी से टहलता तो कभी ठिठका खड़ा पहलू बदलता डीसीपी के सामने अपनी पेशी का इंतजार कर रहा था। डीसीपी ने वार फुटिंग पर उसे तलब किया था, लेकिन सवा घंटा उसे वहां एरिया रगड़ते बीत चुका था और अभी भी वो इंतजार का सिलसिला किसी सिरे लगता दिखाई नहीं दे रहा था। कोई आध घंटा पहले डीसीपी एसपी श्रीवास्तव वहां पहुंचा था और जाकर डीसीपी मनोहरलाल के साथ उसके ऑफिस में बंद हो गया था और तब तक भी वही था। ज्यों ज्यों मुलाकात में देर लगती जा रही थी, त्यों त्यों नसीब सिंह का लर्जता दिल जूते में पहुंचता जा रहा था। बार बार उसे ये एहसास साल रहा था कि वो जितना चबा सकता था उसने उससे कहीं ज्यादा की बुरकी भर ली थी, लेकिन अब वो बढ़ा हुआ कदम पीछे भी तो नहीं हटा सकता था। तभी ऑफिस का दरवाजा खुला।
उसने आशापूर्ण नेत्रों से दरवाजे की तरफ देखा तो पाया हवलदार डीसीपी श्रीवास्तव के लिए दरवाजा खोल रहा था। वो आतन तन कर खड़ा हो गया। श्रीवास्तव उसकी दिशा में निगाह उठाए बिना लंबे डग भरता वहां से रुखसत हो गया। हवलदार ने पीछे दरवाजा बदस्तूर बंद कर दिया। नसीब सिंह लपक कर उसके करीब पहुंचा। आपके लिए अभी कोई हुक्म नहीं, इंस्पेक्टर साहब, हवलदार बोला। यार नसीब सिंह चिंतित भाव से बोला, साहब कहीं भूल तो नहीं गए मुझे? उन्हें याद तो है कि उन्होंने मुझे मुलाकात के लिए बुलाया हुआ है। मैं क्या बोलूं साहब? उन्हें याद तो दिला कि। ऐसे नहीं साहब। तो मेरे लिए घंटी बजेगी तो मैं आपका भी जिक्र कर दूंगा कि आप हाजिर हैं। ठीक है, ऐसा ही करना। तभी घंटी बजी। हवलदार स्टूल से उठकर भीतर गया। दरवाजा उसके पीछे बंद हो गया। वो उल्टे पांव वापस लौटा। जाइए, वो बोला, साहब ने आपके लिए घंटी बजाई थी। नसीब सिंह का सिर सहमति में हिला। उसने अपनी वर्दी को दो तीन जगह से खींच खांच कर उसकी नामालूम सिलवटें दूर की, सिर पर पीक केप व्यवस्थित की और चौखट लांग कर डीसीपी के ऑफिस में कदम रखा। हवलदार ने उसके पीछे दरवाजा बदस्तूर बंद कर दिया। नसीब सिंह भीतर अटेंशन हुआ। उसने एरिया खटखटाकर तनकर सैल्यूट मारा। डीसीपी ने सिर उठाया, अपने रीडिंग ग्लासेज नाक पर से हटाकर मेज पर डाले और गंभीरता से बोला, आओ भाई। मुस्तैदी से चलता नसीब सिंह मेज के करीब पहुंचा। बैठो। Thank you sir. Naseeb Singh बड़े अदब से एक विजिटर्स चेयर पर बैठा। उसने अपनी पीक कैप सिर पर से उतार कर अपनी गोद में रख ली। डीसीपी ने अपलक उसकी तरफ देखा। नसीब सिंह उसके निगाह मिलाने की ताब न ला सका। बड़े विचलित भाव से वो परे देखने लगा। रेड क्यों न हुई? डीसीपी बोला। सर नसीब सिंह बड़ी सावधानी से शब्द चयन करता हुआ बोला, तरसेमलाल की वजह से न हुई। एक्सप्लेन। उसका फोन न आया। फोन तो आया, तभी तो तुम वहां गए। एसीपी प्राण सक्सेना भी तब न आया जब आना चाहिए था। कब आना चाहिए था? आपको मालूम है sir. Inspector, don't start quiz programme. जो पूछा जाए उसका साफ और सीधा जवाब दो।
फोन रात को किसी घड़ी आना चाहिए था, सर, जबकि झामनानी की मेजबानी में एशिया के कई बड़े ड्रग लॉर्ड्स वहां उसके फार्म पर जमा हो चुके होते। रेड उन लोगों की गिरफ्तारी के लिए होनी थी जो कि एक बहुत बड़ी वारदात होती। उन लोगों के वहां पहुंच चुकने के बाद तरसेमलाल ने फोन करना था। सर, हम तैयार बैठे इंतजार करते रहे थे, लेकिन कल रात ऐसा कोई फोन नहीं आया था। वजह? वजह यही हो सकती है कि जिन लोगों की गिरफ्तारी के लिए हम तैयार बैठे थे वो कल रात वहां नहीं पहुंचे थे। कैसे मालूम? तरसेमलाल ने आखिरकार जब आज फोन किया था तो ऐसा कुछ कहा था? जी नहीं। तो कैसे मालूम? सर, उसका फोन न आना अपने आप में इस बात का था। वो ड्रग लॉर्ड्स वहां पहुंचे होते तो फोन भी आया होता, वो न पहुंचे इसलिए। क्यों न पहुंचे? सर, एक वजह मेरे जेहन में है, लेकिन जुबान पर लाते झिझक होती है। क्या? तरसेमलाल सस्पेंड था, उसकी नौकरी जाने वाली थी। मेरा ख्याल है कि उसने अपना क्रेडिट बनाने के लिए वहां ड्रग लॉर्ड्स की आमद के बारे में झूठ बोल दिया था। लेकिन हेलीपैड हेलीपैड की वजह से ही वो नाहक कूद कर इस तीजे पर पहुंच गया था कि कोई खास लोग कोई खास लोग जिनकी गिरफ्तारी में दिल्ली पुलिस की दिलचस्पी हो सकती थी वहां आने वाले थे। ऐसा कुछ नहीं था तो उधर आनन फानन हेलीपैड क्यों बनवाया गया? उसकी कोई दूसरी वजह भी हो सकती है। पूरे यकीन से तो अब भी नहीं कह सकता, सर। लेकिन मसलन क्या? झामनानी का हेलीकॉप्टर खरीदने का इरादा होगा, इसलिए उसने हेलीपैड पहले बनवा लिया? जी हाँ। यानी कि बटन पहले मुहैया कर लिया और उससे मैच करता कोट वो अभी तलाश करेगा। नसीब सिंह खामोश रहा। जवाब दो। नसीब सिंह से जवाब देते न बना। This is sheer nonsense. कोई बात बेवजह नहीं होती। तरसेमलाल ने जब पहली बार ये खबर तुम तक पहुंचाई थी तो तुमने तभी उसका मुंह क्यों नहीं पकड़ा था? तभी क्यों नहीं कहा था कि वो अपना क्रेडिट बनाने की खातिर झूठ बोल रहा था? तब मैं यकीन से नहीं कह सकता था कि वो झूठ बोल रहा था। अब यकीन से कह सकते हो? क्या लेकिन?
शक मुझे पूरा पूरा था कि तरसेमलाल फड़ मार रहा था। अपना शक किसी पर जाहिर किया होता। मैंने किया था, सर। किस पर? अपने एसीपी साहब पर। प्राण सक्सेना साहब पर। क्या कहा उन्हें? यही कि वो एक आम पार्टी थी जिसे तरसेमलाल अपने जाती फायदे के लिए खास जाहिर करने पर तुला हुआ था। लिहाजा कोई बाहर से नहीं आने वाला था, नहीं आया था, सब लोकल मेहमान थे। जी हाँ। झामनानी ने डीसीपी श्रीवास्तव साहब को उन लोगों की लिस्ट भी दी है। ये सब तुमने एसीपी सक्सेना को बोला था? जी हाँ। नहीं। जो कि इस बात की तस्दीक करने के लिए जिंदा। नसीब सिंह खामोश रहा, उसने बेचैनी से पहलू बदला। मुझे क्यों न बोला? सर, मैंने सोचा था एसीपी साहब खुद बोल देंगे। बहरहाल क्या मशवरा मिला तुम्हें अपने एसीपी साहब से? उन्होंने मुझे इंतजार करने को बोला। वेट एंड वॉच। जो कि तुमने किया? जी। वेट किया, वॉच किया। जी। जी हाँ। जी हाँ। वेट का नतीजा ये निकला कि तरसेमलाल का फोन, जो कि कल रात को आना था, आज सुबह आया। जी हाँ। क्या बोलने के लिए? कि झामनानी के खास मेहमान, वो ड्रग लॉर्ड्स, आखिरकार वहां पहुंच गए थे? जी। जी नहीं। तो फिर क्या फायदा हुआ फोन कॉल का? सर, अब तो मुझे भी उस कॉल में कोई भेद लग रहा है। अच्छा? जी हाँ। क्या भेद लग रहा है? मैं जब छतरपुर पहुंचा था तो तरसेमलाल वहां नहीं था। मैंने झामनानी से इस बाबत सवाल किया था तो उसने कहा था कि उसने पिछली रात नौ बजे के करीब उसे एक खास काम से कनॉट प्लेस भेजा था जहां से कि वो लौटा ही नहीं था। कल रात दस बजे के करीब तरसेमलाल मेरे पास आया था। उसने इस बात की तस्दीक की थी कि वो झामनानी के काम से निकला हुआ था। उस काम को अंजाम दे चुकने के बाद उसने वापस फार्म पर ही जाना था। वो साफ बोला था ऐसा। लेकिन अब लगता है कि वापस न गया। तो कहाँ गया? गया तो झामनानी के हत्थे चढ़ गया। क्या मतलब?
उसकी किसी नादानी की वजह से उन लोगों को उस पर शक हो गया होगा। मसलन उन्हें किसी तरह से ये ही मालूम हो गया होगा कि वो पिछली रात चोरों की तरह मेरे से मिलने आया था। नतीजतन जब वो लौटा होगा तो उन्होंने उसे थाम लिया होगा और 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 क्या? सर, बात जुबान पर नहीं आती। उन लोगों ने उसे खत्म खत्म कर दिया होगा। सर, सच पूछे तो मुझे यही अंदेशा है ये कि हमारा वो हवलदार अब इस दुनिया में नहीं है। भाई लोगों ने उसका कत्ल करके उसकी लाश ठिकाने लगा दी। जी हाँ। तो फिर आज सुबह तुम्हें वो कॉल किसने की जिसे सुनकर तुम और एसीपी सक्सेना दौड़े दौड़े छतरपुर पहुंचे? सर, जाहिर है कि किसी बहुरूपिये ने, किसी ने तरसेमलाल बनकर उसके लहजे की नकल करके तुम्हें फोन किया। जी हाँ। किस हासिल की खातिर? हासिल तो सर तब सामने आता जबकि वहां हालात नॉर्मल होते। वहां तो सब उल्टा पुल्टा हुआ पड़ा था। वहां तो एक नया ही ड्रामा वजूद में आ गया था जिसमें कि एसीपी साहब शहीद हो गए और तुम्हारे लिए सहूलियत कर गए। जी। तुम्हें कोई भी कहानी कहने के लिए आजाद कर गए क्योंकि उस पर सवालिया निशान लगाने वाला या उसे फर्जी करार देने वाला कोई नहीं। सर, मैं हकीकत बयान कर रहा हूँ। तो तुम्हें फोन पर अकेले आने के लिए कहा गया और तुम चल दिए? नहीं सर। नहीं नहीं सर, मैंने पहले अपने इमीडिएट बॉस से मशवरा किया। इमीडिएट बॉस यानी कि एसीपी सक्सेना? जी हाँ। क्या मशवरा मिला? यही कि हमें जाना चाहिए था, लेकिन मेरे अकेले जाने के हक में वो नहीं थे, इसलिए वो खुद मेरे साथ चले। डीसीपी श्रीवास्तव को तो तुमने कोई और ही कहानी सुनाई थी। जी। उन्हें तो तुमने कहा था कि एसीपी साहब जरन तुम्हारे साथ चक लिए थे, वो तुम्हारे आला अफसर थे, इसलिए तुम उनके साथ से इनकार नहीं कर सके थे। मैंने ऐसा कहा था? चेहरे पर दहशत के भाव लाता नसीब सिंह बोला। हाँ।
सर, डीसीपी साहब को मुगालता लगा। मैंने हरगिज ऐसा नहीं कहा था। तो क्या कहा था? वही जो मैंने आपसे कहा। ये कि एसीपी साहब मेरे अकेले जाने के हक में नहीं थे, इसलिए वो खुद मेरे साथ चले। तस्दीक तो इस बात की एसीपी साहब से की नहीं जा सकती क्योंकि वो एनकाउंटर में मारे गए और कहानियां कहने के लिए तुम्हें छोड़ गए। सर, आप नाहक मेरे पर शक कर रहे हैं। वहां हालात ऐसे भी बन सकते थे कि मैं मारा जाता और एसीपी साहब बच जाते। फिर शायद बतौर स्टोरी टेलर मेरे सामने एसीपी साहब मौजूद होते। नसीब सिंह खामोश रहा। वहां कुछ भी हालात बने, कुछ भी उल्टा पुल्टा हुआ, कोई भी नया ड्रामा स्टेज हुआ, ये सवाल तो फिर भी अपनी जगह कायम है कि तुम्हें वहां अकेले आने के लिए क्यों कहा गया? क्यों कहा गया? जवाब दो। सर, मुझे तो एक ही जवाब सूझता है। क्या? यही कि वो लोग मुझे भी खत्म कर देने का इरादा रखते थे। क्यों? क्योंकि जो तरसेमलाल जानता था वो मैं भी जानता था। एक का मुंह बंद करने से बात खत्म नहीं होने वाली थी, इसलिए इसलिए तुम्हारा भी मुंह बंद करने की नीयत से उन्होंने बहाने से तरसेमलाल की फर्जी कॉल के जरिए तुम्हें वहां बुलाया ताकि तरसेमलाल की तरह तुम्हारा भी मुंह बंद किया जा सकता, और इसीलिए उनका इसरार तुम्हारे अकेले आने पर था। जी हाँ। लेकिन तुमने इस बाबत अपने इमीडिएट बॉस से मशवरा किया, बावजूद इसके कि तब अभी तुम्हें उस कॉल के फर्जी होने पर शक भी नहीं हुआ था। शक हुआ होता तो हो सकता था तुम जाते ही नहीं, जाते तो भारी लावलश्कर के साथ जाते। जवाब दो। जी। जी हाँ। जी हाँ। तुम्हें मशवरा ये मिला होता कि तुम्हें वहां बीस हथियार बंद लोगों के साथ जाना चाहिए था, पचास हथियार बंद लोगों के साथ जाना चाहिए था, तो तुम यूं जाए? सर, आला अफसर का हुक्म तो मानना पड़ता, उसके सुपीरियर जजमेंट पर एतबार तो लाना पड़ता। Superior judgement? Very well said, very well said indeed. तो तुम एसीपी सक्सेना के सुपीरियर जजमेंट के सामने नतमस्तक हुए और निर्देश के मुताबिक अकेले जाने की जगह एसीपी सक्सेना के साथ छतरपुर गए? जी हाँ।
तो फर्जी कॉल के पीछे मंशा तुम्हें अकेले छतरपुर बुलाकर तुम्हारा कत्ल करना था ताकि जो राज तरसेमलाल जानता था और आगे तुम्हें ट्रांसफर कर चुका था, वो राज राज रह पाता। ऐसा ही लगता है, सर। ये जानते बूझते तुम शहीद होने चल दिए। अकेले। अनाई। एसीपी साहब के साथ, सर, एसीपी साहब के साथ। एसीपी साहब के पास तोप थी? नसीब सिंह के मुंह से बोल न फूटा। तरसेमलाल से उन लोगों को यूं मालूम हुआ कि वो तुम्हें अपना राजदा बना चुका था तो उन लोगों को तुम्हारा कत्ल करना सूझा। तुम्हारे से उन्हें मालूम होता कि हकीकत तुम्हारे जरिए एसीपी भी जान चुका था तो उन्हें उसको भी एलिमिनेट करना जरूरी लगने लगा। एसीपी क्योंकि मुझे रिपोर्ट करता था इसलिए मैं भी जहन्नुम की राह पर। यूं सीढ़ी दर सीढ़ी ये सिलसिला कमिश्नर तक तो पहुंच ही जाता। नहीं? नसीब सिंह ने बेचैनी से पहलू बदला। Inspector, you are a good story teller but you are not a great story teller. इसलिए ये समझने में मुझे कोई दिक्कत महसूस नहीं हो रही कि असल कहानी कोई और है जिस पर कि पर्दा डालने की हरचंद कोशिश तुम कर रहे हो। मुझे पूरा पूरा शक है कि हमारे एसीपी समेत जो जाने वहां गई, वो भी इस पर्दादारी के मिशन के तहत ही गई। पुलिस का महकमा नीचे से ऊपर तक किस कदर रिश्वतखोरी से लिप्त है, ये किसी से नहीं छुपा। लेकिन डायन भी सात घर छोड़ देती है। अपने एसीपी के खून से रंगी दौलत बतौर रिश्वत तुमने कबूल की है, तो तुम्हारा खुदा तुम्हें कभी माफ नहीं करेगा। सर, ये मेरे पर बेजा इल्जाम है। मैंने कोई रिश्वत नहीं खाई। मैं एसीपी साहब की मौत के लिए हरगिज भी जिम्मेदार नहीं, एंड वैसे ही जैसे उनकी जगह अगर मैं मर गया होता तो वो मेरी मौत के लिए जिम्मेदार न होते। मैंने जो किया अपने आला अफसर की हिदायत के मुताबिक किया, इसलिए एसीपी सक्सेना की मौत को तुम खूब कैश कर रहे हो, इंस्पेक्टर। वो क्योंकि तुम्हारा मुंह पकड़ने नहीं आ सकता इसलिए तुम जो चाहो उस पर थोप सकते हो। सर, ऐसा कुछ नहीं है। तुमने और कुछ कहना है? जी। जी नहीं। जी नहीं। तो फिर मैं अपना फैसला सुनाता हूँ। नसीब सिंह घबराया, वो मुंह बाए डीसीपी की तरफ देखने लगा।
फैसला? उसके मुंह से निकला। Inspector Naseeb Singh, I am putting you under suspension. Pending departmental inquiry you are hereby suspended from your post of station house officer, Paharganj police station with immediate effect. Naseeb Singh आसमान से गिरा। सर, उसने आर्तनाद किया, ये जुल्म है। अपनी मुअत्तली के दौरान थाने में कदम रखने की तुम पर पाबंदी लागू की जा रही है, लेकिन चार्ज देने के लिए तो मुझे थाने नहीं जाना पड़ेगा। वहां तुम्हारा कामकाज ए एस एच ओ संभाल चुका है। संभाल चुका है? इसलिए चार्ज तुम यही दोगे, मुझे दोगे। सर, ये गरीब मार हो रही है। हो नहीं रही है, हो चुकी है। नौजवान एसीपी प्राण सक्सेना पर तुम्हारे सदके कोई बड़ी बात नहीं कि तुम्हारे किए। सर, मैं बेगुनाह हूं। न हो, न हो सकते हो। तमाम वारदात में तुम्हारा अहम रोल अंधे को दिखाई दे रहा है। अफसोस मुझे इस बात का है कि तुम्हारे खिलाफ फौरन कुछ साबित नहीं किया जा सकता। ऐसा न होता तो तुम्हें सस्पेंड करने की जगह सीधा तिहाड़ भेजकर मुझे बहुत खुशी होती। सर, रहम, रहम। मैं तुम्हें अंधेरे में नहीं रखना चाहता। आज के बाद से तुम्हारी हर मूवमेंट को वॉच किया जाएगा। तुम्हारी टेलीफोन कॉल्स को टेप किया जाएगा। झामनानी एंड कंपनी से तुम्हारे प्रत्यक्ष या परोक्ष ताल्लुकात पर खास निगाह रखी जाएगी। और ये सिलसिला तब तक चलेगा जब तक कि तुम अपनी जुबानी तमाम हकीकत कह सुनाने को तैयार नहीं हो जाओगे और गुनाहगार साबित नहीं कर दिए जाओगे। सर, मैं बेगुनाह भी तो साबित हो सकता हूँ। जब तक डीसीपी मनोहर लाल इस कुर्सी पर बैठा है तब तक नहीं हो सकते। ये तो अंधेर है। आपने तो मेरे गुनाह का फैसला पहले ही कर लिया हुआ है। जब आप मेरी इंक्वायरी करेंगे तो मैं नहीं करूंगा। इंक्वायरी ऑफिसर कोई और होगा। उसको नियुक्त किए जाने से पहले उसकी बाबत तुम्हारी रजामंदी ले ली जाएगी। अगर मैं रजामंद न हुआ तो? किसी पर तो रजामंद होगे। तुम्हारा इंक्वायरी ऑफिसर उसी को नियुक्त किया जाएगा जो तुम्हें कबूल होगा। समझ गए? जी हाँ, समझ तो गया, लेकिन ये सस्पेंशन आर्डर रिसीव करो। ये धांधली है, जुल्म है। मैं कोर्ट में जाऊंगा, मैं बहुत ऊपर तक अपील लगाऊंगा। मैं।
इंस्पेक्टर। डीसीपी कड़क कर बोला, receive the orders this very minute और you will be in graver trouble. कांपते हाथों से नसीब सिंह ने आर्डर रिसीव किया। ऑफिस कॉपी के पीछे दर्ज करो कि तुमने अपना चार्ज मुझे सौंपा। नसीब सिंह ने वो भी किया। Now get the hell out of my sight. बुरी तरह से हिले हुए और अपमानित नसीब सिंह ने उठकर सैल्यूट मारा और वहां से रुखसत हुआ। एक करोड़ रुपए का तसव्वुर उसे अब पहले जैसा लुभावना नहीं लग रहा था। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। विमल के मोबाइल की घंटी बजी। उसने कॉल रिसीव की। सलाम बाप। उसे मुबारक अली की आवाज सुनाई दी। खादिम बोलता है दिल्ली से। कैसे हो मुबारक अली? बढ़िया। तू बोल, बाखैरियत है उधर? हाँ। बेगम भी? साहबजादा भी? हाँ। फिलहाल तो मेहर है वाहेगुरु की। मेहर ही रहनी चाहिए। फोन कैसे किया? तेरे लिए खबर है। बात वो क्या करते हैं अंग्रेजी में खास किस्म की थी, इसलिए तेरे जेबी फोन पर कॉल लगाई। कोई मुजायका नहीं। बोलो क्या बात है? बात यहाँ के बिरादरी भाइयों से ताल्लुक रखती है। मैं झामनानी वगैरह की बात कर रहा हूँ जिन्हें तू यहाँ पुलिस के हवाले करके गया था। मैं समझ रहा हूँ। अब सब जेल में हैं ना? छुट्टे घूम रहे हैं। हवा की माफिक आजाद। अच्छा। उनका तो बाल भी बाका न हुआ, जबकि पुलिस वालों को तू बोल के गया था कि बाल ही बाका हो जाने से रह जाए तो रह जाए और कुछ सलामत न बचे। वो नामोनिहाद वादामाफ गवाह जान से गए, एसीपी जान से गया और दूसरे पुलिसिए ने, उस इंस्पेक्टर ने पीछे असलाह या नशा पानी की कोई बरामदी न दिखाई। अपने बड़े साहब लोगों को बोल दिया कि वहां ऐसा कुछ था ही नहीं। साहब लोगों को यकीन आ गया। मुकम्मल तौर से तो जाहिर है कि न आया, क्योंकि नसीब सिंह वो इंस्पेक्टर मुअत्तल हो गया है। अब उसकी जगह थाने में दूसरा इंस्पेक्टर ड्यूटी भर रहा है। आजकल इधर थानों में दो इंस्पेक्टर थाना चलाते हैं न, एक असल वाला जो कि नसीब सिंह था और दूसरा जुड़वा। जुड़वा जोड़ के रखा जाने वाला। जैसे एक बैल थक जाए तो दूसरा, वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में, रहट में जोता जाता है।
O additional additional station house officer A S H O कहते हैं उस दूसरे इंस्पेक्टर को। वही। बहरहाल बात का लुब्बोलुआब ये है कि पीछे पुलिस पर तेरी धमकी कारगर नहीं हुई। इधर बिरादरी भाई आजाद है और उन पर कोई केस नहीं है। ये तो अच्छा नहीं हुआ। नहीं हुआ। सरदार, तूने पीछे खामखा नरमाई दिखाई। उन्हें पुलिस के हवाले करने की जगह अल्लाह ताला के हवाले करके जाता तो टंटा ही खत्म हो जाता। ठीक कहा मुबारक अली। मैं ही मूर्ख था जो उम्मीद कर रहा था कि मुल्क का कायदा कानून उन्हें बेहतर सजा दे सकता था। बाप, पुलिस वालों की और ताकत और रसूख वाले बड़े मवालियों की तो आजकल एक ही जमात है। समर्थ को नहीं दोष गुसाई। क्या बोला बाप? कुछ नहीं। अब तो क्या करेगा? आइंदा क्या प्रोग्राम होगा तेरा? प्रोग्राम तो यूं खुले छूट गए बिरादरी भाइयों की हस्ती मिटाना ही होगा। बाप वो भी तो तेरे, वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में, मंसूबे से बेखबर न होंगे। क्या मतलब? उनकी भी तो ऐसी कोशिश होगी मेरी हस्ती मिटाने की। क्या वांदा है? न रहे बांस न बजे बांसुरी। मारने वाले को मार डालो, ये भी तो मरने से बचने का तरीका होता है। तुम्हारी बात सोलह आने सच है मियाँ, मैं खबरदार रहूंगा। बिरादरी भाई क्या कम खबरदार रहेंगे? वो क्या नहीं जानते होंगे कि उनकी आज़ादी की बाबत सुनकर तू कैसा तड़पेगा और कैसा, वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में, पलट के वार करेगा। बाप, जानकारी ताकत। उनको मालूम तू वार करेगा, ये उनकी ताकत। क्या कहना चाहते हो? इस बार उन पर वार करना इतना आसान न होगा। क्यों भला? अक्ल वाले होंगे तो वक्ती तौर पर गायब हो जाएंगे, तेरे को ढूंढे नहीं मिलेंगे। ओ, अभी हो तो नहीं गए गायब? नहीं, अभी तो नहीं हो गए। अभी तो भांजों ने उन्हें निगाह से बीन के रखा हुआ है। मियाँ, ये बहुत दानिशमंदी का काम किया तुमने। अब बराए मेहरबानी ये सिलसिला जारी रखना। जारी रहेगा, परंतु इधर का रुख कब करेगा? बहुत जल्द।
मेरे को खबर कैसे लगेगी? टैक्सी स्टैंड पर फोन करूंगा। बरोबर। मैं उधर न मिलूं तो पीछे, वो क्या कहते हैं, अंग्रेजी में संदेशा छोड़ना। अपना करतारा करके एक टैक्सी ड्राइवर भाई हमेशा उधर होता है। हमेशा? तकरीबन हमेशा। उसके पास मैसेज छोड़ेगा तो वो मुझे पाताल से भी ढूंढ कर खबर करेगा। ठीक है। इस बार तो मैं जरूर अपने लिए एक, वो क्या कहते हैं, अंग्रेजी में ऑल इंडिया जेबी फोन का इंतजाम करता है। तब तक के लिए खुदा हाफिज, बाप। संबंध विच्छेद हो गया। वही खास खबर भाई को अमृतलाल नाग उर्फ नेताजी से मिली। शुक्रिया। भाई कृतज्ञ भाव से बोला, शुक्रिया बिरादर, ये बहुत बड़ा काम किया तुमने मेरा। बंदा मशकूर है। बदले में कभी भी कोई खिदमत बोलना। देखेंगे। नेता बोला, देखेंगे। पहली फोन कॉल के वक्त मैं एक अहम बात कहना भूल गया था, बराए मेहरबानी वो अब सुनो। बोलो। कल झामनानी के फार्म के रास्ते में दुश्मनों ने मेरी कार का एक्सीडेंट करा दिया था जिसमें कि मेरा गार्ड और ड्राइवर मारे गए थे। गाड़ी किराए की थी और गार्ड और ड्राइवर लोकल थे, इसलिए उनकी परवाह नहीं पर मेरा मोबाइल उधर कहीं गिर गया है। तो देर सबेर वो हादसा पुलिस की जानकारी में जरूर मुझे देशा है कि तब मेरा मोबाइल भी पुलिस के हाथ पड़ जाएगा, जो कि ठीक न होगा। क्यों? क्योंकि वो भाई का मोबाइल है। समझे बिरादर? कुछ समझा, कुछ नहीं समझा। उसमें मुंबई के, पूना के, दिल्ली के, कराची के, दुबई के, काठमांडू, हांगकांग, सिंगापुर वगैरह के मेरे कई कॉन्टैक्ट्स के नंबर दर्ज हैं। यूं मेरे कॉन्टैक्ट्स का पुलिस की जानकारी में आ जाना उनके लिए खतरनाक साबित हो सकता है। देर सबेर मेरे लिए भी। मेरा भी नंबर है उसमें? है तो सही। भाई, ऐसा फोन तुम्हें नहीं खोना चाहिए था। नहीं खोना चाहिए था, लेकिन मुझे वैसे एक्सीडेंट का कोई इम्कान नहीं था जैसा कि हुआ था। यही गनीमत थी कि जान बच गई थी। हूँ, बहरहाल गुजारिश ये है कि वो मोबाइल किसी तरह से ढूंढवाओ। न मिला तो मिल जाएगा। उसका नंबर तुम्हें मालूम है। जो कोई भी मौका वारदात पर पहुंचे उसको उस नंबर पर कॉल लगाने को बोलना, मोबाइल जहां होगा अपने आप बोलेगा। बशर्ते कि चालू हुआ। मैं खुदाबंद करीम से दुआ करूंगा कि चालू ही मिले, गिर कर बंद न हो गया हो। मिल गया तो? तो उसे एक्सप्रेस कुरियर से मेरे पास भिजवाना। कहाँ? पूना, मुंबई। मैं पता बोलता हूँ, नोट करो। भाई ने पता लिखवा कर संबंध विच्छेद किया और फिर हासिल खबर को आगे ट्रांसफर करने के लिए काठमांडू में रिकियो फिगुएरा को फोन लगाया। उस बार खुद फिगुएरा ने उससे बात की। बिरादरी भाई सेफ है, ये अच्छी खबर है, वो बोला, लेकिन ये अच्छी खबर तुम्हारे लिए है। जी, क्योंकि तुम वक्ती तौर पर दिल्ली वालों का कोई अल्टरनेटिव तलाश करने से बच गए। मेरे लिए अच्छी खबर ये होती कि सोहल खत्म हो गया। ओ, अब उसका खत्म होना जरूरी है, क्योंकि दिल्ली में मुझे उसका जवाब मिल चुका है कि उसे कंपनी की गद्दी कबूल नहीं। भाई, तुम्हें फिर से ताकीद है कि एक महीने के वक्त की मियाद खत्म होने से पहले मुझे ये गुड न्यूज मिल जाए कि सोहल इस दुनिया में नहीं है। फॉलोड? Yes sir. दूसरे, दिल्ली वालों ने जो छह किलो हेरोइन हमसे हासिल की थी उसका उन्होंने आगे अभी तक कोई बिजनेस किया नहीं मालूम होता। मैंने उन्हें वक्त रहते उस फार्म हाउस से हेरोइन किसी ज्यादा सेफ जगह पर शिफ्ट कर देने की ताकीद की थी, जिस पर कि उन्होंने अमल जरूर किया होगा, क्योंकि अगर हेरोइन पकड़ी जाती तो वो लोग, जैसी कि तुमने तस्दीक की, आजाद न घूम रहे होते। उनको बोलो कि एक महीने के भीतर वो माल का रिपीट आर्डर करें, और बोलो कि वो ऐसा न कर पाए तो वो हमारे किसी काम के नहीं। Understand? Yes sir. Good night. Line cut गई। भाई ने फोन बंद किया और माथा थाम लिया। अब पहले उसने सोहल के खिलाफ कोई स्ट्रेटेजी खड़ी करनी थी ताकि वक्त रहते वो उसकी हस्ती मिटा पाता। चैप्टर तीन। बुधवार सह मई, मुंबई दिल्ली विंस्टन पॉइंट।
लिफ्ट के रास्ते इरफान टॉप फ्लोर पर पहुँचा। जैसा कि अपेक्षित था, गलियारे में उसे तीन आदमी दिखाई दिए। उनमें एक सूटधारी व्यक्ति था, एक बेलबॉय था और एक वेटर था। सूट वाला व्यक्ति हाउस डिटेक्टिव था, बैबवाय की वर्दी में सिक्योरिटी वाला था और वेटर असल में भी वेटर ही था। जिस लिफ्ट पर वो वहाँ पहुँचा था, वो उस मंजिल और नीचे की मंजिल के बीच में ही यानी कि सत्रहवीं और अठारहवीं मंजिल के बीच में ही ऑपरेट करती थी और उसमें अनधिकृत व्यक्ति का प्रवेश वर्जित था। उस वर्जना पर अमल होता देखने के लिए निचली मंजिल पर भी सिक्योरिटी स्टाफ तैनात था। हालिया इंतजाम था जो कि टॉप फ्लोर पर नीलम सूरज की सुरक्षा के लिए किया गया था। उसने अपनी कलाई घड़ी पर निगाह डाली तो पाया कि ग्यारह बजे थे। उसे देखकर तीनों आदमी सावधान हुए। उन्होंने उसकी तरफ कदम बढ़ाने का उपक्रम किया तो उसने उन्हें हाथ के इशारे से रोक दिया और स्वयं लंबे डग भरता उनके करीब तक पहुँचा। सब ठीक है? उसने पूछा। जी हाँ, हाउस डिटेक्टिव बोला। मैडम ने ब्रेकफास्ट कर लिया? जी हाँ, साहब के साथ ही किया था। साहब ब्रेकफास्ट के बाद ही नीचे गए थे। हूँ, मेरे को इधर के खाली कमरे चेक करने का है। जी, खाली कमरे चेक कराऊं। सब लॉक है बाप, सिक्योरिटी वाला बोला। मैं खुद देखने का है। खासतौर से हर कमरे का बालकनी में खुलने वाला दरवाजा जो कि मैं मजबूती से भीतर से बंद होना माँगता है। मजबूती से बंद है बाप, खुद देखना माँगता है। ठीक। और फायर एस्केप की सीढ़ियों पर खुलने वाला दरवाजा भी। पता नहीं किसी को उसका ख्याल आया कि नहीं आया। बरोबर आया बाप, बंद है एकदम फिट और चौकस। देखेंगा। हेलो। इरफान ने तालों वगैरह की बाबत अपनी भरपूर तसल्ली करने में आधा घंटा लगाया। उस दौरान केवल वेटर गलियारे में रहा। फिर वो भी गलियारे में लौटे। तभी नीलम वाले स्वीट का दरवाजा खुला और लिनन की चाली ठेलता एक छोकरा वहाँ से बाहर निकला। ये क्या है? इरफान तत्काल बोला।
सूट की चादरें, तौलिए, गिलाफ वगैरह बदलने को आया न, बाप, वेटर बोला। थाम्बा। इरफान उच्च स्वर में बोला। लिनन की ट्राली वाला छोकरा ठिठका। उधर ही खड़ा रह। बोलेगा तो हिलने का है। छोकरे ने सहमति में सिर हिलाया। वो नाजुक सा, क्लीन शेव्ड, कमउम्र छोकरा था जो इरफान की एक घुड़की से ही दहल गया जान पड़ता था। क्या नाम है तेरा? फिर इरफान वेटर से संबोधित हुआ। भाटे, बाप। गोविंद भाटे। भाटे। अक्खा इडियट भाटे। बाप। वेटर बौखला कर बोला। मैं तेरे को क्या बोला? क्या बोला, बाप? भूल भी गया, साला। बाप, माँ कसम कुछ नहीं भूला। पर मेरे को कैसे मालूम होगा कि मैं क्या भूल गया? मैं बोला इधर की रूम सर्विस लिफ्ट तक ही हो। आगे तेरे को संभालने का था। बोला कि नहीं बोला? बरोबर बोला, बाप। पर इधर सर्विस के लिए आए वेटर लोगों के लिए बोला न। अभी जब इधर वेटर ब्रेकफास्ट की ट्राली लेकर आया था तो मैं उसको लिफ्ट से ही चलता किया और खुद ट्राली मैडम के स्वीट में ले जाकर मैडम और सर को ब्रेकफास्ट सर्व किया और बाबा को फ़ीड दिया। पन लिनन वाला स्वीट में गया। बाप, वो रूम सर्विस थोड़े ही है। वो तो हाउसकीपिंग वाला स्टाफ है। उसका काम वेटर कैसे करेगा? क्यों? तेरे को बेड की चादर बदलना मुश्किल? सिरहाने के गिलाफ बदलना भारी? मेजपोश तौलिए तब्दील करना अक्खा डिफिकल्ट। नहीं, बाप। मामूली काम। पर मैं सोचा। तेरा काम सोचना है। मिस्टेक हुआ, बाप। किचन सर्विस हो या लिनन सर्विस हो या कोई और स्पेशल सर्विस हो, सब सर्विस स्टाफ है और कोई सर्विस स्टाफ स्वीट में नहीं जाने का है। लिफ्ट से बाहर भी कदम नहीं रखने का है। क्या? स्वीट में नहीं जाने का है। लिफ्ट से बाहर नहीं निकलने का है। उधरीत से वापस चला जाने का है। बरोबर बाप। तुम दोनों भी सुना। हाउस डिटेक्टिव और सिक्योरिटी वाले के सिर सहमति में हिले। जो सुना वो समझा। सबके सिर सहमति में हिले। कोई पंगा नहीं माँगता। कोई गफलत नहीं माँगता। क्या? बरोबर, बाप।
फिर इरफान लंबे डग भरता लिनन की ट्राली के करीब पहुँचा। बाजू हट। वो छोकरे से बोला। छोकरा सहमा से एक तरफ़ हट गया। इरफान ने देखा, जैसा कि लिनन की ट्राली में होता था, उसके ऊपरले टायर पर नई चद्दरें, तौलिए, गिलाफ वगैरह करीने से तह किए रखे हुए थे और नीचे के हैम्पर जैसे टायर में पुरानी चादरें और इस्तेमालशुदा तौलिए वगैरह मौजूद थे। उसने नीचे के हैम्पर में हाथ डालकर उसे दाएँ बाएँ टटोला और फिर सीधा हुआ। छोकरा। वो बोला, आइंदा ये ट्राली लिफ्ट में ही छोड़ के इधर से चला जाने का है। ट्राली लेने बाद में आने का है, जो कि लिफ्ट में ही मिलेगा। समझ गया? छोकरे ने जल्दी जल्दी सहमति में सिर हिलाया। नवाब भर्ती हुआ? उसने फिर सहमति में सिर हिलाया। फूट। बाकी लोगों की तरफ़ पीठ फेरे ट्राली धकेलता छोकरा आगे बढ़ गया और फिर लिफ्ट में दाखिल हो गया। तत्काल लिफ्ट का दरवाज़ा बंद हुआ और लिफ्ट नीचे सरकने लगी। इधर ही ठहरने का है। इरफान बोला, मैं मैडम को सलाम बोल के आता है। बरोबर, बाप। इरफान नीलम के स्वीट के दरवाजे की ओर बढ़ गया। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं। और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम को भी सब्सक्राइब कर ले। अगर कभी हमारे दूसरे चैनल्स की तरह इस चैनल में भी कोई समस्या आती है तो आप हमसे जुड़े रहेंगे नए अपडेट के लिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आपको यहाँ ऑडियो बुक पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें। किंग्सवे कैंप के इलाके में बिजली की तार बनाने का एक कारखाना था जिसके पिछवाड़े के एक कमरे में बिरादरी भाई जमा थे। वो इमारत ब्रजवासी की मिल्कियत थी जो कि उसने किराए पर दी हुई थी। कारखाना उन दिनों बंद था और उसके निकट भविष्य में चलने के कोई आसार नहीं थे। लिहाजा कारखानेदार ने अपनी मशीनरी और सामान उठा लेने के वादे के साथ इमारत का कब्जा ब्रजवासी को वापस दे दिया हुआ था। बिरादरी की खुफिया मीटिंग के लिए ब्रजवासी ने ही वो जगह सुझाई थी जो कि सबको कबूल हुई थी। उस घड़ी चारों को इस बात से खुश दिखाई देना चाहिए था कि वो सोहल के हाथों मौत का सामूहिक निवाला बनने से बाल बाल बचे थे। वो न सिर्फ़ आज़ादा थे, किसी पुलिस कार्यवाही से भी मुक्त थे, लेकिन सब संजीदा सूरत थे। बहरहाल उनकी दुश्वारियाँ खत्म नहीं हो गई थी, इसलिए अभी भी वो अपने नेता का ही, जो कि झामनानी था, मुँह देख रहे थे।
साई लोगो। झामनानी बोला, जो हुआ, बहुत बुरा हुआ। एक इकलौती मक्खी ने हमारी खीर बिगाड़ दी और बिग बॉस के सामने हमारी वो साख न बनने दी जो कि अगर वो न होता तो बन कर रहती। न होन विच की प्रालम सी पवित्र सिंह भुनभुनाया माँ ने पैदा ही न किया होता तो कहाँ से होता। झामनानी सकपकाया, उसने घूर कर पवित्र सिंह की तरफ देखा। पवित्र सिंह ने जानबूझकर उससे निगाह न मिलाई। सरदार साई झामनानी बोला, वड़ी कौन सी जुबान बोल रहा है नी? मैनू एक ही जुबान आती है, सिंधी भाई। वड़ी क्या कहना चाहता है नी? कहना नहीं चाहता, पूछना चाहता हूँ। वड़ी क्या नी? इतवार सात मई की तुगलकाबाद के खंडहरों में हुई साड़ी मीटिंग में सोल की बाबत क्या तय हुआ था साढ़े बीच? वड़ी क्या तय हुआ था नी? भूल भी गया। वड़ी कुछ नहीं भूला नी। वड़ी पता तो लगे सरदार साई कि तेरा इशारा कौन सी बात की तरफ है। तय हुआ था कि हम सोल को नंगा करके मारेंगे। नंगा किया भी हमने बराबर उसे। दिल्ली और मुंबई में उसके कई हिमायती मार डाले। आखिरकार ऐसी जुगत भी भिड़ा ली कि वो साड़ी गिरफ्त विच आ गया। फिर मारा क्यों नहीं? ओ मरिया क्यों नहीं? नानी के मुंह से बोल न फूटा, वो अवाक पवित्र सिंह की तरफ देखता रहा। परसों रात तेरे फार्म में जैसा निहत्था और बेयारोमदगार वो साढ़े सामने खड़ा था, उससे ज्यादा नंगा हम और क्या कर पाते उसे? तब क्यों न उसे फौरन मार डाला? क्यों उस दे नाल खिलवाड़ की थी? क्यों उसे अपने आदमियों के सामने तमाशा बनाने में वक्त जाया कीता? वड़ी मैंने किया नी? और किसने कीता? ऐसे काम लीडर के किए ही होते हैं, जो कि तू है, सिंधी भाई। वड़ी उसने भाई से मिलना था नी। बड़े साहब फिगुएरा से मिलना था नी? गलत। झूठ। उन्हें पता भी नहीं था कि सोल हमारी गिरफ्त में था। कहो कि मैं झूठ बोलिया। कहो कि मैं कुफ्र तोलिया। झामनानी ने पनाह मांगती निगाहों से ब्रजवासी की तरफ देखा। भाई को पता था। ब्रजवासी बोला, उसे पता था कि सोहल की बीवी हमारी गिरफ्त में थी, इसलिए उसे ये भी पता था कि सोहल का हमारी गिरफ्त में आ जाना महज वक्त की बात थी।
सरदार जी भोगीलाल बोला, सोहल हमारी गिरफ्त में था, हमारी खुद की स्ट्रेटेजी की कामयाबी की वजह से हमारी गिरफ्त में था, इससे बड़े भाई लोगों की निगाह में हमारा क्रेडिट बने था। जो कि पवित्र सिंह व्यंग्यपूर्ण स्वर में बोला, इस हकीकत से तो न बनता कि हमने सोल को मार गिराया था। उससे भी बनता लेकिन। क्या लेकिन? भोगीलाल ने झामनानी की तरफ देखा। ये लेकिन पवित्र सिंह बोला कि फिर तमाशबीनी न होती, शरेआम सोल की फजीहत करने का सुख न मिलता। सिंधी भाई के चमचे बंदर और लंगूर की तरह राजा साहब का तमाशा न देख पाते तालियां बजा बजा कर। वड़ी जो हुआ था, झामनानी गुस्से से बोला, उसमें सरदार साई तू शामिल नहीं था, भैयन शामिल नहीं था, लाला शामिल नहीं था, हमें शामिल होना पड़ा था। वड़ी क्यों होना पड़ा था नी? क्योंकि तूने वहां माहौल ही ऐसा बना दिता था कि साढ़े वास्ते तेरी हाँ में हाँ मिलाना जरूरी हो गया सी। असल में के होना चाहिए था, भोगीलाल बोला। वो शख्स हमारे लिए साक्षात मौत था। असल में उसे देखते ही गोली मार दी जानी चाहिए थी ताकि कजिया ही खत्म हो जाता। वड़ी ऐसा तब क्यों न बोला नी? वजह दस से दित्ती। उस वेले हम अपने लीडर के प्राइवेट एंटरटेनमेंट शो में शरीक थे। शो देख रहे थे और सीख रहे थे कि राजा साहब कैसा होता था। वड़ी ये तो चित्त भी मेरी पट भी मेरी वाली बात हुई। पहले तो झामनानी के हर किए में शरीक बन के दिखा दिया, फिर कोई माकूल नतीजा न निकला तो किए में खोट निकाल दी। वीरे मेरे जिसके सिर पर लीडरी का ताज होता है उसी का कम होता है माकूल नतीजा निकाल के दिखाना। ओनू सोचना चाहिदा सी कि वो ऐसे शख्स के साथ बेजा खिलवाड़ न करे जो हम में से हर किसी को मार गिराने के लिए सौ खाए बैठा था। वड़ी सरदार साई क्यों झामनानी के मुंह पर कालिक पोतने को आमादा है? वड़ी उस वक्त क्या हम में से किसी ने सोचा था कि वो सूखे कुएं में से बाहर निकल आने का करिश्मा कर दिखाएगा? सोचना चाहिदा सी, खुद सोचना चाहिदा सी और सानू सुचवाना चाहिदा सी। हम सब उसकी केस हिस्ट्री से पूरी तरह से वाकिफ हैं। हम में से किससे छुपा था कि वो एक मायावी बंदा है? कौन नहीं जानता था कि वो काल पर फतह पाया मानस कहलाता है। ऐसे मानस की बाबत सानू नहीं सोचना चाहिदा सी कि ओनू मारना खिलवाड़ नहीं, गंभीर मसला था।
साढ़े सामने जो पहला कम्म था वो सोहल की लाश गिराना था, इसी वास्ते हमने उसे अपनी जनानी के पीछे दिल्ली खिंचा चला आने के लिए मजबूर किया था। फिर पहला काम पहले क्यों न कीता? वड़ी जवाब दिया तो है नी। सरदार साईं, अपने कलेजे पर हाथ रख, हाथ रख और बोल अपने वाहेगुरु का नाम लेकर कि उस वक्त तूने सोचा था कि वो कुएं में से निकल आएगा? तेरी शक्ल पर लिखा है कि नहीं सोचा था। सोचा होता तो तभी बोलता। पवित्र सिंह खामोश रहा। तब कोई न बोला नी। तब तो सब बढ़ बढ़ के बोल रहे थे और सोहल को जलील करने में मेरे से बेहतर अपनी हाजिरी लगा रहे थे, मेरे से ज्यादा फैसी फप्तियां कस रहे थे। सरदार साईं उसकी खास खिल्ली उड़ाता उसको चोर और शकता रहा था। वड़ी तब क्यों न किसी को याद आया कि वो काल पर फतह पाया शख्स था, वो कुएं से बाहर निकल आने का नामुमकिन काम करके दिखा सकता था। कुछ बोला। वड़ी अब बोलो नी, अब क्यों जुबान को ताला लग गया? भाई लोगों, ब्रजवासी बोला, अब इस बात को ये मान के खत्म करो कि परसों रात सोहल की बाबत हमसे चूक हुई। हम शेखी में आ गए, अपनी बेमिसाल कामयाबी पर इतरा गए, इसलिए हमसे चूक हुई। हमसे बोला मैं, किसी एक से नहीं। सरदार जी, तुगलकाबाद वाली सात मई की मीटिंग में वन फॉर ऑल और ऑल फॉर वन का नारा किसने लगाया था? खुद आपने लगाया था। मेरी दरख्वास्त है कि जो हुआ उसे एक बदमजा वाकया मानकर उस पर खाक डालकर हम अपनी ये one for all and all for one वाली भावना को बरकरार रखें। वाह में ही गति है हम सब की। इब भोगीलाल बोला, हम ये मान के चलते हैं कि सबब से या तकदीर से परसों रात हम अपना विनिंग कार्ड गलत खेल गए, लेकिन हमें इस बात से तसल्ली भी होनी चाहिए कि कल वो गलती सोहल ने भी की, उसने भी अपना विनिंग कार्ड गलत खेला। की मतलब? मतलब साफ है। पवित्र सिंह बोला, नए साल की रात को वो हम लोगों के खिलाफ वार्निंग जारी करके गया था कि अगर हमने ड्रग्स के धंधे में हाथ डाला तो वो हम सबको मार गिराएगा। कल मौका था उसके हाथ में एक ही बारगी हम सबको मार गिराने का, लेकिन किसी मुलाजे में, किसी कमाकली में या किसी गलत सोच के तहत वो मौका वो चूक गया। हमारी लाशें पीछे छोड़ने की जगह वो पुलिस के हवाले होने के लिए बधा छोड़ के गया। लिहाजा उसका पुलिस पर एतबार हमारी जानबख्शी की वजह बना। भाई लोगों, इतनी बड़ी दुश्वारी में से हम बेदाग निकल आए, ये क्या कोई छोटी बात है?
मौजूदा हालात में अपनी सलामती के लिए हमें अपने अपने इष्ट देवों का शुक्रगुजार होना चाहिए या मैं उजला तू काला, मैं चंगा तू बुरा, मैं ठीक तू गलत में अपना वक्त जाया करना चाहिए। भैयन ठीक कह रिया है, भोगीलाल बोला। झामनानी ने पवित्र सिंह की तरफ देखा। पवित्र सिंह ने हिचकिचाते हुए सहमति में सिर हिलाया। मुंडी ने हिला सरदार साई, मुँह जुबानी बोल। ब्रजवासी ठीक कहंदा ए। क्या ठीक कहता है नी? हमें बीती बातों पर खाक डालकर अग्गे की सोचनी चाहिए। तेरा साई जीवे। आपसदारी में ब्रजवासी बोला, मन में मैल नहीं लाना चाहिए सरदार जी। मन चंगा भोगीलाल बोला तो कठौती माँ गंगा होवे है जी। ऊंच नीच किसी से भी हो सकती है नी। झामनानी बोला, गलत फैसला किसी से भी हो सकता है। सिंधी भाई पवित्र सिंह उतावले स्वर में बोला, हुन छोड़ ओ किस्सा। बिरादरी भाइयों ने बोल दिता ता ओ गल हुन खत्म हो गई। अब अग्गे की सोच और अग्गे की बोल। बल्कि पहले मेरे एक सवाल दा जवाब दे। पूछो नी। उस डीसीपी श्रीवास्तव के कहने पर तूने उन लोगों की एक लिस्ट उसे दित्ती थी जो कि बतौर मेहमान वहां तेरी पार्टी में मौजूद थे, लेकिन जो बखेड़ा खड़ा होने पर पुलिस के आने से पहले वहां से कूच कर गए थे। वडी ठीक बोला नी। पुलिस ने ऐसे ही तो लिस्ट लीती नहीं होगी। वो उन नामों की पड़ताल करेगी, तस्दीक करेगी कि वो सब सच में पार्टी में थे। मेरा मतलब ये है कि क्या वो तमाम के तमाम लोग उस पड़ताल ते खरे उतरेंगे? बराबर उतरेंगे सरदार साई। तू उस बाबत कोई फिक्र न करनी, मैंने बहुत सोच समझ कर लिस्ट में नाम दर्ज किए थे। उन्हें तो नहीं मालूम होगा न कि ऐसी किसी लिस्ट में उनके नाम दर्ज थे और जवाबदारी होने पर उन्होंने उस बाबत क्या कहना था। वडी अब मालूम है नी। क्या? कल पहली फुर्सत में उस बाबत मैंने सबको फोन लगाया नी। सबको? तकरीबन सबको। दो साई फोन पर नहीं मिले थे, उनके लिए फिर कोशिश करूंगा। अभी की नहीं? वडी टाइम नहीं लगा नी। पुलिस पड़ताल के लिए सबसे पहले उन्हीं दो के पास पहुंची तो?
वड़ी ऐसा नहीं होगा नी। जब वो मुझे नहीं मिल रहे अभी तो पुलिस को किधर से मिल जाएंगे? वीर मेरे, टाइम खराब होना चाहिए है, फिर ओहोई कम सबसे पहले होता है जो नहीं हो सकता होता या जो नहीं होना चाहिए। साई ब्रजवासी चिंतित भाव से बोला, हैरानी है कि इस बात का जिक्र पहले नहीं आया। पहले कब आता नी? उस फजीहत के बाद से ये पहली ही तो मुलाकात है हम लोगों की। पार्टी के हमारे बताए वक्त के दौरान वो ही दो जने किसी और जगह बिजी हुए या किसी ऐसी जगह हुए जहां अपनी मौजूदगी की बाबत वो मुकर न सकते हुए तो कैसे बीतेगी? किसी की टंगड़ी टूट गई हो, भोगीलाल बोला, कोई बुखार में पड़ा हो, कोई परदेस गया हुआ होते। वड़ी लाल, क्यों फिक्र में डालता है नी मेरे को? वड़ी झूलेलाल की मेहर की छतरी अभी है न हमारे सिर पर, तभी तो सलामत है अभी हम सब। वड़ी बड़ा साई इतना जुल्म नहीं कर सकता नी हमारे ऊपर कि अब इस छोटी सी बात के लिए हमारी आंख में डंडा होने दे। झूलेलाल के सदके सब ठीक होगा नी। यहाँ से उठते ही मैं खुद उन दोनों साई लोगों की तलाश में निकलूंगा और उनको फिट करके आऊंगा। ठीक है। ब्रजवासी बोला, अब बोलो आगे सिलसिला कैसे चलेगा? अभी तो माल ही हाथ से निकला पड़ा है। भोगीलाल बोला, माल काबू में आ जाएगा नहीं। झामनानी बोला, माल कहीं नहीं जाता, रेट ता डबल हो गया न साढ़े वास्ते। पवित्र सिंह बोला, डबल? ओ ये उस पुलिसिए नू माल छुड़ाने वास्ते जब करोड़ रुपया देवांगे ता रेट दे डबल होने च की कसर रह गई। जो माल सानू एक करोड़ we lakh रुपए दी पेमेंट नाल मिलिया, ओ हुन दो करोड़ we lakh दा न हो गया। सरदार साई, फिर भी कोई पौने चार करोड़ का फायदा है। वड़ी समझ लेंगे कि इस बार कम कमाया। वो तो समझ लेंगे, ब्रजवासी बोला, लेकिन उस इंस्पेक्टर नसीब सिंह को देने के लिए एक करोड़ रुपया इकट्ठा भी तो करना होगा। वो तो है। पच्चीस पच्चीस लाख का फौरन इंतजाम करो साई लोगों। सबने पवित्र सिंह ने बड़े अनिच्छापूर्ण भाव से सहमति में सिर हिलाए। अगे फिर पवित्र सिंह बोला, किदां चलेगा सिलसिला? वड़ी वैसे ही चलेगा नी जैसे कि इस बार चला। के मतलब होया जी? भोगीलाल बोला।
साई लोगों, हेरोइन की मुंबई से दिल्ली ट्रांसपोर्टेशन का हमारा पिछला तरीका अभी भी कारगर है। पिछली बार गड़बड़ हुई, वो इसलिए हुई कि हमारी बदकिस्मती से हमने हेरोइन का कंटेनर बनाने के लिए ऐसी लड़की को चुना था जो सोहल की सगेवाली निकल आई थी। वो लाखों में से, बल्कि करोड़ों में से एक वाला इत्तफाक था जो कि हमारे साथ हुआ। लेकिन हर बार ऐसा नहीं हो सकता। आइंदा ऐसा हो ही नहीं सकता। वो तो समझ लो, साई लोगों, कि हमारे ऊपर बिजली गिरी थी जो कि एक से ज़्यादा बार एक जगह नहीं गिरती। कहने का मतलब ये है कि हमारी हेरोइन तब तक आगे भी ऐसे ही आएगी जब तक कि हमें डिलीवरी दिल्ली में मिलनी नहीं शुरू हो जाती। सिंधी भाई ब्रजवासी बोला, हमें जिद करनी चाहिए कि डिलीवरी दिल्ली में मिले। करेंगे नहीं, ज़रूर करेंगे। पहले वो वक्त तो आए। पहले मौजूदा माल तो कब्जे में आए ताकि हम उसे बेचकर चार पैसे कमाने वाले बने। ठीक। हम आज ही शाम तक उस नसीब मारे नसीब सिंह से अपना माल हासिल कर लेंगे और फिर सप्लाई में लगेंगे। तो साई लोगों, कहना न होगा कि नसीब सिंह इंस्पेक्टर को देने के लिए अपने अपने हिस्से की रकम का इंतज़ाम हमें शाम से पहले करना होगा। हो जाएगा। करना ही पड़ेगा, जी। भोगीलाल बोला। पवित्र सिंह ने केवल सहमति में सिर हिलाया। चोखो। झामनानी संतुष्टिपूर्ण स्वर में बोला, एक बार माल हाथ में आ जाए नी, फिर उस कमबख्त मारे इंस्पेक्टर की मैं ऐसी खबर लूँगा झूलेलाल की मेहर से कि अगले जन्म तक याद रखेगा। पहले सोल दी खबर लैन दी सोच, वीर मेरे। पवित्र सिंह बोला, वीर भ्रावो, ये समझने की गलती हरगिज न करना कि वो अभी गफलत में ही होगा, कि हमारी बाबत उस तक खबर नहीं पहुँची होगी। खबर तो ज़रूर पहुँची होगी। ब्रजवासी बोला, इतने हिमायती हैं उसके दिल्ली में, जो सुसरे धोबी कहलावे हैं। भोगीलाल बोला। साई लोगों झामनानी बोला, डरने घबराने की कोई बात नहीं, सिर्फ़ युक्ति लगाने की बात है नी। अपनी धमकी पर खरा उतर कर दिखाने के लिए पीछे तो वो हमारे यकीनन पड़ेगा, लेकिन पीछे पड़ने के लिए उसे इधर आना पड़ेगा। उसकी बाबत हम खबरदार हैं, इसलिए ज़रूरी नहीं कि उसका ही वार चले, हमारा वार भी चल सकता है, चलेगा। की मतलब होया इसदा? मतलब साफ़ है, सरदार साई आएगा तो देख लेंगे। ये वैसी ही शेखी ए जिससे हम एक बार खता खा चुके हैं। आएगा तो देख लेंगे, कहता है सिंधी भाई। ओये ओ मजबूरी में आया न देखा गया, मर्ज़ी से आया कहाँ देखा जाएगा?
सरदार जी ब्रजवासी बोला, क्या कहना चाहते हो? एहोए के उससे भिड़ने का ख्याल भी करना मौजूदा हालात विच आ बैल मुझे मार जैसी बात होगी। वड़ी मुकाबला तो करना ही होगा न, झामनानी बोला, उसके खौफ से हम छुप के तो नहीं बैठ सकते। बैठ सकते हैं। वड़ी क्या बोला नी? मैं लीडर से बाहर नहीं, लेकिन मेरी अक्ल ये कहती है कि वक्ती तौर ते सानो अंडरग्राउंड हो जाना चाहिए है। अंडरग्राउंड? ब्रजवासी सकपकाया सा बोला। उसको और उसके हिमायतियों को भोगीलाल बोला, हमें ढूंढे नहीं मिलना चाहिए आने वाले दिनों में। यही कर रहे हो ना सरदार जी? हाँ। पवित्र सिंह बोला। वड़ी साई झामनानी बोला, यूं खतरा मुल्तवी हो जाएगा, टल जाएगा, खत्म तो नहीं हो जाएगा नी? खत्म की कोई तरकीब करन दा खुला टैम ता होएगा।